नमस्कार दोस्तों जी, मेरा नाम है Vivek Pandey, स्वागत है adda247 YouTube channel पे। दोस्तों आज की क्लास बड़ी खास है, खास इसलिए क्योंकि IBPS RRB PO clerk का हमारा मेंस का पेपर है, 10 तारीख को पेपर हमारा ये होने वाला है और अभी तक हम एक ऐसी क्लास ढूंढ रहे हैं जिसमें सर पूरा computer एक बार में रिवाइज हो जाए। तो ये वाली वो क्लास है, यानी कि यहाँ पे मैं करवाने वाला क्या हूँ, ये क्लास कितनी लंबी होगी ये मुझे नहीं मालूम है, ये 2 घंटे हो सकता है, 3 घंटे हो सकता है, लेकिन इतना मुझे मालूम है कि ये क्लास पूरा ए टू जेड है, यानी कि पूरा computer आपको एक क्लास में यहाँ पे मिलने वाला है। इसकी जो स्ट्रेटजी मेरे पास है कुछ इस प्रकार से है कि आज मैं आपको ये पूरा टॉपिक यहाँ पे रिवाइज करवा रहा हूँ, पहले से तो पूरा टॉपिक मैं यहाँ पे करवाऊंगा और उसके बाद अगले से 3 से 4 दिन इससे रिलेटेड जितने भी प्रॉब्लम्स हो गए वो हम सॉल्व करने वाले हैं। तो इस क्लास को अगर आप सही से अगर यूटिलाइज करते हैं तो आप एग्जाम में बहुत ही अच्छा स्कोर, अच्छा नहीं कहूँगा, बहुत अच्छा स्कोर कर पाएंगे। लेकिन सबसे पहले काम आपको ये करना है कि आप आराम से पेन कॉपी लेके बैठ जाइए, टेबल चेयर लगा के बैठ जाइए, पढ़ स्टूडेंट के रूप में बैठ जाइएगा। आपके पास एक कॉपी होनी चाहिए, आपके पास एक कॉपी होनी चाहिए, आपके पास एक पेन होनी चाहिए, और तो चूंकि लंबी क्लास चल रही है तो आपके पास चाय कॉफ़ी का भी इंतज़ाम होना चाहिए, ठीक है। यानी कि चाय कॉफ़ी का भी इंतज़ाम आप लेके बैठेंगे और इत्मीनान से बैठ के पढ़ रहे होंगे, क्योंकि मैं पढ़ा रहा हूँ यहाँ पे, मैं चीज़ों को पढ़ा रहा हूँ, तो ये सारी चीज़ें लेके बैठे, कॉपी होना चाहिए, पेन होना चाहिए, एक चाय कॉफ़ी बीच बीच में आप लेते रहें तो ताकि आपका क्लास यहाँ पे चलता रहे लंबा, क्योंकि सेशन बड़ा लंबा होने वाला है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन में। सबको आ, सबसे पहले टीचर डे की बहुत बहुत शुभकामनाएं। बहुत सारे बच्चे टीचर्स डे की शुभकामनाएं दे रहे हैं, तो आपको भी मेरी तरफ से टीचर्स डे की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। बड़ा अच्छा लाइन है, गुरुर् ब्रह्मा गुरुर् विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा, गुरु साक्षात पर ब्रह्मा तस्मै गुरुवे नमो नमः। तो गाइज आज हम सब अपने गुरुओं को नमन कर रहे होंगे, मैं भी आपका गुरु हूँ, हमारे भी कोई गुरु हैं, और आज मैं आपके सामने जो खड़ा हूँ वो कहीं ना कहीं हमारे गुरु के कारण ही खड़ा है। यानी सिंपल सा बात है कि ये भगवान है, ये भी बताने वाले कोई गुरु ही है। तो गुरु की बहुत इंपॉर्टेंस होती है हमारे लाइफ में, और गुरु कोई भी हो सकता है यार, कोई छोटा बच्चा भी हो सकता है, कोई भी चीज़ अगर मेरे को गाइड कर रहा है तो वो मेरा गुरु ही होगा। तो that is the important guru. अब बहुत अच्छा दिन है, टीचर्स डे को मैंने चुना इस क्लास के लिए, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं यहाँ पे, जैसे मैंने ऑलरेडी बताया कि क्या-क्या होने वाला है यहाँ पे, ऑलरेडी मैंने आपको तरीका बता दिया कि कैसे यहाँ पे डील करने वाले हैं। तो एक बार अपने गुरुओं का नाम लेके सेशन की शुरुआत करते हैं। गाइज यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि अगर आप एग्जाम दे रहे हैं आईबीपीएस का तो आपको कौन-कौन से चैप्टर के बारे में पूछा जाता है। तो गाइज आपका जो क्वेश्चन जो एग्जाम ओरिएंटेड होता है वो computer हार्डवेयर से क्वेश्चन आता है, computer मेमोरी से क्वेश्चन आता है, नंबर सिस्टम जो कन्वर्जन वाला क्वेश्चन है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, आपको सॉफ्टवेयर से क्वेश्चन देखने को मिलता है, आपको ऑपरेटिंग सिस्टम से क्वेश्चन देखने को मिलता है, आपको डेटाबेस से क्वेश्चन देखने को मिलता है, आपको हिस्ट्री एंड जनरेशन से भी एक दो क्वेश्चन देखने को मिलता है, और मेजोरिटी ऑफ the question है आपका network, internet, MS Word, Excel, PowerPoint और शॉर्टकट की और फुल फॉर्म से, ठीक है। और कुछ क्वेश्चन ऐसे हम लोग कह सकते हैं जिसको हम लोग नाम दे देते हैं मिसलेनियस।
यानी मिसलेनियस कहने का मतलब है कि आपको कुछ न्यू टेक्नोलॉजी है उससे भी क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा, कोई भी न्यू टेक्नोलॉजी से रिलेटेड चीज़ है उससे क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा, या कुछ भी मिसलेनियस यानी कुछ ऐसी चीज़ें जो अभी न्यूज़ में है टेक्नोलॉजी रिलेटेड, अभी चंद्रयान थ्री किया गया है तो भाई उससे रिलेटेड कुछ टर्मिनोलॉजी, अभी एआई का दौर चल रहा है, बिग डेटा का दौर चल रहा है, क्लाउड computer का दौर चल रहा है, तो कोई भी डेटा है वो भी आपको पूछा जा सकता है, तो एक बार याद रखिएगा। तो ये मिसलेनियस भी आपके तीन से चार क्वेश्चन यहाँ पे आने वाले हैं। तो गाइज ये सारे चैप्टर को यहाँ पे वन वीडियो पे हम आपको कवर करने वाले हैं, तो अंत तक बने रहिएगा और कॉपी पेन लगा के यहाँ पे बैठ जाइएगा, ठीक है। चलिए सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे computer हार्डवेयर के बारे में। तो गाइज अगर मैं बात करता हूं computer हार्डवेयर के बारे में तो सिंपल से इससे क्या क्या बनेगा पॉइंट वो देखिएगा। computer हार्डवेयर क्या होता है कि computer का वह भाग जिसको हम लोग छू सकते हैं, यानी कि जो computer का फिजिकल पार्ट होता है उसे हम लोग हार्डवेयर कहते हैं। computer का जो फिजिकल पार्ट होगा उसे हम लोग क्या कहेंगे, उसे हार्डवेयर कहेंगे। यानी जो भी पार्ट आप छू सकते हैं, उठा के जेब में रख सकते हैं, वो आपका हार्डवेयर है। अगर नहीं रख सकते हैं तो वो आपका सॉफ्टवेयर है। अगर ये पेन उठा के जेब में रख लें हार्डवेयर है, अगर इस पेन को नहीं रख पाए तो वो मेरा सॉफ्टवेयर है। That is the reason. तो याद रखिएगा फिजिकल पार्ट हार्डवेयर है और लॉजिकल पार्ट हमारा सॉफ्टवेयर है। चलिए दोस्तों दूसरा पॉइंट है कि जितना भी हार्डवेयर होता है उसको मुख्यतः कितने भाग में बांटा गया। तो जितना भी हार्डवेयर है उसको दो भाग में हम बांटते हैं, एक मेरा इंटरनल हार्डवेयर होता है और एक मेरा एक्सटर्नल हार्डवेयर होता है। दोस्तों इंटरनल हार्डवेयर किसे कहते हैं? वो हार्डवेयर जिसको जिसको हम सामने से नहीं देख पाते हैं वो मेरा इंटरनल हार्डवेयर हो गया। जैसे कि आपका बायोस, सॉरी, जैसे कि आपका रैम है, रैम आपको सामने से नहीं दिखता है, रोम आपको सामने से नहीं दिखता है, इवन कि आपका मदरबोर्ड जो है ये भी आपको सामने से नहीं दिखता है, आपको एसएमपीएस है वो सामने से नहीं दिखता है, आपको अगर मैं बात करता हूँ पीसीबी होता है जिसको मदरबोर्ड का ही दूसरा नाम है, ये भी आपको सामने से नहीं दिखता है। बहुत सारे पोर्ट ऐसे होते हैं जो आपको सामने से नहीं दिखता है। तो वो डिवाइस वो डिवाइस जो हमारा क्या होता है, आ, वो डिवाइस जो हमारा सिस्टम केस के अंदर है उसे हम लोग इंटरनल हार्डवेयर कहते हैं। तो आपको इससे पूछा जाएगा एग्जाम में क्वेश्चन, बेसिकली यूजेस पूछा जाता है कि इनमें से कौन सा ऐसा डिवाइस है जो पावर कंट्रोल करने का काम करेगा, तो आंसर मेरा एसएमपीएस होगा, switch mode power supply. Motherboard क्या होता है कि computer का दिल कौन है, तो मदरबोर्ड है जिसको computer का दिल कहते हैं, और मदरबोर्ड का दूसरा नाम पीसीबी भी होता है, प्रिंटेड सर्किट बोर्ड। आपसे एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा कि भाई आप मेरे को बताओ इनमें से कौन सा ऐसा सर्किट है जिसके अंदर रैम, रोम, पोर्ट वगैरह सब पाया जाता है, आंसर आपका मदरबोर्ड होगा, ठीक है। इसके अलावा और भी बहुत सारे इंटरनल चीजें होंगी जिसके बारे में हम चर्चा कर पा रहे हैं। दूसरा पॉइंट अगर मैं बात करता हूं आ, दूसरा पॉइंट अगर मैं बात करता हूं एक्सटर्नल हार्डवेयर क्या होता है दोस्तों, अगर मैं बात करता हूं एक्सटर्नल हार्डवेयर वो हार्डवेयर होता है जिसको हम लोग क्या करते हैं, जो बाहर से दिख जाता है, जो बाहर से दिख जाता है उसे हम लोग एक्सटर्नल हार्डवेयर कहते हैं। और इसमें आता क्या है तो गाइस इसको हम लोग कैटेगरी बांट सकते हैं इनपुट में, इसको हम लोग बांट सकते हैं आउटपुट में, और इसको हम लोग बांट सकते हैं इनपुट और प्लस आउटपुट दोनों में ये भी बहुत एग्जाम में पूछा जाता है और इसको हम लोग बांट सकते हैं स्टोरेज में गाइस। तो याद रखिएगा वो हार्डवेयर जो आपको बाहर से दिखता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसे एक्सटर्नल कहते हैं। जो हमें नहीं दिखता है उसे हम लोग इंटरनल कहते हैं। तो हार्डवेयर से क्वेश्चन आपके एग्जाम में ये पूछा जाता है कि किस हार्डवेयर का क्या यूज है। यूज ऑफ हार्डवेयर आपको दिमाग में रखना है और कौन किस कैटेगरी में आता है ये दिमाग में रखना है, एग्जाम में ये इंपॉर्टेंट हमारा हो जाता है। चलिए अब मैं बात करता हूं अगले पॉइंट पे दोस्तों। अगला पॉइंट है सर इनपुट डिवाइस में क्या क्या आता है। तो जैसे कि मैंने बताया कि आपका एक्सटर्नल में क्या क्या है, तो इनपुट डिवाइस है। तो गाइज यहां पे मेरा कीबोर्ड है, कीबोर्ड से क्वेश्चन ये बनता है कि इनमें से कौन सा है जो स्टैंडर्ड इनपुट डिवाइस है। तो हमारा कीबोर्ड है जो स्टैंडर्ड इनपुट डिवाइस है और इसे हम लोग प्राइमरी इनपुट डिवाइस भी कहते हैं। माउस हो गया, जॉयस्टिक हो गया, लाइट पेन हो गया, ट्रैक बॉल हो गया, ये सब मेरा इनपुट डिवाइस है। स्कैनर भी हमारा इनपुट डिवाइस है, ग्राफिक्स टैबलेट भी हमारा इनपुट डिवाइस है, हमारा माइक्रोफोन भी इनपुट डिवाइस है, एमआईसीआर है ये भी मेरा इनपुट डिवाइस है, मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन ये भी मेरा इनपुट डिवाइस है, हमारा ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन ये भी मेरा इनपुट डिवाइस है, बार कोड रीडर है ये भी मेरा इनपुट डिवाइस है, हमारा ऑप्टिकल मार्क रीडर है ये भी आपका इनपुट डिवाइस है, वेब कैम है ये भी मेरा इनपुट डिवाइस है, और साथ ही साथ यहाँ पे अरे साथ ही साथ स्टाइलस भी, ये भी मेरा इनपुट डिवाइस। ये सारा नाम याद रखिएगा, ठीक है। नाम में क्या रखा कि एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा कि इनमें से कौन सा है पॉइंटिंग डिवाइस है। तो अगर हार्डवेयर से क्वेश्चन बन रहा है आपका तो याद रखिएगा mouse, joystick, light pen, track ball है, इसे हम लोग कहते हैं पॉइंटिंग डिवाइस भी, इसे हम लोग कहते हैं, इसे हम लोग पॉइंटिंग डिवाइस भी कहते हैं, ठीक है, याद रखिए। जॉयस्टिक क्या होता है, एक ऐसा डिवाइस जिससे हम लोग गेम खेलने में इस्तेमाल करते हैं। तो सिंपल, अभी एक कल मॉक पेपर आपने एक दिया होगा, उसमें क्वेश्चन पूछा था कि इनमें से कौन सा ऐसा डिवाइस है जो एनालॉग सिग्नल को डिजिटल में कन्वर्ट करता है। तो गाइज वो मेरा माइक ही करता है, यानी एनालॉग वॉइस को डिजिटल में कन्वर्ट करने का काम कौन कर रहा है, वो मेरा माइक कर रहा है। तो माइक का ये यूज हो गया। ग्राफिक्स टैबलेट क्या होता है, इनमें से कौन सा ऐसा डिवाइस है जिसमें एक प्लेन सरफेस होता है और उसमें एक पेन का इस्तेमाल करते हैं, तो वो मेरा ग्राफिक्स टैबलेट होता है। जिसमें एक प्लेन सरफेस होता है और उसमें एक हम लोग पेन का इस्तेमाल कर रहे होते हैं, वो मेरा क्या होता है, वो मेरा ग्राफिक्स टैबलेट हो पाता है। तो दोस्तों हर डिवाइस का यूज याद रखिएगा। एमआईसीआर क्या होता है, वो डिवाइस होता है जिससे क्या किया जाता है, चेक वेरिफिकेशन में इस्तेमाल किया जाता है। ओसीआर क्या किया जाता है, जो डायरेक्ट जो एग्जाम में पूछा जा रहा है वही लाइन में बता रहा हूं कि डायरेक्ट टेक्स्ट एंट्री के लिए कौन सा डिवाइस का इस्तेमाल किया जाएगा, तो डायरेक्ट टेक्स्ट एंट्री के लिए हमारा ओसीआर का इस्तेमाल किया जाएगा। और बार को प्रोडक्ट डिटेल को कौन रीड कर रहा होगा, प्रोडक्ट डिटेल को मेरा बार कोड वो रीड कर रहा होगा। ऑप्टिकल मार्क रीडर क्या, ऑफलाइन ओएमआर आंसर शीट को कौन रीड करता है, तो वो मेरा करता है ओएमआर करता है। वेबकैम क्या है ऑलरेडी बता चुके हैं, और स्टाइलस क्या है। तो दोस्तों किस डिवाइस का क्या यूज है ये दिमाग में रखिएगा, किसका क्या काम होता है। जैसे स्कैनर का काम है भाई हार्ड कॉपी को सॉफ्ट कॉपी में कन्वर्ट करना, तो ये सारा यूज दिमाग में रखना, एग्जाम में ये पूछा जाएगा। चलिए दूसरे पॉइंट पे बात करते हैं, कीबोर्ड से क्वेश्चन बहुत बार बन रहा है, तो गाइज याद रखिएगा कीबोर्ड में ये आपको कीबोर्ड दिख रहा है, टाइप ऑफ कीज है वो याद रखिएगा। जैसे कि आपको पूछा जाएगा कि इनमें से कौन सा है टॉगल की है। तो गाइज याद रखिएगा टॉगल की में हमारा आता है क्या, तो कैप्स लॉक आता है, नम लॉक आता है और स्क्रॉल लॉक जो है ये मेरा टॉगल की में आता है। साथ ही साथ को ये याद रखना है कि टॉगल की के बाद अगर मैं बात करता हूं दूसरे पॉइंट में तो हमारा मॉडिफायर की किसे कहते हैं। अगर हम लोग बात करते हैं मॉडिफायर की किसे कहेंगे, तो मॉडिफायर की में हमारा आता है कंट्रोल आता है, अल्ट आता है और शिफ्ट आता है। कंट्रोल, अल्ट और शिफ्ट जो है ये मेरा मॉडिफायर की में आता है। साथ ही साथ मैं बात करता हूँ नेविगेशन की किसे कहते हैं गाइस, नेविगेशन की किसे कहते हैं, तो याद रखिएगा नेविगेशन की कहा जाता है जितने भी चारों एरो होते हैं, पेज अप होता है, पेज अप होता है, पेज डाउन होता है, पेज डाउन होता है, ये सब मेरा क्या है, ये मेरा नेविगेशन की है। होम एंड है, ये भी मेरा नेविगेशन की है, ठीक है, होम एंड ये भी मेरा नेविगेशन की है। आपसे पूछा जाएगा कि स्पेशल की कौन है दोस्तों, तो जितना भी आप एट द रेट हो गया, हैश डॉलर सिंबल हो गया, ये सब हम लोग आ, क्या नाम से जानते हैं, तो ये मेरा याद रखिएगा, ये मेरा हो गया नेविगेशन। तो टाइप्स ऑफ की से अब कुछ भी आएगा आप जवाब देने के लिए तैयार हो। बहुत बार एक बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था कि अगर हम ऐसा करते हैं, अगर हम हाँ अगर हम ऐसा करते हैं कि अगर हमें नंबर को एरो की की तरह काम करवाना है तो कौन सा की का इस्तेमाल कर रहे होंगे। तो गाइज हम नम लॉक को अगर ऑफ कर देते तो मेरा नंबर है वो एरो की तरह काम करता है। तो गाइज टाइप ऑफ की से क्वेश्चंस रहता है, थोड़ा सा इसको मैंने बता भी दिया है, आप पूरा देख लीजिएगा। उसके बाद एक और होता है अल्फा न्यूमरिक की क्या होता है गाइज, अल्फा न्यूमरिक की क्या होता है वो भी दिमाग में रखिए। अल्फा न्यूमरिक की में हमारा क्या होता है, तो ए से जेड आता है और जीरो से नाइन है वो अल्फा न्यूमरिक। और इसके अलावा जितना भी कीज होगा ना, बहुत सारे बच्चों को दिमाग में आएगा सर ये क्या होता है, जैसे टैब की हो गया, स्पेस बार हो गया, एंटर की हो गया, इसे हम लोग क्या कहते हैं, तो ये सब मेरा अपने नाम से जाना जाएगा। टैब टैब के नाम से जाना जाएगा, एंटर है एंटर के नाम से, तो बाकी सारा की है वो मेरा क्या है, वो मेरा एंटर की से नाम जाना जाएगा, ठीक है। चलिए अब मैं बात करता हूं अगले पॉइंट में आउटपुट डिवाइस पे। तो ये हो गया इनपुट का, इनपुट में क्या है, किसका क्या यूज है, अगर दिमाग में आ गया तो क्वेश्चन आप बना के आ रहे हो एग्जाम में। दूसरा पॉइंट है आपका आउटपुट डिवाइस में। आउटपुट डिवाइस सिंपल सा वो डिवाइस है जिसमें मुझे रिजल्ट मिलता है, वो मेरा आउटपुट डिवाइस है। इसमें आता है क्या, तो गाइज याद रखिएगा मॉनिटर हमारा आउटपुट हो गया, मॉनिटर हमारा आउटपुट हो गया, प्रिंटर हो गया, स्पीकर हो गया, हेडसेट हो यानी स्पीकर है, प्रोजेक्टर है और प्लोटर है, ठीक है। थोड़ा इसके बारे में मैं बता देता हूं एग्जाम के लिए। स्टाइलस का क्या यूज है, बिल्कुल सही बात, स्मार्ट बोर्ड में जिससे हम लिख रहे हैं ना, मेरे हाथ में जो इसको स्टाइलस ही कहते हैं, जिसको स्टाइलस ही इसे ही कहते हैं जो हम लोग यूज कर रहे हैं, ठीक है। आ, तो ये हो गया स्टाइलस के बारे में। तो इनपुट सारा क्लियर हो गया, सारे बच्चे कह दो यस सर इनपुट क्लियर है, इनपुट में अब कोई दिक्कत नहीं, क्वेश्चन आएगा हम ऐसे ऐसे सॉल्व कर पा रहे होंगे। इनपुट कौन कैसा है ये, हाँ एक बहुत अच्छा सवाल बच्चे ने पूछा कि सर कुछ ऐसा डिवाइस है क्या जो इनपुट आउटपुट दोनों में आएगा, तो लिख लो आप लोग यहाँ पे कि आपका मॉडेम जो है ये इनपुट आउटपुट दोनों में आता है, मॉडेम आपका इनपुट आउटपुट दोनों में आता है। आपका डिजिटल कैमरा है ये आपका दोनों आता है, डिजिटल कैमरा हो गया वो दोनों की कैटेगरी में आता है। साथ ही साथ आप ये भी याद रख लेना कि आपका जो पेन ड्राइव वगैरह है उसे भी हम लोग क्या कहते हैं, वो भी मेरा दोनों की कैटेगरी में आता है, ठीक है। तो ये कुछ ऐसा डिवाइस है जिसको हम लोग इनपुट और प्लस आउटपुट दोनों कहते हैं, that is the right answer, ठीक है। तो गाइज ये आउटपुट डिवाइस का नाम समझ में आ गया क्या होता है।
चलिए अब दूसरे पॉइंट पे बात करते हैं, सबका यूज थोड़ा सा देख लो, ठीक है। यूज है, जैसे पूछा यह जाएगा कि बड़े बड़े बैनर और फ्लैक्स यानी कि वेक्टर इमेज के लिए किसका इस्तेमाल होता है, तो प्लॉटर है जो वेक्टर इमेज के लिए इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों। वेक्टर है, याद रखिएगा कि प्लॉटर है जिसका इस्तेमाल होता है वेक्टर इमेज। अब ये वेक्टर इमेज क्या होता है, इमेज दो प्रकार का होता है, एक रास्टर इमेज होता है, एक वेक्टर इमेज होता है। रास्टर इमेज क्या हो गया, जो कैमरा से क्लिक करते हैं ना, जिसमें डॉट डॉट ऐसे दिखता है, उसे कहा जाता है रास्टर इमेज। और जो बड़े बड़े बैनर होर्डिंग, जो मोदी जी का होर्डिंग बड़ा बड़ा दिखता है, उसे कहा जाता है रास्टर इमेज। तो वो बनता है प्लॉटर से, तो सॉरी वो कहा जाता है वेक्टर इमेज। तो जो डॉट डॉट में है वो मेरा रास्टर हो गया, और जो ऐसे ग्रिड व्यू में दिखता है उसे हम लोग कहते हैं वेक्टर इमेज। तो प्लॉटर जो है वो वेक्टर इमेज ही प्रोड्यूस कर रहा होता है। तो ये पूरा याद रखिए। सर मेरे पास है आईबीपीएस पीओ के लिए computer के लिए बेस्ट क्लास कौन सा, यही क्लास बेस्ट है, इससे अच्छा क्लास क्या हो सकता है। चलिए तो दूसरे पॉइंट पे आते हैं गाइस। तो अब दो तीन चीज यहाँ पे और याद रखिएगा, ठीक है। जैसे मॉनिटर के बारे में, मॉनिटर के बारे में अब दो तीन चीज याद आपको ये रखना है कि मॉनिटर का रिजोल्यूशन क्या होता है, मॉनिटर का रिजोल्यूशन क्या होता है ये दिमाग में रखिएगा। तो रिजोल्यूशन क्या होता है, amount of pixel on screen. दोस्तों कभी आपने देखा होगा इस तरह का चीजें आपको दिखता है, तो ये क्या बताता है, ये amount of pixel on screen बताता है, ठीक है। यानी वर्टिकली इतने पिक्सल है और हॉरिजॉन्टली इतने पिक्सल है, तो इसे हम लोग कहते हैं रिजोल्यूशन। तो वो मेरा मॉनिटर बता रहा है। साथ ही साथ आपको ये याद रखना है कि रिफ्रेश रेट क्या होता है, रिफ्रेश रेट क्या होता है दोस्तों, ये याद रखिएगा। तो पर सेकंड कितना इमेज लोड हो रहा है उसे हम लोग रिफ्रेश रेट कहते हैं। पर सेकंड कितना इमेज लोड हो रहा है उसे हम लोग रिफ्रेश रेट कहते हैं। तो गाइज ये सारी चीजें हैं जो आपको एग्जाम में पूछा जाएगा मॉनिटर के बारे में। इसके अलावा मॉनिटर का टाइप थोड़ा सा दिमाग में रखिएगा। जैसे मॉनिटर का टाइप क्या हो सकता है, तो आपका एलसीडी होता है, एलईडी होता है, ठीक है, एलईडी होता है, सीआरटी होता है, ओएलईडी होता है, ठीक है, ओएलईडी होता है। अब देखो यहाँ पे सीआरटी से क्वेश्चन एक बार बना था। सीआरटी का फुल फॉर्म होता है cathode ray tube, cathode ray tube होता है। अब पूछा यह गया था कि इनमें से कौन सा मॉनिटर है जिसमें सरफेस पे इमेज डिस्प्ले करने के लिए इलेक्ट्रॉन बीम का इस्तेमाल किया जाता है, तो सीआरटी है। आपने देखा होगा ऐसा मॉनिटर इसका पीछे ऐसे निकला होता है, तो वो बेसिकली क्या हो गया, वो बेसिकली सीआरटी होता है, यानी कि आ, आपको इमेज डिस्प्ले करने के लिए इलेक्ट्रॉन बीम का इस्तेमाल कर रहा होता है, वो मेरा सीआरटी हो गया, राइट आंसर सीआरटी। चलिए अब बात करते हैं अगले पॉइंट में दोस्तों। तो ये मॉनिटर का टाइप हो गया, स्पीकर हो गया, प्रोजेक्टर हो गया। अब आते हैं दूसरा type of printer. Type of printer से क्वेश्चंस बहुत बार बनता है, तो इसको जितना अच्छा समझोगे आपके लिए ज्यादा अच्छा रहेगा वो, ठीक है। यार सेशन अगर अच्छा लग रहा है तो शेयर तो करो, मतलब एक का पूरा क्लास खत्म कर रहा हूं, पूरा computer, मतलब तीन घंटा थोड़ा सा ऐसे बैठ गया ना इत्मीनान से कि नहीं मैं मैं बता देता हूं कि मैं आज क्लास ले रहा हूं, आज ट्यूसडे है, ट्यूसडे मेरी फास्टिंग है, फिर भी मैं क्लास ले रहा हूं क्योंकि मेरे पास समय नहीं है, एग्जाम एग्जाम है नजदीक में, इसलिए मैं ये काम कर पा रहा हूं, ठीक है। आ, तो गाइज थोड़ा सा आप भी इसको शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा इतने ही बच्चे मेंस का एग्जाम नहीं दे रहे होंगे, lots of people are there जो हमारा एग्जाम दे रहे होंगे, ठीक है। तो थोड़ा सा इसको शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक तो ये रीच आउट कर सके, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन में दोस्तों। अगला क्वेश्चन क्या है वो देखते हैं।
प्रिंटर के बारे में, प्रिंटर क्या है, तो बेसिकली प्रिंटर दो प्रकार का होता है, याद रखिएगा। एक मेरा इंपैक्ट प्रिंटर होता है, एक मेरा नॉन इंपैक्ट प्रिंटर होता है। इंपैक्ट प्रिंटर क्या होता है, तो थोड़ा उसको देख लेते हैं। इंपैक्ट प्रिंटर क्या होता है, एक ऐसा प्रिंटर जिसमें इंक और पेपर एक दूसरे को टच करता है, जिसमें इंक और पेपर एक दूसरे को टच करता है उसको इंपैक्ट प्रिंटर कहते हैं, जिसको नहीं टच करता उसको नॉन इंपैक्ट करता है। तो याद रखिएगा, इंपैक्ट में create picture and figure by hitting a device such as a wheel और प्रिंट, एक second, hmm print hammer against the ink ribbon, यानी याद रखिएगा जिसमें रिबन का इस्तेमाल होता है, जिसमें हेड का इस्तेमाल होता है और इंक और पेपर एक दूसरे को टच कर रहा होता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसे हम लोग इंपैक्ट कहते हैं। और जो टच नहीं करता उसे हम लोग नॉन इंपैक्ट कहते हैं। जो टच नहीं करता उसको हम लोग क्या कहते हैं, नॉन इंपैक्ट कहते हैं। तो गाइस जिसमें इंक और पेपर एक दूसरे को टच करेगा वो इंपैक्ट हो गया, ठीक है। हाँ, वो कल और परसों भी है। तो गाइज याद रखिए, जिसमें इंक और पेपर एक दूसरे को टच नहीं करता उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसे इंपैक्ट कहते हैं। जिसमें जिसमें टच करता है उसको इंपैक्ट कहते हैं, जिसको टच नहीं करता उसे हम लोग नॉन इंपैक्ट कहते हैं। दो चीज हो गया, याद रखिएगा। इंपैक्ट प्रिंटर क्या होता है, स्पीड इसकी स्लो होती है और नॉन इंपैक्ट की प्रिंट स्पीड है वो फास्ट होती है। नो इंपैक्ट की जो क्वालिटी है वो खराब होती है और इसकी क्वालिटी है वो गुड होती है, इसकी गुड क्वालिटी होती है। इंपैक्ट प्रिंटर में क्या होता है, hammering a character day by material pin, यानी सिंपल सा याद रखिएगा, इसमें हेड और पिन का, यानी इंपैक्ट में होता है क्या टेक्निकली ये समझिएगा कि बेसिकली आपको एक ऐसा मतलब पेपर है, पेपर यहाँ पेपर के ऊपर जस्ट एक रिबन लगा होता है और रिबन के ऊपर हेड से ऐसे हिट कर रहा होता है और उसके बाद वो प्रिंट कर रहा होता है, यानी इंक और पेपर एक दूसरे को टच कर रहा होता है। तो याद रखिएगा ये वाला पार्ट है इंपैक्ट और दूसरा हो गया नॉन इंपैक्ट। अब एक सर इसमें आता है क्या, तो याद रखिएगा दोस्तों यहाँ पे इंपैक्ट में मेरा दो कैटेगरी बढ़ता है। एक हम लोग कहते हैं कैरेक्टर प्रिंटर। तो कैरेक्टर प्रिंटर किसे कहते हैं, वो प्रिंटर जिसकी स्पीड है, जिसकी स्पीड सीपीएस में मेजर की जाएगी वो कैरेक्टर प्रिंटर है। जैसे डेजी व्हील प्रिंटर हो गया जो टिकट काउंटर में इस्तेमाल किया था वो डेजी व्हील प्रिंटर हो गया। डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर हो गया, ये भी मेरा इंपैक्ट प्रिंटर की कैटेगरी में आता है। लाइन प्रिंटर जिसकी स्पीड जो है वो एलपीएम में मेजर की जाती है उसे हम लोग लाइन प्रिंटर कहते हैं। और इसका एग्जांपल हमारा ड्रम प्रिंटर आता है, हमारा चेन प्रिंटर आता है, ठीक है। नॉन इंपैक्ट में हमारा क्या आता है, नॉन इंपैक्ट हमारा लेजर प्रिंटर आता है, सबसे फास्टेस्ट हमारा लेजर प्रिंटर होता है। इंकजेट प्रिंटर होता है जिसमें आपको इंक रिफिल करना होता है, कलर प्रिंट जो होता है वो मेरा इंकजेट प्रिंटर होता है। थर्मल प्रिंटर क्या हो गया, तो जो हम लोग एटीएम में जो प्रिंटर लगा होता है वो बेसिकली थर्मल प्रिंटर होता है। तो यहां पे क्वेश्चन क्या बनता है दोस्तों ये याद रखिएगा, यहां पे क्वेश्चन ये बनेगा कि इनमें से कौन सा प्रिंटर फास्ट है, कौन सा प्रिंटर स्लो है, किसकी क्वालिटी अच्छी है, किसकी क्वालिटी खराब है, यही आपको एग्जाम में बनने वाला है। तो पूरा अगर कैटेगराइज याद रखिएगा कि इंपैक्ट प्रिंटर में क्या होता है, तो इंपैक्ट प्रिंटर आपका स्लो है, ये आपका फास्ट है, इसकी क्वालिटी खराब है, इसकी क्वालिटी अच्छी है। तो ये अलग अलग तरीका है और इसका अलग अलग यूजेज है, वो आपको दिमाग में याद रखना। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा, ठीक है। ठीक है, ये आपको क्लियर हो गया। एक बार सारे बच्चे कह दो कि यस सर समझ में आ गया, इंपैक्ट और नॉन इंपैक्ट में कोई दिक्कत नहीं है।
ठीक है। तो गाइज ये इसके बारे में हो गया, दो तीन चीज क्लियर हो गया। अब एक पॉइंट यहां पे और मैं आपको बताता हूं, ये इंपैक्ट नॉन इंपैक्ट के बारे में। तो प्रिंटर की जो स्पीड है वो सीपीएस में मेजर की जाती है, एलपीएम में मेजर की जाती है, लाइन पर मिनट में, और एक पीपीएम में मेजर की जाती है, पीपीएम में, पेज पर मिनट में। वही याद रखिएगा, प्रिंटिंग की जो क्वालिटी होती है, प्रिंटिंग की जो क्वालिटी होती है दोस्तों, वो मेजर किया जाता है किसमें, प्रिंटिंग की जो क्वालिटी होती है वो मेजर किया जाता है डीपीआई में, डॉट पर इंच में प्रिंटिंग की क्वालिटी मेजर किया जाता है। तो ये इसके बारे में हो गया, ठीक है। हाँ भाई कर दूंगा, पहले पढ़ तो लो पूरा। तो ये अब प्रिंटर से कुछ भी पूछा जाएगा तो याद रखिएगा, लिख लो कहीं साइड में, प्रिंटर की क्वालिटी किसमें मेजर की जाती है, तो डीपीआई में मेजर की जाती है। प्रिंटर की स्पीड सीपीएस में, आ, प्रिंटर की जो आ, स्पीड हो गया सीपीएस में, एलपीएम में और पीपीएम मेजर किया। कौन कैसा प्रिंटर है, कौन फास्ट है, कौन स्लो है, दिमाग में रखिएगा कि लेजर प्रिंटर है वो सबसे अच्छी क्वालिटी होती है। आपका जो जेरोक्स वाला जो इस्तेमाल करते हैं, जेरोक्स में जो इस्तेमाल होता है लेजर प्रिंटर होता है। कलर प्रिंटर के लिए हम लोग इंकजेट का इस्तेमाल करते हैं। एटीएम में जो इस्तेमाल होता है या फिर आप लोग जो मॉल वगैरह में जाकर प्रिंटर का इस्तेमाल करते हैं वो मेरा थर्मल प्रिंटर होता है। तो गाइज ये पूरा याद रखिएगा, प्रिंटर का टाइप से क्वेश्चन आ ही रहा है, किसी भी तरीके से पूछेगा पूछेगा जरूर। सीपीएस का फुल फॉर्म होगा कैरेक्टर पर सेकंड, डीपीआई का फुल फॉर्म डॉट पर इंच और एलपीएफ का फुल फॉर्म लाइन पर मिनट और पीपीएम का full form page per minute. That's the reason, ठीक है। चलिए, तो ये इंपैक्ट और नॉन इंपैक्ट होगा। अब थोड़ा सा टाइप्स ऑफ पोर्ट के बारे में बताते हैं। पोर्ट क्या होता है दोस्तों, याद रखिएगा, पोर्ट कहने का मतलब हो गया वह पॉइंट जहां पे डिवाइस कनेक्ट होता है, वह पॉइंट जहां पे डिवाइस कनेक्ट होता है उसे हम लोग पोर्ट कहते हैं, ठीक है। पोर्ट के साथ साथ एक लाइन और ये याद रखिएगा, एक हमारा होता है पेरिफेरल डिवाइस, पेरिफेरल डिवाइस हमारा होता है, पेरिफेरल डिवाइस होता है, ठीक है, पेरिफेरल डिवाइस। पेरिफेरल डिवाइस क्या होता है, वो डिवाइस जो computer में अलग से लगाया जाता है उसको पेरिफेरल डिवाइस कहते हैं, और वो लगाया कहां से जाता है तो पोर्ट से ही लगाया जाता है। पेरिफेरल डिवाइस किसे कहेंगे, तो हमारा प्रिंटर है वो पेरिफेरल हो गया, हमारा स्कैनर है वो पेरिफेरल हो गया, ठीक है, हमारा कीबोर्ड है ये मेरा पेरिफेरल हो गया। यानी जो भी आप computer में अलग से लगा रहे हैं ना उसे पेरिफेरल कहेंगे, और जो इनबिल्ट है उसे हम लोग पेरिफेरल नहीं कहते हैं। रैम हमारा पेरिफेरल नहीं होगा, रोम हमारा पेरिफेरल नहीं होगा, लेकिन कीबोर्ड वगैरह जो है वो मेरा पेरिफेरल रहा होगा। तो गाइज ये याद रखिएगा कि क्या चीज़ें यहाँ पे हो रही है। तो I hope you getting the point. चलिए अब टाइप ऑफ पोर्ट के बारे में बात करते हैं। तो अभी तक आपका प्रिंटर क्लियर हो गया, इनपुट क्लियर हो गया, इनपुट आउटपुट दोनों वो क्लियर हो गया, ये पूरा कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में मैंने अभी तक दे दिया। चलिए दूसरे पॉइंट पे आते हैं। दूसरा पॉइंट क्या है दोस्तों, सीरियल पोर्ट। सीरियल पोर्ट क्या है, जो data one by one transfer करता है उसको सीरियल पोर्ट कहते हैं। बेसिकली मॉडेम वगैरह में जो हो गया वो सीरियल पोर्ट का इस्तेमाल किया जाता है, मॉडेम वगैरह हो गया, या फिर मॉनिटर में भी इसका इस्तेमाल देखने को आपको मिल रहा है। ये मेरा सीरियल पोर्ट हो गया, ठीक है। दूसरा पोर्ट हमारा पैरेलल पोर्ट होता है। पैरेलल पोर्ट हो जो बेसिकली आपका प्रिंटर और स्कैनर में देखने को मिलता है, उसे हम लोग पैरेलल पोर्ट कहते हैं। तो जिसमें डेटा क्या होता है, पैरेलली ऐसे ऐसे ट्रांसफर हो रहा होता है, उसको पैरेलल पोर्ट कहते हैं। अच्छा, एक बार पिछले बार ना एक बार क्वेश्चन पूछा गया होगा, एक बार मैं याद दिला देता हूं कि पिछले बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था कि प्रिंटर में कौन सा पोर्ट इस्तेमाल होता है, तो उसमें हमारा पैरेलल पोर्ट भी इस्तेमाल होता है। ऑप्शन में था मेरा क्या उसको वाईफाई से जोड़ सकते हैं, तो हाँ आजकल का प्रिंटर वाईफाई से भी जोड़ सकते हैं, आजकल प्रिंटर हम लोग यूएसबी से भी जोड़ सकते हैं, तो उसमें सब हो जाएगा, पैरेलल भी सही है, वाईफाई भी सही है और हमारा यूएसबी भी सही है। आज के दौर में जो प्रिंटर आ रहा है वो यूएसबी पोर्ट पे ही कनेक्ट हो रहा है। लेकिन अगर ऐसा कुछ नहीं दिया हुआ है, सिर्फ पूछा गया है कि प्रिंटर किसमें कनेक्ट होगा, तो वो मेरा पैरेलल पोर्ट से हमारा कनेक्ट हो रहा होगा, ठीक है। चलिए अगला आ गया यूएसबी। यूएसबी याद रखिएगा यूनिवर्सल सीरियल बस होता है। यूनिवर्सल कहने का मतलब है किसी भी डिवाइस के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं, वो मेरा यूएसबी पोर्ट हो गया। किसी भी डिवाइस के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं, वो मेरा यूएसबी पोर्ट हो गया। दो प्रकार का होता है, एक ए टाइप का होता है जो चार पिन में आपका पेन ड्राइव वगैरह में जो देखने को मिलता है वो चार पिन का होता है। एक हमारा सी टाइप का होता है जिसमें चौबीस पिन होता है। आजकल पिन भी बहुत बार पूछा जा चुका है, इसलिए मैंने यहाँ पे आपको पिन भी लिखवा दिया है कि यूएसबी यूनिवर्सल सीरियल बस है, एक तरह से सीरियल पोर्ट ही है। कैसा सीरियल पोर्ट है? तो यूनिवर्सल सीरियल पोर्ट है, यानी यूनिवर्सली यहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, ठीक है। अब मैं बात करता हूं अगले पॉइंट पे, ये यूएसबी हो गया। अगला है PS2 port, जो ओल्ड माउस वगैरह में जो इस्तेमाल किया जाता, पुराना माउस वगैरह में जो इस्तेमाल किया जाता, पुराना माउस और कीबोर्ड में जो इस्तेमाल हो रहा था, उसे हम लोग PS2 port कहते हैं, ठीक है। चलिए अगला होता है VGA port, video video graphics array इसका फुल फॉर्म होता है। वीडियो ग्राफिक्स एरे इसका फुल फॉर्म होता है गाइस, ग्राफिक्स एरे इसका फुल फॉर्म होता है। इसमें कितने पिन होते हैं? तो पंद्रह पिन होते हैं। एग्जाम में ये भी बहुत बार पूछा गया है, ये सीजीएल में पूछा गया, तो याद रखिएगा। तो ये मेरा वैपिड teachers thanks you so much तो it's useful class देने के लिए। मैंने computer प्रोफेसर के लिए आपकी सारी क्लासेस देखी है, thank you, thank you so much. और welcome to all of you guys. ये प्यार के लिए मैं यहाँ पे रुका हुआ, ठीक है। थोड़ा शेयर करो यार, थोड़ा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, मैक्सिमम बच्चे को यहाँ पे पहुँचा दो। मुझे पता है कि लंबी क्लास वही बच्चे देख पाते हैं जिसको नीड होता है। अभी मैं शॉर्ट्स में अगर डालूँ ना, अगर एक एक शॉर्ट डालूँ तो हज़ार बच्चे देखेंगे, लेकिन अगर मैं ऐसा डिटेल में पढ़ा रहा हूं तो शायद बच्चे नहीं देखते हैं। क्यों? अरे भाई मुझे ना दिन भर में कमेंट आता है कि सर मुझे एक पीडीएफ दे दो ना, लंबा वाला पीडीएफ, मैं उसी से कर लूंगा। तो भाई किसी चीज को पाने के लिए आपको थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा। अगर एग्जाम में पंद्रह प्लस नंबर चार हो तो एक तीन घंटा बैठ ही गए तो क्या हो गया? तीन घंटा अगर बैठ ही गए, मैं बैठ रहा हूं ना, आ, आ, आज मेरी फास्टिंग है फिर भी मैं बैठ के यहाँ रात भर क्लास ले रहा हूं, तो आप क्यों नहीं कर सकते? हिम्मत रखिए, लास्ट तक टिके रहिए, पूरा computer आपको क्लियर करके भेजूंगा यहाँ पे, ठीक है। चलिए तो ये वीजीए पोर्ट हो गया। अगला हमारा एचडीएमआई पोर्ट होता है, हाई डेफिनेशन मल्टीमीडिया इंटरफेस हमारा होता है, एचडीएमआई पोर्ट हो गया, ठीक है। इसमें क्या होता है, ऑडियो और प्लस वीडियो दोनों का ट्रांसमिशन होता है। ये भी तीन प्रकार का है, स्टैंडर्ड एचडीएमआई, मिनी एचडीएमआई और माइक्रो एचडीएमआई।
और एक होता है एम I D I भी लिख लीजिएगा, एम I D I भी एक पोर्ट होता है, musical instrument digital interface, musical instrument digital interface होता है दोस्तों, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट डिजिटल इंटरफेस होता है जो सिर्फ ऑडियो ट्रांसमिशन के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है। तो थोड़ा सा ऑडियो पोर्ट वगैरह देख लीजिएगा, पोर्ट से ये तो मैंने करा, और भी पोर्ट से क्वेश्चन आपको बनेगा। देखो ये तो मैं नॉर्मल यहाँ पे करवा रहा हूं और कुछ अतिरिक्त चीजें होगी ना, अगला तीन से चार दिन मैराथन चलने वाला है ना, मैं उसमें वो सारा क्वेश्चन भी करवा दूंगा, ठीक है। तो तीन से चार दिन बस साथ बनाए रखो, डिसअपॉइंट नहीं करूंगा। चलिए मैं बात करता हूं, अगला एक एक हमारा पोर्ट आता है आरजे पोर्ट। तो आरजे इलेवन है जो बेसिकली इस्तेमाल किया जाता है टेलीफोन में, आरजे इलेवन है जो बेसिकली इस्तेमाल किया जाता है टेलीफोन में, और आरजे फोर्टी फाइव है जो बेसिकली इस्तेमाल किया जाता है इथरनेट में। इसको इथरनेट पोर्ट कहते हैं, इसको इथरनेट पोर्ट कहते हैं दोस्तों, याद रखिएगा, ठीक है। आरजे का फुल फॉर्म होता है रजिस्टर जैक, रजिस्टर जैक होता है वो आरजे का फुल फॉर्म होता है, ये दिमाग में रखिएगा। तो आरजे इलेवन है जो टेलीफोन में इस्तेमाल होता है और आरजे फोर्टी फाइव है जो बेसिकली इथरनेट में इस्तेमाल होता है, और ये आठ पिन का होता है, नंबर ऑफ पिन भी दिमाग में रखिएगा, ठीक है, नंबर ऑफ पिन भी एग्जाम में पूछा। अगला है इंटरनल पोर्ट, जैसे PATA port, parallel advance technology attachment, ये क्या है, ये हार्ड डिस्क का पोर्ट हो गया। आपका सीरियल एडवांस टेक्नोलॉजी अटैचमेंट जो साटा पोर्ट है, ये भी आपका हार्ड डिस्क का पोर्ट है। S C S I small computer system, ये भी आपका हार्ड डिस्क का पोर्ट है। दोस्तों ये सारा पोर्ट दिमाग में रखिएगा। अच्छा, इसको कनेक्ट करना आईडी कनेक्टर कहते हैं, आईडी के बारे में भी पूछा जा सकता है, तो ये भी आईडी, इसको आईडी कनेक्टर कहते हैं। तो आईडी कनेक्टर क्या होता है, जो मदरबोर्ड को हार्ड डिस्क से जोड़ रहा होता है वो हमारा आईडी कनेक्टर होता है, यानी ये पोर्ट जाके यहाँ पे लग रहा होता है और उसके बाद मेरा computer काम कर रहा होता है। तो गाइज याद रखिएगा, तो ये सब क्या है, ये हार्ड डिस्क का पोर्ट है, हार्ड डिस्क को मदरबोर्ड से जोड़ने के लिए ये सारे पोर्ट का इस्तेमाल किया जाता है। चलिए, तो ये सब, हाँ, यहाँ पे हमारा पाटा जो होगा वो फास्ट होगा और साटा जो होगा थोड़ा सा स्लो होगा, और सबसे एडवांस जो है वो मेरा एस सी एस आई है, एस सी एस आई ये सबसे एडवांस है, दिस इज द पोर्ट, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ इंटरनल डिवाइस। इंटरनल डिवाइस के बारे में ऑलरेडी मैंने बता दिया है, तो थोड़ा सा यहाँ पे नाम देख लो कि सीपीयू आपका इंटरनल है, मदरबोर्ड आपका इंटरनल है। हाँ, एक चीज मैं और बताना भूल गया, इंटरनल में आपका क्या क्या आ सकता है, तो आपका वीडियो कार्ड है वो भी आ जाएगा, वीडियो कार्ड यहाँ पे होगा, ठीक है। वीडियो कार्ड जिसको ग्राफिक्स कार्ड कहते हैं, ये भी आपका इंटरनल डिवाइस हो गया, ठीक है, ये भी आपका इंटरनल डिवाइस हो गया। साउंड कार्ड को भी हम लोग इंटरनल डिवाइस कहते हैं, रोम को भी कहते हैं, रैम को भी कहते हैं, हार्ड डिस्क को भी कहते हैं, सीपीयू को भी कहते हैं, मदरबोर्ड, ये सब मेरा इंटरनल डिवाइस। तो गाइज इसका मेनली क्या पूछा जा सकता है कि कौन सा किसका क्या यूज है। तो आपको अच्छा क्वालिटी में वीडियो चाहिए, आप वीडियो कार्ड लगाएंगे, साउंड अच्छा चाहिए तो आप साउंड कार्ड लगाएंगे। तो जैसे हम लोग वीडियो कार्ड को यहाँ पे जीपीयू भी कहा जाता है, ग्राफिकल प्रोसेसिंग यूनिट। तो अगर पूछा जाए कि अच्छा वीडियो देखने के लिए क्या इस्तेमाल कर रहे होंगे, तो हम लोग जीपीयू का इस्तेमाल कर रहे होंगे, ग्राफिकल प्रोसेसिंग यूनिट। चलिए सर, पूरी रात लग, लग जाइए बट प्लीज computer पूरा, अरे मैं तैयार हूँ नेहा, मैं तैयार हूँ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं तैयार हूँ। मैं यहाँ पे पानी वानी लेके बैठा हूँ पूरा, ठीक है, जूस वूस लेके बैठा हूँ कि कुछ भी होगा मैं कंप्लीट कराऊंगा, बस आप तैयार रहिएगा, ठीक है। शेयर करो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक। तो गाइज ये मेरा हो गया इंटरनल हार्डवेयर के बारे में। एक जरूरी सूचना दोस्तों, आज गुरु पूर्णिमा, गुरु पूर्णिमा टीचर्स डे के उपलक्ष्य में हमारे महापैक में डबल वैलिडिटी चल रहा है। तो अगर आप अगर Course में इनरोल करना चाह रहे हैं तो आज अच्छा दिन है। आप जब वाई सेवन जीरो सिक्स का इस्तेमाल करेंगे तो ये आपको डबल वैलिडिटी पे मिल रहा है। जरूरी सूचना जो आपको बता रहे हैं, वाई सेवन जीरो सिक्स पे आपको 78% तक का आप सॉरी 80% तक का ऑफ आपको मिल जाएगा जब आप ऐप से ले रहे होंगे। तो ये जरूरी सूचना ऑलरेडी वो बच्चों के लिए जो अभी तक एडमिशन नहीं, नहीं है, आपका कोई दोस्त है बैच में एडमिशन लेना चाह रहा है तो उनको बताइएगा महापैक में ही एडमिशन लेंगे क्योंकि उसमें सारा Course मिल जाएगा और आज आपको डबल वैलिडिटी पे मिल रहा है जब आप वाई सेवन जीरो सिक्स लगा रहे हैं। ठीक है, चलिए दूसरा, अब ये हो गया हार्डवेयर आपका कंप्लीट। अब देखो आपको यहाँ पे दो तीन चीज ना फुल फॉर्म जैसे कम कवर आपको मैं बता देता हूं। जैसे सीमॉस का फुल फॉर्म आपसे पूछा जा सकता है, कॉम्प्लीमेंट्री मेटल ऑक्साइड सेमीकंडक्टर, एक तरह का बैटरी है जो पावर बैकअप के लिए इस्तेमाल किया जाता है। आपका एसएमपीएस हो गया, एसएमपीएस का फुल फॉर्म पूछा जा सकता है, स्विच मोड पावर सप्लाई, जो पावर कंट्रोल करने के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है। तो ये कुछ हो गया। इसके बाद और मैं बताता हूँ, एक होता है इनपुट कंट्रोलर होता है, इनपुट कंट्रोलर होता है, ठीक है, इनपुट कंट्रोलर होता है। उसके बाद हमारा आउटपुट कंट्रोलर होता है। तो ये क्या होता है ना गाइस, ये input controller output controller basically क्या होता है कि ये कीबोर्ड, यहां मेरा ये इनपुट डिवाइस है और ये मेरा सीपीयू है, तो दोनों के बीच में मीडिएटर का काम करता है इनपुट का। यानी इनपुट का डेटा जब computer में जा रहा होगा तो उसके लिए इनपुट कंट्रोलर से जा रहा होगा। तो इनपुट डेटा को कौन कंट्रोल करता है, तो इनपुट कंट्रोलर करता है। आउटपुट डेटा को कौन कंट्रोल करता है, तो आउटपुट कंट्रोल करता है। तो this is all about the, ठीक है, तो ये हो गया हमारा सारा। अगले पॉइंट पे आते हैं, अगले पॉइंट में अगला क्वेश्चन क्या, ये मैंने बता दिया नंबर सिस्टम। तो हार्डवेयर आपका कंप्लीट हो गया। अब हार्डवेयर से उठा के देख लेना, अगर रियल बच्चे हो गए, अगर एमसीक्यू लगा रहे होगे तो क्वेश्चन आपका बन रहा। बस कुछ कुछ एक्स्ट्रा फुल फॉर्म है जो आपको एमसीक्यू जब आप मॉडल पेपर से आपको देखने को मिलेगा, तो एमसीक्यू थोड़ा सा सॉल्व कीजिएगा। हार्डवेयर में यही hardware, internal hardware, external hardware, input क्या है, आउटपुट क्या है, हार्डवेयर का यूज और हार्डवेयर का नाम, बस इतना, सॉरी कैटेगरी। तो हार्डवेयर का कैटेगरी और हार्डवेयर का यूज इतना रख लोगे, हार्डवेयर से क्वेश्चन बनना तैयार हो गया। चलिए अब बात करते हैं नंबर सिस्टम है। नंबर सिस्टम बहुत आपका एक स्कोरिंग चैप्टर है, जिससे एक दो कन्वर्जन आपका आता है, तो सारा कन्वर्जन एक बार हम रिवाइज करवा देते हैं। तो गाइज नंबर सिस्टम में बेसिकली आपका क्या है वो देखिएगा कि टाइप्स ऑफ नंबर, इससे किसी तरह से भी क्वेश्चन बन सकता है। तो गाइज अगर मैं बात करता हूं कि नंबर कितना है, तो मेरा एक बाइनरी नंबर होता है, वो नंबर जो जीरो से ए और एक से मिलकर बना उसे बाइनरी नंबर कहते हैं, और बाइनरी का बेस मेरा दो होता है। ऑक्टल नंबर क्या होता है, जो मेरा जिसका बेस आठ होता है और जीरो से सात तक मिलकर बना होता है। डेसिमल किसे कहते हैं, जो जीरो से नाइन से मिलकर बना होता है और उसका बेस पावर दस होता है। हेक्साडेसिमल किसे कहते हैं, जो जीरो से एफ तक के मिलकर बना होता है और इसका बेस जो है वो आपका सोलह होता है। ये चार प्रकार का ही नंबर होता है। एग्जाम में कभी-कभी पूछा भी जाता है कि कौन सा नंबर होता है या नहीं होता है, तो गाइज याद रखिएगा यही चार प्रकार का नंबर होता है। यस यार, this is enough for all examination, this is enough for examination, ठीक है, ये इनफ है, परेशान ना हो।
ठीक है, ये आपका इनफ है। अब हमें कन्वर्जन सीखना है। कन्वर्जन क्या सीखना है, तो डेसिमल से बाइनरी, बाइनरी से डेसिमल। मैं एक एक ही बताऊंगा, ज्यादा मैं बताऊंगा थोड़ा ध्यान में दीजिएगा, ठीक है। मैं हर टाइप का एक एक बता दूंगा ताकि आप जल्दी से उसको कर लें, ठीक है। कन्वर्जन टाइप, तो सबसे पहले अगर मैं बात करता हूं, सबसे पहले अगर मैं बात करता हूं वन बाय एक सेकंड, सारा देख रहे हो इतना तरह का कन्वर्जन हमको पढ़ना, मैं थोड़ा नोट में बता देता हूं इसको, ठीक है, एक सेकंड। चलिए, तो थोड़ा सा नोट में मैं कन्वर्जन एक दो बता ही देता हूं, एक दो कन्वर्जन मैं यहाँ पे बता देता हूं। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया क्या कि कन्वर्जन में क्या पूछा जा सकता है। तो गाइज आपसे अगर मान लो पूछा जाए कि डेसिमल से बाइनरी का कन्वर्जन, दिख रहा है ना आपको, सबको दिख रहा है ना, कोई दिक्कत नहीं है। डेसिमल से बाइनरी का कन्वर्जन अगर पूछा जाएगा तो डेसिमल से बाइनरी का कन्वर्जन कैसे कर रहे होंगे, देखिए वन बाय वन एक एक करके सबका बताएंगे, सबका एक एक ही बता देंगे, आपका काम यहाँ पे हो जाएगा। चलिए, तो डेसिमल से बाइनरी क्या होगा, अगर मान लीजिए, एकदम ध्यान से देखना, कॉपी नोट लिख के रखना, ठीक है। तो गाइज अगर मान लीजिए कि 76 एक डेसिमल नंबर है और इसका बाइनरी क्या होगा, अगर ऐसा पूछा जा रहा है तो कुछ मत करना, जब भी डेसिमल से बाइनरी पूछा जाएगा आप काउंटिंग स्टार्ट करना एक से और उसका दोगुना करना, एक से स्टार्ट करना और दोगुना करना, एक का दोगुना दो, दो का दोगुना चार, चार का दोगुना आठ, आठ का दोगुना सोलह, सोलह का दोगुना बत्तीस, बत्तीस का दोगुना चौसठ। ये दोगुना करते हुए जाना। दोगुना कहां तक करेंगे, जो प्रश्न दिया उससे छोटा या उसके बराबर, तो जाहिर सी बात है यहीं तक होगा, क्योंकि चौसठ से बड़ा हो जाएगा 128, तो दोगुना मेरा यहीं तक होगा, ठीक है। दूसरा स्टेप क्या करेंगे, इनमें से कौन कौन सा नंबर को जोड़ेंगे कि मेरा छिहत्तर आ जाएगा, तो कौन सा नंबर को जोड़ेंगे छिहत्तर आ जाएगा, तो चौसठ सॉरी चौसठ हो गया, चौसठ और आठ मेरा कितना हो गया बहत्तर, बहत्तर और चार छिहत्तर, और ये बाकी सारा मेरा जीरो। तो ये हो गया बाइनरी। याद रखिएगा, दोबारा बता देते हैं क्या करना है। जब भी डेसिमल से बाइनरी आएगा काउंटिंग एक से स्टार्ट कीजिएगा, दोगुना कीजिएगा, कहां तक दोगुना कीजिएगा, जो प्रश्न दिया उसे छोटा और उसके बराबर कीजिएगा। उसके बाद जिस संख्या को जोड़ में आप ला रहे हैं उसके नीचे वन लिखिएगा, जिसका यूज नहीं कर रहे हैं उसके नीचे जीरो लिखिएगा। हो गया डेसिमल से बाइनरी कन्वर्ट, ठीक है। चलिए अब हो गया डेसिमल से बाइनरी। अब दूसरे पॉइंट पे आते हैं। चलिए दूसरा क्या करते हैं गाइस, अगर सर आपका बाइनरी से डेसिमल रहे, सर अगर बाइनरी से डेसिमल रहे तो क्या करेंगे, एक एक ही बताएंगे, ज्यादा समय वेस्ट नहीं करेंगे, नहीं तो बहुत टाइम। आप प्रैक्टिस करना, डाउट आएगा तो हम है ना जिंदा, अभी जिंदा हूं मैं, ठीक है, अगर दिक्कत आएगा तो मैं जिंदा हूं, ठीक है। अगर ये बाइनरी है गाइस, बाइनरी से डेसिमल का क्या कर रहे होंगे, बस ये बाइनरी नंबर आपको दे दिया, आप काउंटिंग स्टार्ट कीजिए, क्या एक दो चार आठ सोलह बत्तीस चौसठ एक सौ अट्ठाईस और 128 का 256 हो गया, बहुत ज्यादा लिख दिया फ्लो फ्लो में, ठीक है। चलिए ये काम कर लिया, काउंटिंग स्टार्ट करके एक से लेकर आगे बढ़ गया यहाँ पे। अब क्या कीजिए, हर पेयर से जीरो को गायब कीजिए, यहां से ये गायब हो जाएगा, यहां से ये गायब हो जाएगा, यहां से ये गायब हो जाएगा, यहां से ये गायब हो जाएगा। बचा क्या, बचा 256, बचा मेरा चौसठ, बचा मेरा सोलह, बचा मेरा चार और बचा मेरा एक। राइट आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में कर दीजिए। आ, राइट आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में कर दीजिए कि यस सर इसका आंसर ये आ रहा है। चलिए सारे बच्चे कह रहे हैं कि सर 341 आ रहा है, बिल्कुल अगर जोड़ के 341 आ रहा है तो आपका राइट आंसर है, आप यहाँ पे जंग जीत चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, अगला एक और देखते हैं। नेक्स्ट आपको मैं बताता हूं कि अगर सर ऑक्टल से बाइनरी रहेगा तो क्या करेंगे, ऑक्टल से बाइनरी रहेगा तो क्या करेंगे दोस्तों। अगर मान लीजिए ऑक्टल किसे कहते हैं कि अगर मान लीजिए सेवन सिक्स है, सेवन सिक्स थ्री एक ऑक्टल नंबर है, इसका बाइनरी क्या होगा। तो बहुत सरल तरीके से इसको कर रहे होंगे, थोड़ा मैं जल्दी कर रहा हूँ, मेरा ये आदत नहीं है कि मैं इतना तेजी से पढ़ाता हूँ, मैं आराम से पढ़ाता हूँ, लेकिन मुझे मालूम है कि ज़्यादा चैप्टर कवर करना है तो थोड़ी सी मैं अपने अंदर तेजी लेता हूँ, तो इसको थोड़ा सा समझ जाइएगा आप लोग, ठीक है। चलिए दोस्तों अगला मैं बात करता हूँ, स्प्रेडशीट की लिमिट है तीन सौ इकतालीस, बिल्कुल। अगला मैं बात करता हूँ, मैंने आप ही का कमेंट के हिसाब से आंसर लिख दिया, गलत मत बोलना भाई कि आप सर गलत हो गया, आपने जो बोला मैंने वही लिख दिया, अगर गलत होगा तो भाई आपका गलत होगा। चलिए बात करते हैं सेवन सौ तिरसठ में कितने नंबर है गाइस, तीन नंबर है, एक दो चार, कितने, एक दो चार हो गया, एक दो चार हो गया, नंबर हो गया। जब भी ऑक्टल से बाइनरी पूछा जाए जितना नंबर उतना बार क्या लिखिएगा, एक दो चार एक दो चार। कब, जब ऑक्टल से बाइनरी पूछा जाए, मैंने लिख दिया एक दो चार, वन टू का फोर, वन टू का फोर, वन टू का four, my name is luck, my name is Vivek, ठीक है, माय नेम इज विवेक है यार। तो ये हमारा उसके बाद एडिशन करना है, तीन है तो दो और एक तीन, ये जीरो, छह है चार और दो छह, ये जीरो, सात है चार पांच छह और एक सात। तो इस इस ऑक्टेल का बाइनरी क्या हो गया, तो ये इस ऑक्टेल का बाइनरी हो गया। कहीं लिख लो साइड में, दुनिया को कह दो कि यही इसका राइट आंसर हो गया। समझ में आ गया? एक बार सारे बच्चे कह दो यस सर समझ में आ गया, मजा आ गया, ठीक है, एक बार सारे बच्चे कह दो, ठीक है। चलिए अब मैं आता हूं अगले पॉइंट में, अगले क्वेश्चन पे आता है। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, थोड़ा सा मैं बाइनरी से ऑक्टल भी कर देता हूं। अच्छा एक क्वेश्चन और मैं कर देता हूं, थोड़ा सा एक नया टाइप वाला बताता हूं, कहीं आप फंस ना जाओ। आ, अगर क्वेश्चन ऐसा आ जाए कि 76.73 ये आया भी है एग्जाम में, ये ऑक्टल है सर, इसका बाइनरी डेसिमल वाला, थोड़ा दिमाग रखना, ठीक है, गड़बड़ मत करना, गड़बड़ मत करना। 76.73 है सर, इसका क्या रहा होगा इसको बताइए। तो जब भी आपको ऐसा डेसिमल वाला क्वेश्चन मिल जाए, करिएगा क्या यहाँ पे, बस वही चीज होगा, वन टू का फोर, वन टू का फोर, लेकिन इधर वन टू का फोर होगा, पॉइंट के बाद क्या होगा, पॉइंट के बाद फोर टू का वन और फोर टू का वन हो रहा होगा, ठीक है। ये हमारा उधर का पार्ट हो गया। अब एडिशन कीजिए, छह लाना है चार पांच छह और ये जीरो, सात लाना है चार पांच छह और एक सात, सात लाना है चार पांच छह एक सात, तीन लाना है दो और एक तीन और एक जीरो और बीच में डेसिमल। तो इधर आपको ऐसे जोड़ना है और इधर आपको ऐसे जोड़ना है, ध्यान रखिएगा, गड़बड़ मत कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस कीजिएगा, आपको चीजें समझ में आ जाए। तो more and more practice, practice कीजिएगा, आपको इसमें महारत हासिल हो जाएगा, ठीक है। थोड़ा प्रैक्टिस इस पर ज्यादा मांगता है, दो तीन कर लीजिएगा, दिक्कत होगा तो मैं जिंदा हूं, मैंने पहले ही बोला कि मैं भी जिंदा हूं, ठीक है। चलिए अब अगले पॉइंट पे आता है गाइस, दूसरा थोड़ा सा मैं बता दूं यहाँ पे, आ, हर टाइप का मैं कर ही देता हूं, ठीक है। ये ऑक्टल से बाइनरी हो गया।
और वही अगर बाइनरी से ऑक्टल रहेगा तो क्या करेंगे सर? आ, एक काम करता हूँ ना, पॉइंट वाला ही डायरेक्ट करवाता हूँ, सब कवर हो जाएगा, ठीक है। One one zero one zero one dot one one zero zero one, ये ऐसा हो गया, ठीक है सर। अब क्या करेंगे, देखो यहाँ पे क्या कर रहे हैं गाइज, यहाँ पे पेयर लगा रहे होंगे, तीन तीन का पेयर इधर, तीन का पेयर इधर, तीन का पेयर, तीन का पेयर नहीं पेयर लग रहा है खुद से दो जीरो बिठा दो, इधर भी तीन का पेयर, तीन का पेयर नहीं लग रहा है खुद से दो जीरो बैठा दो, ठीक है। अब एक काम करो, काउंटिंग ऐड करो, आ, तो या इधर वन टू का फोर, इधर वन टू का फोर, वन टू का फोर, और इधर होगा फोर टू का वन, फोर टू का वन, ये इधर फोर टू का वन हो गया। चलिए अब हटाइए सबको, हर पेयर से जीरो को गायब कीजिए। इस पेयर से जीरो गायब, तो इस पेयर से क्या निकला, पाँच निकला, इस पेयर से इसको गायब तो ये भी छः निकला, इस पेयर से ये सब गायब तो यहाँ एक निकला, एक सौ पैंसठ इधर आ गया, और पॉइंट के बाद इधर क्या निकल रहा है तो ये खत्म, चार पाँच छः आया, और इधर से ये खत्म और ये खत्म तो दो आया, तो एक सौ पैंसठ पॉइंट सिक्सटी टू हमारा राइट आंसर हो गया। बोलो सत्यनारायण भगवान की जय, बोलो सत्यनारायण भगवान की जय, हो गया, ठीक है, क्लियर है। चलिए अब आते हैं अगले पॉइंट पे। दूसरा सर अगर ऐसा आ जाए, अकुर अच्छा आ जाए कि सर अगर हेक्साडेसिमल दिया रहे और इसका बाइनरी, मैं हर टाइप बता दे रहा हूँ यार, हेक्साडेसिमल दिया रहे बाइनरी आएगा तो क्या करेंगे, तो सिंपल सा हेक्साडेसिमल को बाइनरी, अगर मान लीजिए कोई नंबर है ए फाइव, अच्छा हेक्साडेसिमल थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा, मैं क्लियर कर देता हूँ। हेक्साडेसिमल मतलब क्या होता है कि zero one two three four five six seven eight nine, nine के बाद A B C D E और एफ। ए का मतलब दस, बी का मतलब ग्यारह, सी का मतलब बारह, डी का मतलब तेरह, ई का मतलब चौदह, एफ का मतलब पंद्रह, खत्म कहानी, ठीक है। ये वैल्यू याद रखिएगा, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। अगला ए एफ सिक्स है, ये हेक्साडेसिमल है सर, लाना किसमें, बाइनरी लाना है। एक ऐसा ट्रिक देंगे कि काम हो जाएगा आपका। एक बस ये काम करना कि मान लो कि ये तीन डिजिट है ना, तो वहां पे पेयर जो एक दो चार का लगा था, यहाँ पे पेयर लगेगा एक दो चार आठ, एक दो चार आठ, एक दो चार आठ का पेयर लगेगा, दिस दिस और ये इसके लिए, ठीक है। छह है तो चार और पांच, चार और पांच छह, और ये दोनों जीरो। एफ है, एफ का मतलब क्या होता है पंद्रह, तो आठ चार बारह दो चौदह और एक पंद्रह। ए का मतलब होता है दस, तो आठ और दो दस और ये दोनों जीरो, तो ये हो गया हेक्साडेसिमल टू बाइनरी का कन्वर्जन, हेक्साडेसिमल टू बाइनरी का कन्वर्जन ये हो गया, ठीक है। तो ये समझ में आ गया क्या मैंने किया, एफ का मतलब ये समझ में आ गया ना, सारे बच्चे कह दो ये सर समझ में आ गया, कोई प्रॉब्लम नहीं। आराम से ठंडा का गर्मी का मौसम है, चाय कॉफी पीते रहो, मैं भी बीच बीच में पानी पी ले रहा हूँ, ठीक है, ठीक है। चलिए क्लियर हो गया। तो ये हमारा हेक्साडेसिमल से बाइनरी हो गया। अब मैं बात करता हूं अगले पॉइंट पे। अगला पॉइंट, अगर डेसिमल वाला भी आएगा तो सेम पैटर्न पे करना। सर ऑक्टल टू डेसिमल का एक बता दीजिए प्लीज। हाँ चलो एक, हाँ वो आ रहा हूं, आ रहा हूं, जगह पर आ रहा हूं।
चलिए अगले पॉइंट पे आता हूं दोस्तों। अगले पॉइंट पे क्या कह रहा है कि दोस्तों अगर हेक्साडेसिमल टू बाइनरी हो गया, आप बाइनरी टू हेक्साडेसिमल कर लोगे, बाइनरी टू हेक्साडेसिमल कर लोगे, कोई बड़ी बात नहीं है। और पॉइंट वाला आएगा उसको भी कर लोगे सेम पॉइंट पे। चलो एक एक और कर ही देते हैं, ठीक है, एक सेकंड, एक कर ही देते हैं। कौन सा कर देते हैं, तो एक डेसिमल वाला कर देते हैं। दोस्तों अगर ऐसा मान लीजिए कि 73, आप आ, इसको इरेज करो यार, अगर ऐसा कुछ करते हैं कि A B dot C nine एक मेरा हेक्साडेसिमल नंबर है, सर इसका बाइनरी क्या होगा? बेटा मैंने अभी क्या बोला आपको कि आपको इसको करना कैसे है कि जो भी क्वेश्चन दिया रहेगा आपको जितना है, दो इधर दो है और इधर मेरा दो है, बीच में पॉइंट है। हम क्या करेंगे, जब भी हेक्साडेसिमल टू बाइनरी पूछा जाएगा हम क्या करेंगे, एक दो चार आठ का पेयर लगा लेंगे, ठीक है, एक दो चार, बस इतना चेंज हो रहा है कि ऑक्टल में एक दो चार का पेयर लग रहा है और इसमें एक दो चार आठ का पेयर लग रहा है, बस इतना ही कहानी है। तो एक दो चार आठ हो गया, यहाँ पे भी मेरा एक दो चार आठ हो गया। तो बी का मतलब क्या है, ए का मतलब दस है तो बी का मतलब ग्यारह है, तो आठ चार आठ नौ दस और एक ग्यारह, ये जीरो हो गया। ए का मतलब दस है तो आठ दो दस हो गया और ये दोनों मेरा जीरो हो गया, ठीक है। सी का मतलब क्या हो गया, सी का मतलब बारह होता है, तो इधर क्या है आठ चार दो एक है और आठ चार दो एक इधर है, ठीक है, इधर की काउंटिंग ऐसे रही होगी। तो सी का मतलब हो गया क्या, सी का मतलब हो गया बारह, दस ग्यारह बारह, तो आठ और चार बारह और ये दोनों जीरो, और नाइन का हो गया आठ और एक नौ और ये दोनों zero, that is the right answer. ये हो गया इसका, समझ में आ गया, ठीक है, इससे क्लियर हो गया, सारे बच्चों को समझ में आ गया। एक बार सारे बच्चे का तो ये सर समझ में आ गया, ठीक है। अब आते हैं दूसरे पॉइंट पे, डेसिमल वाला कर लेना, कोई दिक्कत नहीं, वो हो जाएगा, ठीक है। अब थोड़ा सा जो जो डाउट आ रहा है उसको क्लियर कर दे। जैसे बच्चे का डाउट आ रहा है कि सर अगर मेरा डेसिमल दिया रहे और मेरा ऑक्टेल पूछा रहे तो क्या करेंगे, या ऑक्टेल दिया रहे और उसका डेसिमल, यही सवाल था ना, यही शायद टेस्ट में भी आया था आपका क्वेश्चन, बच्चा कमेंट भी कर रहा है, ठीक है। तो ऑक्टेल से अगर डेसिमल करना है तो क्या करेंगे, इसका तो चलो एक तरीका बता ही देंगे, लेकिन इसके बारे में सुन लो पहले। आप क्या करो कि जो भी आपका ऑक्टेल दिया है सबसे पहले उसका बाइनरी निकालो, यानी पहला स्टेप में ये कर लो, और फिर आपका जो बाइनरी आया उससे आप उसको और डेसिमल में कन्वर्ट, ये दो स्टेप में इसको काम करो। मतलब एक कॉमन रूल बता रहा हूं जो कहीं पे भी आप इसको इंप्लीमेंट कर सकते हो, कॉमन रूल है, कहीं भी इंप्लीमेंट कर सकते हो। चलो देखते हैं। तो क्या पूछा एक बच्चे ने, बोला सर 345 सर ऑक्टेल नंबर है। चलो सर कोई दिक्कत नहीं है। तो यहां पे आते थोड़ा बड़ा नंबर हो जाएगा, 345 ऑक्टेल नंबर, उसका डेसिमल क्या होगा, ठीक है।
अगर मान लेते हैं 345 एक ऑक्टेल नंबर है और इसका क्या पूछ रहा है, इसका डेसिमल पूछ रहा है, ठीक है, देखते हैं। तो गाइस सबसे पहले इसका बाइनरी क्या होगा, तो एक दो चार एक दो चार एक दो चार, ये काम कर दिए। पांच पूछा है, चार और एक पांच, ये जीरो, चार है तो एक और ये दोनों जीरो, तीन है तो दो और एक तीन और ये जीरो, ये इसका बाइनरी आ गया। यानी बाइनरी क्या आ रहा है, तो one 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 zero zero one zero one, ये इसका बाइनरी आ गया। अब हमको ये तो आता था, अब बाइनरी से डेसिमल भी तो करने हमें आता है, कर लेंगे भाई। तो बाइनरी से डेसिमल कैसे होगा, तो एक दो चार आठ सोलह बत्तीस चौसठ एक सौ अट्ठाईस, ठीक है। जीरो का पेयर हटाओ, इसमें ये खराब खत्म हो गया, ये खत्म हो गया, बाकी को जोड़ो तो 128 और चौसठ और बत्तीस और चार और एक को जोड़ दो, जो आ रहा है आंसर वही आपका राइट आंसर है। तो दोस्तों कभी भी अगर आ, ठीक है, आ, तो गाइज इस तरह का क्वेश्चन आपको वहां पे देखने को मिल सकता है, किसी भी तरह का वाइसा वर्सा आएगा, आप इसको ऐसे यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। चलिए जिसका जो भी आ रहा है, तो ये वाला, हाँ एक पॉइंट और मैं बताता हूँ, ठीक है, एक पॉइंट और मैं आपको बताता हूँ, एक तरीका। तो ये वाइसा वर्सा वाला कर लोगे कोई दिक्कत नहीं, जो भी आंसर आएगा जोड़ के आप देख लेना, ठीक है। एडिशन में कोई गड़बड़ी नहीं है, पैटर्न यही होगा, अगर कुछ कैलकुलेशन होगा तो कैलकुलेशन आप चेक कर लेना, ठीक है। आठ चार बारह दो चौदह सोलह, हाँ ठीक है। चलिए अब आते हैं दूसरे पॉइंट पे। दूसरा पॉइंट क्या है दोस्तों, वो एक बार देखते हैं कि सर अगर डेसिमल से, एक तरीका मैं बताता हूँ, डेसिमल से अगर ऑक्टेल रहे या फिर डेसिमल से मेरा हेक्साडेसिमल रहे तो क्या करेंगे। मान लेते हैं कि नंबर मेरा 76 है, यहाँ भी 76 है। तो गाइज यहाँ पे करना क्या, एक तरीका मैं बता देता हूँ आप यहाँ, ठीक है। तो गाइज अगर यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ, सिंपल सा लिखिएगा कि 76 अगर मेरा डेसिमल नंबर है, इसका ऑक्टेल क्या होगा, तो 8 से इसको फैक्टराइज करो तो 8 नाइन जा 72 और रिमाइंडर कितना आ गया, रिमाइंडर मेरा आ गया मेरा एट नाइन जा सेवेंटी टू, रिमाइंडर मेरा 4 आ गया। फिर 8 से डिवाइड करेंगे, एट वन जा एट आ गया, रिमाइंडर मेरा 1 आ गया, और बॉटम टू टॉप लिख देंगे, यानी कि 1 1 4 इसका हो गया क्या, तो इस डेसिमल का ऑक्टल वैल्यू हो गया। तो इस तरीके से भी इसको निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सेम चीज अगर यहाँ पे हेक्साडेसिमल पूछा गया है तो 76 को आप 16 से डिवाइड करोगे, फैक्टराइज करोगे तो सोलह दूनी बत्तीस, सोलह तीन अड़तालीस, सोलह चक चौसठ, ठीक है, सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर, तो सेवेंटी सिक्स में अगर सिक्सटी फोर गया तो कितना हो गया, छः में चार गया दो, छः सात में छः गया तो एक, यानी कि बारह, रिमाइंडर बारह बच रहा है। इसको बॉटम टू टॉप लिखो, चार और बारह लिखेंगे, और हमें मालूम है कि बारह को हम लोग सी लिखते हैं, तो चार और सी हो गया, चार और सी इसका राइट आंसर हो गया, ठीक है। समझ में आ गया? एक बार सारे बच्चे कह दो कि यस सर कन्वर्जन। अब हमको देखो थोड़ा सा दिमाग रखना होगा, थोड़ा ये प्रैक्टिस मांगता है यार।
आपको हर तरह का टाइप है वो आपको प्रैक्टिस मानता है, ठीक है। आप ज़्यादा चार बारह आंसर नहीं होगा, चार सी होगा, क्योंकि हेक्साडेसिमल पूछा है, हेक्साडेसिमल पूछा है इसलिए मेरा। तो गाइज आप पूरा एक बार प्रैक्टिस कर लेना, पॉइंट वाला पूछा जा सकता है या पे नॉर्मल नहीं पूछा जाएगा, decimal to binary, binary to decimal नहीं पूछा जाएगा, आपका ऑक्टल से डेसिमल पूछा जा सकता है या हेक्साडेसिमल से ऑक्टल पूछा जा सकता है, या कुछ भी जिगजैग वाला ही ज्यादा चांस है क्योंकि पीओ का एग्जाम है सर। तो गाइज आपको याद रखिएगा ये आपका, चलिए तो गाइज ये वाला पॉइंट दिमाग में रखिएगा कि क्या क्या यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो this is the way, I hope पूरा समझ में आ गया। पूरा कन्वर्जन एक बार करके जाना, ठीक है। आपसे एग्जाम में एक क्वेश्चन रहेगा ही रहेगा, किसी का भी कन्वर्जन पूछा जाए एक क्वेश्चन आपको रहेगा ही, ठीक है। तो एक बार पूरा देख लेना, कोई मतलब यहाँ पे ट्रिक आपको काम आ जाएगा, ठीक है। चलिए तो ये हमारा हो गया इसके बारे में, I hope you getting the point. अब आते हैं दूसरे पॉइंट पे। दूसरा पॉइंट, एक चीज और मैं आपको बताता हूं कि आजकल एक पूछा जा रहा है, ठीक है, आजकल एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा रहा है कॉम्प्लीमेंट का। कॉम्प्लीमेंट भी शायद आपको पूछा जा सकता है या फिर आपको डिजिटल सर्किट का भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो वो भी मैं टच कर देता हूं थोड़ा सा ताकि आपको दिक्कत ना हो, एक भी क्वेश्चन मैं छोड़ना नहीं चाह रहा हूं, ठीक है। तो गाइज याद रखिएगा, अगर आपसे कोई बाइनरी नंबर दिया गया है, कोई बाइनरी नंबर दिया गया है और पूछा गया है कि इसका वंस कॉम्प्लीमेंट निकाल के दीजिए, इसका वंस कॉम्प्लीमेंट निकाल के दीजिए, तो आप इसका वंस कॉम्प्लीमेंट कैसे निकाल रहे होंगे? तो जो भी नंबर दिया उसको उल्टा कर दीजिए, वन का उल्टा जीरो, जीरो का उल्टा वन, वन का उल्टा जीरो, जीरो का उल्टा वन और वन का उल्टा जीरो, जीरो का उल्टा वन और वन का उल्टा जीरो। तो ये इसका वंस कॉम्प्लीमेंट हो गया, ठीक है। ये इसका वंस कॉम्प्लीमेंट, ये भी शायद पूछा जा सकता है, ठीक है। लेकिन अगर पूछा जाए कि सर ये नंबर दिया गया है, ये नंबर दिया गया है, इसका टूस कॉम्प्लीमेंट क्या होगा, इसका टूस कॉम्प्लीमेंट क्या होगा, इसका भी मैं शॉर्टकट की बता देता हूं, इसका भी मैं शॉर्टकट की बता देता हूं दोस्तों, याद रखिएगा। इसका शॉर्टकट क्या हो सकता है, तो गाइस आप क्या करो, राइट हैंड से डेटा को कॉपी करो, ये कॉपी किए जीरो और ये भी इसको किए वन, ठीक है, ये वन हो गया। जैसे ही आपको पहला वन मिले बाकी का सारा डिजिट को रिवर्स कर दो। ध्यान रखना, मैं दोबारा बता रहा हूं कि आप इधर से डेटा को कॉपी करना स्टार्ट करना और तब तक कॉपी करना जब तक वन ना मिल जाए। तो मुझे यहां तक वन मिला, अब इसके बाद का डिजिट होगा वो रिवर्स होगा। इसके बाद जीरो है तो यानी वन हो गया, ये वन है तो वो जीरो हो गया, ये जीरो है तो ये वन हो गया और ये वन है तो जीरो हो गया। टेक्निकली करना ये पड़ता है कि आप वंस कॉम्प्लीमेंट निकालो फिर उसमें वन जोड़ दो, लेकिन कौन उतना करेगा, जब शॉर्टकट मैं हूं तो शॉर्टकट तरीका तो कुछ ना कुछ निकाल ही दूंगा। तो ये इसका शॉर्टकट तरीका है, आप एज इट इज कॉपी करके फिर आप इसको ऐसे कर सकते हैं। तो वंस कॉम्प्लीमेंट टूस कॉम्प्लीमेंट समझ में आ गया? एक बार सारे बच्चे कह दो yes sir ones complement twos complement समझ में आ गया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक बार सारे बच्चे कह दो कि यस सर समझ में आ गया।
ठीक है, क्लियर है। चलिए अब थोड़ा सा एक चीज और मैं बता देता हूं आपको, एक पॉइंट और मैं बता देता हूं, ठीक है, ठीक है, बिल्कुल। तो एक तरीका मैंने बता देना, शॉर्टकट तरीका आप कैसे उसको कर सकते हैं। एक चीज और मैं आपको यहां पे डिस्कस कर देता हूं, ठीक है। जैसे कि आजकल ना लॉजिक गेट से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, लॉजिक गेट से, तो एकदम दिमाग में रखना बेटा, इसको मैं बता दे रहा हूं। डायग्राम वाला तो बहुत कम चांस है, ईपीएफओ में एक मैचिंग वाला क्वेश्चन आया था, ठीक है। तो गाइज ये याद रखिए, लॉजिक गेट के बारे में अगर यहाँ पे मैं देख पा रहा हूँ तो लॉजिक गेट कितने प्रकार का है, तो डिजिटल सर्किट। अच्छा चलो आगे हम हार्डवेयर पढ़ाएंगे उस समय बता देंगे, ठीक है, लेकिन बात उठी है तो डिस्कस कर ही लेते हैं। लॉजिक गेट बेसिकली याद रखिएगा, बेसिक लॉजिक गेट कितना होता है, तो बेसिक लॉजिक गेट तीन होता है, एंड गेट, और गेट और not gate. AND gate, OR gate और नॉट गेट है, ये बेसिक लॉजिक गेट होता है। यूनिवर्सल गेट कौन सा होता है, यूनिवर्सल गेट कौन सा होता है, तो नैंड हमारा होता है, जल्दी जल्दी मैं कर देता हूँ, नैंड होता है और नॉर होता है, ये यूनिवर्सल होता है। और डिराइव्ड लॉजिक गेट कौन सा होता है गाइस, तो डिराइव्ड लॉजिक गेट हमारा जो होता है वो जॉर होता है और एक्सक्लूसिव ऑफ नॉर होता है, ठीक है, एक्सक्लूसिव ऑफ नॉर होता है। ये जॉर और नॉर है जो बेसिकली डिराइव्ड गेट की कैटेगरी में आता है, ठीक है। चलिए थोड़ा सा इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं गाइज। एंड गेट जो हमारा था, मैं एक बार बना ही देता हूं। एंड गेट जब हमारा जो होता है वो क्या करता है, वो मेरा मल्टीप्लाई पे काम कर रहा होता है। कैसे काम कर रहा होता है वो देख लो आप पहले। एंड गेट है वो मल्टीप्लाई पे काम कर रहा होगा, याद रखिएगा। एंड गेट कैसा होता है, तो ये आपका एंड गेट बन रहा होता है, ठीक है, ये मेरा एंड गेट है। उसके बाद ये मेरा और गेट है, ये मेरा और गेट है, ठीक है, ये मेरा और गेट हो गया। तो ये दोनों ऐसा गेट है इसमें दो इनपुट होगा और एक आउटपुट होगा, दो इनपुट होगा और एक आउटपुट होगा। और नॉट गेट एक ऐसा गेट है जिसमें आपका क्या होता है कि एक इनपुट होता है और एक आउटपुट होता है। तो इसमें क्या बनता है क्वेश्चन वो भी मैं आपको बता देता हूं। सर आ, पायल का कहना सर हेलो सर, जब से आपकी computer की क्लास देख रहा हूं computer टेस्ट में नंबर बहुत इंक्रीज हो रहा है। जरूर होगा यार, जरूर होगा, बहुत ईमानदारी से पढ़ाता हूं भाई। चलिए अब मैं बात करता हूं थोड़ा सा आ, ये एडिशन पे काम करता है और ये मेरा कॉम्प्लीमेंट पे काम करता है, रिवर्स पे। चलिए तो एंड गेट क्या होता है, क्या है, दो इनपुट है, मान लीजिए दो इनपुट है, ठीक है, ए और बी इनपुट है और आउटपुट इसका सी है, ठीक है। आ, तो इनपुट क्या हो सकता है, पॉसिबिलिटी ऑफ इनपुट वन जीरो हो सकता है, या जीरो वन हो सकता है, या वन वन हो सकता है, या तो जीरो जीरो हो सकता है। और गेट में क्या हो सकता है, तो और गेट में वही हो सकता है। अगर ये भी मान लो कि इनपुट मेरा ए बी है तो ये भी मेरा one zero zero one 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 और जीरो जीरो हो सकता है। और नॉट गेट में क्या हो सकता है, एक ही इनपुट है, एक एक इनपुट हो सकता है ए और उसका आउटपुट कुछ भी हमारा हो सकता है, ठीक है। चलिए थोड़ा सा इसको डिस्कस कर लेते हैं दोस्तों। याद रखिएगा, हम पूरा तरीके से तोते की तरह समझा रहा हूं, समझ लीजिएगा। एंड गेट क्या बोलता है कि एंड गेट है वो मल्टीप्लाई पे काम करेगा। तो ये बोलता है कि जब दोनों हाई रहेगा तब हम हाई रहेंगे, दोनों हाई रहेगा तब हम हाई रहेंगे, रेस्ट हर केस में हम लो रहेंगे, ठीक है। तो ये भी लो हो गया, ये भी लो हो गया, ये भी लो हो गया। तो अब आपके एग्जाम में क्वेश्चन क्या पूछेगा वो भी मैं बताता हूं। क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि आ, In which condition the output will be the one, in which condition the output will be the one you when we using a AND gate। तो AND gate जब हम इस्तेमाल कर रहे होंगे तो कब होगा जो आउटपुट हाई होगा। तो ये याद रख, किसी भी तरीके से लाइन थोड़ा सा पीओ का एग्जाम में आपका क्या होगा ना कि स्टेटमेंट थोड़ा सा खेलेगा, कहानी आपको कुछ चेंज कर देगा, ट्विस्ट, आपको शब्द का ही खेल होगा सिर्फ। लेकिन अगर आपको ये पूरा चार्ट याद है तो आसानी से जवाब वहां पे दे पाओगे। तो ये याद रखना कि ये क्या करता है कि जब दोनों हाई होगा तब ये हाई होगा। दूसरा क्या करता है और गेट, और गेट बोलता है कि भाई वन जीरो है, जीरो वन है, वन वन है और ये जीरो जीरो है, ठीक है। और गेट क्या बोलता है कि और गेट बोलता है कि भाई अब मैं ना, मुझे एक भी वन दे दो तो मैं वन हो जाऊंगा। तो इसको ये सिर्फ क्या होता है, जब दोनों जीरो होगा तभी ये जीरो होगा, बाकी हर कंडीशन में ये मेरा वन वन होगा, हर कंडीशन में ये मेरा वन वन होगा, ये याद रखिएगा। हर कंडीशन में वन वन होगा, जब दोनों जीरो होगा सिर्फ तभी ये जीरो होगा, that is a OR gate, ठीक है। और नॉट गेट क्या होता है, नॉट गेट है वन रहेगा तो आउटपुट जीरो रहेगा, जीरो इनपुट रहेगा तो आउटपुट मेरा वन हो, ये रिवर्स का काम करता है ये। और तो किसी भी तरीके से स्टेटमेंट चेंज करके देगा, ऐसे आपको चार्ट नहीं देगा एग्जाम में, मैं कह देता हूं कि आपको चार्ट नहीं देगा एग्जाम में, क्या देगा कि कंडीशन ये वाला लिखा रहेगा कि when the input is low using a OR gate what will be the output. तो भाई आपको पता होना चाहिए कि जब दोनों लो होगा तो आउटपुट आपका जीरो होगा, जब एक हाई दूसरा हाई है तब भी हाई है, एक लो दूसरा हाई है तब भी। तो ये इधर का कंडीशन दिया रहेगा और इधर का आउटपुट आपसे पूछा जाएगा। अगर लॉजिक गेट से क्वेश्चन पूछा जाएगा तो यही पूछा जाएगा, ठीक है। चलिए अब क्या है, थोड़ा सा मैं आपको यहीं पे चर्चा कर देता हूं। एक और गेट है हमारा नैंड गेट, ठीक है, ये इसी में बताता हूं नैंड गेट, ठीक है। तो नैंड गेट क्या होता है बेसिकली कि एंड नैंड गेट क्या होता है कि एंड प्लस नॉट होता है, एंड प्लस नॉट होता है, ठीक है। एंड नैंड गेट जो होगा, मैं यहां पे लिख देता हूं नैंड गेट क्या होगा, तो वो मेरा एंड प्लस नॉट होगा, और बस ये क्या होगा कि एंड गेट के साथ यहां पे एक नोट लग जाएगा, बस। सर्किट डायग्राम ऐसा ही होगा। आउटपुट कैसा होगा दोस्तों, अगर मैं बात करता हूं आउटपुट क्या होगा, तो बस इसका उल्टा होगा, यानी कि ये जीरो है तो ये वन हो जाएगा, ये जीरो है तो ये वन हो जाएगा, ये वन है तो जीरो हो जाएगा, ये जीरो है तो वन हो जाएगा, ये वन, ये वन है तो ये जीरो है, यानी कि एंड का उल्टा होता है नैंड होता है। लिख लेना कहीं साइड में, एंड का उल्टा नैंड होता है और नौ और का उल्टा नॉर होता है, और का उल्टा नॉर होता है, नैंड का उल्टा नॉर होता है, ठीक है। हाँ, बिल्कुल मॉक में रहेगा यार, मॉक में रहेगा, मुझे मालूम है, ठीक है। तो गाइज ये हमारा हो गया AND gate, OR gate, NOT gate, याद रखिएगा। और तीसरा मैं आपको जॉर गेट भी बता देता हूं, ठीक है। जॉर गेट एक होता है जॉर गेट, तो जॉर गेट होता है, एक होता है exclusive of NOR gate, X NOR gate होता है। तो जॉर गेट क्या बोलता है, जॉर गेट आपका इस तरह का डायग्राम इसका होता है, ठीक है, ये इस तरह का डायग्राम होता है। तो जॉर गेट में क्या होता है कि आपका दो इनपुट होगा और एक आउटपुट होगा। तो ये one zero zero one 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 वन वन और जीरो जीरो, यही इनपुट हो सकता है, इसके अलावा तो कुछ नहीं हो सकता है। तो गाइज याद रखना कि जॉर गेट क्या करता है कि जब दोनों डिफरेंट इनपुट रहेगा तब ये हाई रहेगा, अलग अलग इनपुट है तब हाई है, सेम इनपुट रहेगा तो ये जीरो रहेगा, सेम इनपुट में ये जीरो रहा होगा। तो जॉर गेट क्या करता है, तो जब दोनों अलग अलग इनपुट रहेगा तब ये हाई होगा, जैसे वन जीरो अलग है, जीरो वन अलग अलग है, तब ये हाई है और सेम इनपुट में ये मेरा जीरो होता है, that is a XOR gate. और जॉर का उल्टा होता है एक्सक्लूसिव ऑफ नॉर। तो ये लॉजिक गेट से पूछा जाए, कॉम्प्लीमेंट पूछा जाए, कुछ भी पूछा जाए भाई गलत मत करना, गलत मत करना भाई, ये याद रखना, गलत मत करना, ठीक है, गलत मत करना, इतना ध्यान में रखना, ठीक है, गलत मत करना मेरे भाई, ठीक है। चलिए अब आते हैं, अब आते हैं पुराना कहानी में। तो कन्वर्जन देख के जाना यार, जितना कन्वर्जन प्रैक्टिस करना, डाउट होगा तो कमेंट कर देना, मैं आपको अभी चार दिन जो भी क्लास होगा उसमें मैं करवा दूंगा, किसी को प्रॉब्लम में फंस रहे हो तो, लेकिन सारा कन्वर्जन करके जाना, मैंने हर चीज़ का तरीका मैंने आपको यहाँ पे बता दिया। चलिए तो ये हो गया कन्वर्जन का टाइप सारा हो गया, सारा कन्वर्जन हो गया, ठीक है, हेक्साडेसिमल टू बाइनरी सारा कन्वर्जन मैंने ऑलरेडी करवा दिया है, ठीक है। चलिए तो दो तीन चीज आपका हो गया, अब दो चैप्टर खत्म हो गया, कन्वर्जन थोड़ा टाइम लगे, एक घंटा लग गया दो चैप्टर में, क्योंकि ये समझाने वाला तो थोड़ा सा लग ही गया। चाय पी सकते हो तो पी लो, पानी पी सकते हो तो पी लो, अगर थोड़ा सा चाय पानी पीना है तो पी लो, मैं भी थोड़ा सा पी लूंगा, ठीक है। चलिए अब आते हैं computer मेमोरी पे। अब मैं इजीली सब बताते जा रहा हूं, ठीक है। अब मैथमेटिकल पार्ट है वो खत्म हो गया, ठीक है, मैथमेटिकल पार्ट है वो आपका खत्म हो गया यहाँ पे। चलिए अब आते हैं computer मेमोरी पे। दोस्तों computer मेमोरी क्या होता है, computer मेमोरी तो सिंपल सा याद रखिएगा, तैयार है सारे बच्चे, तैयार है? चलिए अगर बफ नहीं हो रहा है यार, ऐसा मत बोलो कि बफ हो रहा है, थोड़ा रिफ्रेश कर लो ना, बफ हो रहा है तो रिफ्रेश कर लो। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं गाइस। अगला पॉइंट क्या है आपका वो देखिए, computer मेमोरी क्या कहता है। Computer memory it is a computer, it is a component of computer, यानी computer का वह भाग जो डेटा स्टोर करता है उसे हम लोग computer मेमोरी कहते हैं, ठीक है। computer मेमोरी आपका हार्डवेयर होता है, कहीं साइड में लिख लेना, एग्जाम में पूछा जाएगा computer मेमोरी हार्डवेयर होता है या सॉफ्टवेयर होता है, तो computer मेमोरी आपका हार्डवेयर होता है। तो computer का वह पार्ट जो डेटा को स्टोर करता है उसे हम लोग computer मेमोरी कहते हैं। ये हमारा computer मेमोरी है, आपको हार्ड डिस्क के फॉर्म में, रैम के फॉर्म में सारा ये computer मेमोरी दिखता है, that is okay. Next part पे आता है कि बेसिकली computer मेमोरी जितना उसकी दो विशेषता होती है, एक वोलेटाइल मेमोरी, दूसरा नॉन वोलेटाइल मेमोरी। वोलेटाइल का मतलब होता है अस्थाई, वोलेटाइल का मतलब होता है अस्थाई और और नॉन वोलेटाइल का मतलब होता है स्थायी, ये मेरा स्थायी होता है, ठीक है। अब मैं बात करता हूं कि दोस्तों वोलेटाइल मेमोरी किसे कहते हैं। गाइस वोलेटाइल मेमोरी याद रखिएगा, अस्थायी, those type of memory which store data on temporary basis and loss our content when system is turn off comes under this category. Simple सा याद रखना मेरे भाई, आ, सिंपल सा याद रखना कि आ, जो भूल जाए वो वोलेटाइल, जो नहीं भूले वो नॉन वोलेटाइल, ठीक है। जो भूल जाए वो वोलेटाइल, यानी जो गजनी है वो वोलेटाइल है, और जिसको पूर्ण जन्म का किसमें याद रहता है, एक मूवी था ना जिसमें पूर्व जन्म का भी याद रहता था, कोई ऐसा मूवी था, हाँ ओम शांति ओम में, ठीक है। तो गजनी है तो मेरा वॉलेटाइल है, ठीक है, लेकिन अगर ओम शांति ओम है, शाहरुख खान है, तो समझो कि नॉन वॉलेटाइल है। तो उसको ऐसा याद रखना, जो भूल जाए वो वॉलेटाइल, जो नहीं भूले वो नॉन वॉलेटाइल, ठीक है। चलो थोड़ा सा टेक्निकल चीज याद रखना कि किसको, which loss our content when system is turn off, यानी कि computer बंद हो जाएगा तो डेटा अपना लॉस कर देगा, ठीक है, ठीक है। तो गाइज याद रखना कि जिसको लगातार पावर सप्लाई चाहिए उसको वॉलेटाइल कहते हैं, जिसको लगातार पावर नहीं चाहिए उसे नॉन वॉलेटाइल कहते हैं, ठीक है। ये computer बंद होने के बाद डेटा लॉस कर देता है और नॉन वॉलेटाइल computer बंद होने के बाद डेटा लॉस नहीं करता है। चलिए अब बात है सर ये कम होता क्या क्या है, तो गाइज याद रखिएगा कि हमारे वॉलेटाइल किसको कौन कौन सा है जो वॉलेटाइल है। तो गाइज हमारा रैम है वो वॉलेटाइल है, कैचेस मेमोरी है वो वॉलेटाइल है, और रजिस्टर है ये मेरा वॉलेटाइल है। क्या है ये तीनों के बारे में आगे चर्चा कर रहे होंगे, तो याद रखिएगा रैम मेरा वॉलेटाइल है, कैचेस मेरा वॉलेटाइल है, यानी ये तीनों में डेटा तब तक ही रहता है जब तक computer चल रहा होता है। computer बंद, डेटा खत्म। इसको लगातार पावर सप्लाई की आवश्यकता होती है, that is ये हो गया। चलिए अब अगला पॉइंट में आते हैं, नॉन वॉलेटाइल ऑलरेडी बता चुके हैं, those memory which does store data on permanent way does not lose our content system is turn come under this category, ठीक है। तो नॉन वॉलेटाइल में हमारा क्या आता है, तो बेसिकली हमारा रोम जो है, रोम हो गया, हार्ड डिस्क हो गया, floppy disk, CD, DVD, pen drive, ये सब ये आपका क्या है, ये सब मेरा आता है क्या, ये मेरा नॉन वॉलेटाइल है। यानी कि रोम भी नॉन वॉलेटाइल है, रैम भी, ROM, hard disk, pen drive, CD, DVD सब मेरा नॉन वॉलेटाइल है। तो ये समझ में आ गया, वॉलेटाइल नॉन वॉलेटाइल क्लियर हो गया, आई होप क्लियर हो गया होगा, तो एक बार बोल दो कि यस सर क्लियर हो गया। अब बात करते हैं एक्सेस के आधार पर। एक्सेस का, का कहने का मतलब क्या है गाइस, एक्सेस कहने का मतलब है, ये थोड़ा सा समझिएगा। एक्सेस कहने का मतलब ये हो गया कि डेटा किसको चाहिए होता है ना, डेटा बेसिकली चाहिए होता है सीपीयू को चाहिए होता है। डेटा चाहिए किसको होता है, सीपीयू को चाहिए होता है। तो सीपीयू को जिस क्रम पे आता है डेटा, तो वही हुआ एक्सेस के आधार पे। तो एक्सेस के आधार पे computer मेमोरी को दो भाग में बांटा गया। एक्सेस के आधार पे computer मेमोरी को कितने भाग में बांटा गया, तो वो दो भाग में बांटा गया, एक मेरा प्राइमरी मेमोरी, दूसरा सेकेंडरी मेमोरी। दोस्तों प्राइमरी मेमोरी किसे कहते हैं, वो मेमोरी जो सीपीयू से डायरेक्ट कनेक्ट करता है। याद रखिएगा, वो जो सीपीयू से डायरेक्ट कनेक्ट करता है उसे प्राइमरी मेमोरी कहते हैं। वो मेमोरी जो सीपीयू से इनडायरेक्ट कनेक्ट करता है, जो सीपीयू से इनडायरेक्ट कनेक्ट करता है उसे सेकेंडरी मेमोरी। जो डायरेक्ट कनेक्ट किया वो प्राइमरी, जो इनडायरेक्ट कनेक्ट किया वो मेरा सेकेंडरी। तो प्राइमरी हो गया ये, ठीक है, दूसरा सेकेंडरी। समझ में लिखना कि जो सीपीयू से डायरेक्ट कम्युनिकेट कर रहा है वो प्राइमरी है, जो इनडायरेक्ट कनेक्ट कर रहा है वो सेकेंडरी है। प्राइमरी को ही हम लोग और क्या नाम से जानते हैं दोस्तों, याद रखिएगा, प्राइमरी को हम लोग एक और नाम से जानते हैं, इसको हम लोग मेन मेमोरी भी कहते हैं, इसको मेन मेमोरी भी कहते हैं दोस्तों, इसको इंटरनल मेमोरी भी कहते हैं, इसको इंटरनल मेमोरी भी कहते हैं, और इसको हम लोग मेन मेमोरी हो गया, इंटरनल हो गया, प्राइमरी हो गया, हाँ बस इतना ही कहेंगे। सेकेंडरी को क्या कहते हैं, सेकेंडरी को हम लोग ऑक्सिलरी मेमोरी भी कहते हैं, लिख लेना, ये पूछा जाता है। इसको हम लोग बैकअप मेमोरी भी कहते हैं, इसको हम लोग बैकअप मेमोरी भी कहते हैं, और इसे हम लोग एक और क्या नाम कहते हैं, एक और मैं भूल रहा हूँ, बताओ यार आप लोग, इसको एक नाम और कहते हैं, इसका एक नाम होता है हाँ एक्सटर्नल मेमोरी, इसको हम लोग एक्सटर्नल मेमोरी भी कहते हैं, ये याद रखिएगा। ऑक्सिलरी, बैकअप और external memory is the right answer. Main हो गया, इंटरनल हो गया। चलिए भाई अब ये मेन मेमोरी, इंटरनल मेमोरी समझ में आ गया क्या चीजें यहाँ पर है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ सकता है गाइज, आपका रैम जो है वो आपका मेन प्राइमरी में आता है, आपका रोम जो है ये आपका प्राइमरी में आता है, और इसके अलावा जो है वो सब आपका सेकेंडरी में आता है। थोड़ा सा यहाँ पे दिमाग में रखा होगा, यहाँ पे याद रखिएगा कि गाइज एक और एक्सेप्शनल है, थोड़ा सा मैं साइड में लिख देता हूं यहाँ स्टार करके, कैचेज मेमोरी जो है इसे भी हम लोग प्राइमरी ही कहते हैं, लेकिन इसके साथ एक क्वेश्चन मार्क है, क्या है वो आगे हम बता रहे होंगे, लेकिन फिलहाल ये समझिए मुख्य तौर पे प्राइमरी मेमोरी कौन कौन है, तो रैम और रोम हमारा प्राइमरी मेमोरी है, और कैचेस भी कह सकते हैं, लेकिन वो पार्शियली होता है। क्यों होता है? क्योंकि कैचेस मेमोरी जो है वो एक रैम का ही एक प्रकार होता है। लिख लेना कहीं साइड में, कैचेस मेमोरी क्या होता है, वो मेरा मेमोरी का एक प्रकार होता है, ठीक है। चलिए, तो रैम और रोम है प्राइमरी और इसके अलावा सब है सेकेंडरी। चलिए थोड़ा चर्चा कर लेते हैं। तो रैम आपका रोम हो गया प्राइमरी, बाकी सारा आपका सेकेंडरी है। चलिए ये सब चीज को समझने के लिए थोड़ा सा मेमोरी हिरार्की को समझिए, यहां से बहुत सारा क्वेश्चन आपका बनता है, ठीक है। ये आपका मेमोरी हिरार्की है। दोस्तों मैंने हिरार्की पे क्या बोला कि वो मेमोरी जो सीपीयू से डायरेक्ट बात कर रहा है उसे हम लोग प्राइमरी मेमोरी कहते हैं, वो मेमोरी जो सीपीयू से इनडायरेक्टली बात कर रहा है उसे हम लोग सेकेंडरी मेमोरी। तो मेमोरी से जो कम्युनिकेशन होता है कुछ इस प्रकार से होता है। सबसे पहले सीपीयू है, सीपीयू के अंदर क्या होता है, तो हमारा एएलयू होता है और हमारा सीयू होता है और हमारा एमयू होता है, ठीक है। एमयू का मतलब क्या हो गया, एमयू का मतलब यहाँ पे रजिस्टर हो गया, ठीक है। तो हम computer जब स्टार्ट कर रहे होते हैं तो मेरा सारा डेटा क्या है वो हार्ड डिस्क में स्टोर रहता है, यानी ऑपरेटिंग सिस्टम मेरा इसमें रहा होता है, ठीक है। तो computer जैसे स्टार्ट होता है हार्ड डिस्क से रैम में जाता है, यानी कि मेन मेमोरी, और उसके बाद कैचेज में जाता है और उसके बाद हमारा सीपीयू में जाता है। तो ये क्रम होता है। अब याद रखना कि अगर हम नीचे से ऊपर जा रहे हैं तो मेरी स्पीड बढ़ेगी, मेरी स्पीड बढ़ेगी, और ऊपर से अगर नीचे आ रहे हैं तो मेरी कैपेसिटी बढ़ेगी, ठीक है, मेरी कैपेसिटी है वो बढ़ रही होगी। यानी आपको ये पता होना चाहिए कि आपका सीपीयू जो है, सॉरी सीपीयू के अंदर रजिस्टर भी है ना, हाँ, तो रजिस्टर ज़्यादा फास्ट है कैचेस के कंपैरिजन में, कैचेस ज़्यादा फास्ट है रैम के कंपैरिजन में, रैम ज़्यादा फास्ट है हार्ड डिस्क के कंपैरिजन में। तो ये बहुत बार सवाल बनता है कि कौन सा फास्टेस्ट है कौन सा स्लोएस्ट है, तो ये क्रम याद रखना कि कैसा ऑर्डर में, सबसे ऊपर रजिस्टर है, उसके बाद कैचेस है, उसके बाद मेन मेमोरी यानी कि रैम है, उसके बाद हार्ड डिस्क है। अब इसको तरह तरह से घुमा के पूछा जा सकता है, ठीक है, इसमें तरह तरह के घुमा के पूछा जा सकता है। क्या घुमा के पूछा जा सकता है, जैसे कि आपसे पूछा जा सकता है कि कौन सी मेमोरी है जो सीपीयू और रैम के बीच में होता है। आंसर आपका हो गया कैचेस मेमोरी। कैचेस मेमोरी को हम लोग बफर मेमोरी भी कहते हैं, ये भी लिख लेना, इसको हम लोग बफर मेमोरी भी कहते हैं, इसको हम लोग बफर मेमोरी भी कहते हैं। तो सीपीयू और मेन के बीच में कौन सा मेमोरी है, तो सीपीयू और मेन के बीच में हमारा कैचेस मेमोरी होता है, ठीक है। और हमारा क्या बोलता है कि सीपीयू डायरेक्टली किससे डेटा ले रहा होता है, तो मेन मेमोरी से डेटा ले रहा होता है। स्पीड कंपनसेट करने के लिए यानी कि स्पीड बढ़ाने के लिए कौन सा मेमोरी का इस्तेमाल किया जाता है, तो कैचेस मेमोरी का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। यानी कैचेस मेमोरी का काम क्या है कि सीपीयू और मेन के बीच में स्पीड कंपनसेट करना। अब आपके दिमाग में स्पीड कंपनसेट क्या होता है, थोड़ा इसको बता दीजिए, समझिए क्या होता है। सो सीपीयू जो है वो बोला है रैम को भाई हमको डेटा, वो डायरेक्ट रैम को जानता है, बाद में किसी को नहीं जानता है। तो सीपीयू को बोल, रैम को बोल रहा है भाई मुझे डेटा दो, मुझे डेटा दो, मुझे डेटा दो, मुझे व्हाट्सएप दो, मुझे फेसबुक दो, मुझे टेलीग्राम दो, मुझे इंस्टाग्राम दो, मुझे ये दो, मुझे वो दो, सब बोल रहा है वो, ठीक है, ठीक है सर ये तो मैं बोल रहा हूँ। अब ये जा रहा है, अब सीपीयू मांग तो लिया लेकिन उसकी क्षमता क्या है, एक बार में दो रोटी खाने की है, और रैम उसको दे रहा है एक बार में चार रोटी। अब ये चार रोटी दे रहा है या वो दो रोटी खा रहा है, तो ये चार रोटी को दो रोटी में कन्वर्ट करने का काम कौन करेगा, तो बीच में कैचेस, कैचेस मेमोरी आएगा बीच में, बोले भाई तू टेंशन मत ले, तुमको जितना चाहिए मैं ही दूंगा, तुम परेशान मत हो, तुमको जिस स्पीड से भेजना है भेजो ना, मैं वहां पर स्पीड को कंपनसेट करवा लूंगा। तो गाइज ये इसका यही बेसिकली काम होता है कैचेस मेमोरी को, जो स्पीड कंपनसेट करने का काम कर रहा होता है, that is a caches memory. समझ में आ गया? एक बार सारे बच्चे कहते हो यस सर क्लियर है, नो प्रॉब्लम एट ऑल, ठीक है। तो ये कैचेस हो गया, सीपीयू हो गया, मेन मेमोरी। और हाँ एक चीज और मैं बताता हूँ, जैसे कि रजिस्टर है ना, तो टाइप्स ऑफ रजिस्टर से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, टाइप्स ऑफ रजिस्टर से भी क्वेश्चन पूछा जाता है दोस्तों, याद रखिएगा, टाइप्स ऑफ रजिस्टर से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ये भी एग्जाम में बनेगा। तो याद थोड़ा सा यहाँ पे एक चीज, हाँ रजिस्टर का टाइप क्या होता है तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। एक होता है एक्यूमुलेटर होता है, एक मेरा एक्यूमुलेटर होता है, ठीक है। एक्यूमुलेटर क्या हो गया, जो इंटरमीडिएट रिजल्ट स्टोर कर, मैं ज्यादा लिख नहीं रहा हूँ, समय समय लग जाएगा, तो लिख लो अपने हिसाब से। जो इंटरमीडिएट रिजल्ट स्टोर करेगा उसे एक्यूमुलेटर कहेंगे। एक हमारा होता है प्रोग्राम काउंटर, एक हमारा होता है प्रोग्राम काउंटर। प्रोग्राम काउंटर एक रजिस्टर होता है। तो प्रोग्राम काउंटर क्या करता है, जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन को स्टोर करता है, जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन को स्टोर करता है उसे हम लोग प्रोग्राम काउंटर कहते हैं। जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन को स्टोर करेगा उसे प्रोग्राम काउंटर कहेंगे। तीसरा हमारा होता है, हमारा मेमोरी एड्रेस रजिस्टर होता है, जो एड्रेस को स्टोर कर रहा होता है यानी लोकेशन को स्टोर कर रहा होता है, वो मेरा एड्रेस रजिस्टर हो गया। एक मेरा एमडीआर होता है, मेमोरी डेटा रजिस्टर होता है, जो इंस्ट्रक्शन के डेटा को स्टोर कर रहा होता है। तो एक मेरा आईआर होता है, इंस्ट्रक्शन रजिस्टर होता है, जो करंट इंस्ट्रक्शन को स्टोर कर रहा होता है। तो रजिस्टर का यूज है वो भी एग्जाम में पूछा था, कौन सा रजिस्टर किस काम के लिए बना है। लिख लो कहीं साइड में कि रजिस्टर क्या है, तो रजिस्टर एक मेमोरी यूनिट के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। कहाँ इस्तेमाल किया जाता है, तो सीपीयू के अंदर इस्तेमाल किया जाता है। ये क्वेश्चन बार बार पूछता है कि सीपीयू के अंदर कौन सा एज अ मेमोरी कंपोनेंट इस्तेमाल होता है, तो आपका आंसर हो गया रजिस्टर। रजिस्टर के तरह तरह के टाइप होते हैं, तो आपका रजिस्टर क्या है, तो एक्यूमुलेटर एक तरह का रजिस्टर है जो रिजल्ट को स्टोर करता है, प्रोग्राम काउंटर है जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन को स्टोर करता है, मेमोरी एड्रेस रजिस्टर है जो हमारा एड्रेस को स्टोर करता है यानी लोकेशन को स्टोर कर रहा होता है, एमडीआर है मेमोरी डेटा रजिस्टर है जो डेटा को स्टोर कर रहा होता है। ये टाइप ऑफ रजिस्टर। अच्छा एक चीज और मैं बताता हूं कि रजिस्टर जो बना होता है ना, वो बहुत सारा, ये हमारा बना होता है बहुत सारे फ्लिप फ्लॉप से मिलकर बना होता है। फ्लिप फ्लॉप क्या है, आप कहीं साइड में लिख लेना कि अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे लीस्ट स्टोरेज सर्किट कौन है, यानी वो सर्किट जो सबसे कम अमाउंट ऑफ डेटा स्टोर कर सकता है, तो वो कौन है, वो फ्लिप फ्लॉप है, या इसको लैचेस भी कहते हैं। तो फ्लिप फ्लॉप सबसे छोटा सर्किट है, आप इसको ऐसे समझ सकते हैं, अगर रजिस्टर पूरा दीवार है तो फ्लिप फ्लॉप मेरा ईंटा है, एक ईंट से जोड़ जोड़ के ही हम लोग रजिस्टर मतलब दीवार बनाते हैं। तो रजिस्टर अगर पूरा दीवार है तो मेरा जो इसको क्या कह रहे हैं, हाँ फ्लिप फ्लॉप है, ये मेरा ईंट है। तरह तरह का फ्लिप फ्लॉप होता है जो आगे हम लोग देख पा रहे होंगे। अगला पॉइंट यहाँ पे है दोस्तों, दो तीन चीज और याद रखिएगा।
एएलयू का क्या काम है ये दिमाग में रखना, अर्थमेटिकल लॉजिकल यूनिट का काम ये कर रहा होता है। सीयू हमारा control unit, control signal generate कर रहा होता है। एमयू हमारा मेमोरी यूनिट का काम कर रहा होता है, यानी कि टेम्पररी इंस्ट्रक्शन को स्टोर कर रहा होता है। तो ये सब का फंक्शन भी दिमाग में रखना। और बसेस का एक कॉन्सेप्ट आता है, इसके बीच में बसेस काम कर रहा होता है, ठीक है, बसेस होता है। बस कहने का मतलब हो गया कम्युनिकेशन बिटवीन कंपोनेंट, यानी वायर जो होता है ना उसको बसेस कहते हैं, ठीक है। वायर को हम लोग बसेस कहते हैं। वायर का टाइप क्या हो गया, एक मेरा डेटा बस होता है जो डेटा को फ्लो करवा रहा होगा उसको डेटा बस कहेंगे। जो एड्रेस यानी लोकेशन को जो फ्लो करवा रहा होगा उसे एड्रेस बस कहेंगे। और जो कंट्रोल सिग्नल को फ्लो करवा रहा होगा उसे हम लोग कंट्रोल बस कहेंगे, ठीक है। जो डेटा को फ्लो करवा रहा होगा उसको डेटा बस कहेंगे, जो लोकेशन को फ्लो करवा रहा होगा उसको एड्रेस बस कहेंगे, जो कंट्रोल सिग्नल को फ्लो करवा रहा होगा उसको कंट्रोल बस कहेंगे। और डेटा बस जो होता है वो बाय डायरेक्शनल होता है, ये भी लिख लेना एग्जाम में। ये थोड़ा सा देखो पीओ में ना थोड़ा सा अंदर तक जाएगा यार, ठीक है, ठीक है, ये थोड़ा सा पीओ में अंदर तक जाएगा तो थोड़ा सा इसको समझ लीजिएगा, ठीक है। हम्म फ्लिप फ्लॉप है वो आपका सीक्वेंशियल सर्किट है, राइट आंसर है, ठीक है। चलिए, तो ये पूरी कहानी हो गई। अब बात करते हैं प्राइमरी मेमोरी के बारे में। चलिए, तो बच्चों थोड़ा सा यहाँ पे प्राइमरी मेमोरी के बारे में ये आप समझ लीजिए। प्राइमरी मेमोरी मैंने क्या बोला, क्या क्या है, रैम है और रोम है। थोड़ा सा रैम के बारे में आप समझ लीजिए। रैम बेसिकली दो प्रकार का होता है, एक स्टैटिक रैम होता है, एक स्टैटिक रैम होता है और एक आपका डायनामिक रैम होता है, एक आपका डायनामिक रैम होता है, ठीक है। स्टैटिक रैम किसका है, तो कैचेज मेमोरी है वो इसका उदाहरण है। और डायनामिक रैम का उदाहरण क्या है, तो हमारा सिंक्रोनस डायनामिक रैम जो होता है, सिंक्रोनस डायनामिक रैम है वो इसका उदाहरण है, सिंक्रोनस डायनामिक रैम है वो इसका उदाहरण है। और इसी का एग्जाम्पल हमारा डी डी आर वन आता है, डी डी आर वन आता है, डी डी आर टू आता है, D D R one, D D R two, D D R three, ये सब इस कैटेगरी में आता है। तो ये स्टैटिक रैम है और ये डायनेमिक रैम है। स्टैटिक रैम का ही उदाहरण हमारा क्या है, कैचेज मेमोरी। सर दोनों में अंतर क्या है? अंतर यह है कि स्टैटिक रैम आपका फास्ट होता है, इसमें ट्रांजिस्टर का इस्तेमाल होता है, ठीक है, इसमें ट्रांजिस्टर का इस्तेमाल होता है। और इसका सबसे बड़ा अंतर है कि इसको डज नॉट रिक्वायर्ड रिफ्रेशमेंट होता है, डज नॉट रिक्वायर्ड रिफ्रेशमेंट होता है, इसको रिफ्रेश किया सकता, रिक्वायर्ड रिफ्रेशमेंट होता है, इसको रिफ्रेशमेंट क्या आवश्यकता नहीं पड़ती है, ठीक है। जस्ट इसका ऑपोजिट ये क्या होगा, ये स्लो होगा, ठीक है, ये स्लो होगा। इसमें ट्रांजिस्टर तो होएगा ही, इसमें ट्रांजिस्टर तो होएगा ही, लेकिन साथ में साथ में यहाँ पे कैपेसिटर का भी इस्तेमाल होता है, कैपेसिटर का भी इस्तेमाल होता है। और इसको क्या है, रिक्वायर्ड रिफ्रेशमेंट, इसको बार बार रिफ्रेश करने की आवश्यकता पड़ेगी, बार बार रिक्वायर्ड रिफ्रेश करने की आवश्यकता इसको पड़ेगी। तो बेसिकली ये वाला जो रैम है ना, ये आपका डायनामिक रैम है, ठीक है, ये आपका डायनामिक रैम है, आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं। सर ये क्लास करने के बाद स्केल टू में कितना मार्क्स आ सकता है? आह, एक बच्चा का सवाल बड़ा खूबसूरत सवाल है, सर इस क्लास करने के बाद स्केल टू में कितना मार्क्स आ सकता है? जवाब दो भाई, कोई बच्चा जवाब दो उसको।
हाँ स्टैटिक एक्सपेंसिव होगा, स्टैटिक हमारा एक्सपेंसिव भी होगा, ठीक है। तो गाइज डीडी, ये हमारा जो रैम है ना, तो आपको मैंने क्या बताया कि आपको डीडीआर का भी टाइप दिखता है और डी रैम जो हमारा होता है वो मेरा क्या है गाइज, वो याद रखिएगा। इसका एक टाइप और होता है एस I am M और डी I am M भी होता है, ठीक है। कभी कभी एग्जाम में ये पूछा गया है कि एस I am M और डी I am M किससे रिलेटेड है, तो ये रैम से रिलेटेड है। सिंगल इनलाइन मेमोरी मॉड्यूल इसका फुल फॉर्म लिख लेना, और डी I am M का फुल फॉर्म होता है डबल इनलाइन मेमोरी मॉड्यूल, इसका फुल फॉर्म हो रहा होता है, ठीक है, ठीक है। तो ये हमारे एस I am M और डी I am M इसका फुल फॉर्म, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अच्छा एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये एस I am हो गया, डी, अच्छा एक चीज़ और मैं यहाँ पे सर रह गया, कहीं स्टार देख ऊपर में लिख लेना कि सीपीयू जो होता है ना, सीपीयू दो तरह के इंस्ट्रक्शन पे काम कर रहा होता है, एक सिस्क पे काम कर रहा होता है कॉम्प्लेक्स इंस्ट्रक्शन सेट कंप्यूटिंग पे, और एक रिस्क पे काम कर रहा होता है रिड्यूस इंस्ट्रक्शन सेट कंप्यूटिंग पे। तो ये ज़्यादा फास्ट होता है और ये ज़्यादा स्लो होता है। अगर पूछा जाए अंदर तक तो भाई यहाँ तक पूछा जा सकता है, ठीक है, ठीक है। तो ये भी याद रखना सीपीयू से रिलेटेड, ये रैम से रिलेटेड, तो ये सब हो गया रैम के बारे में। अच्छा थोड़ा सा यहाँ पे ना रोम के बारे में बता दो, एक सेकंड, शायद रोम के बारे में यहाँ पे मैं इस पे लिख देता हूँ, ठीक है, एक सेकंड, रोम के बारे में मैं इस पे बता देता हूँ। तो गाइज रोम याद रखिएगा, रोम बेसिकली तीन प्रकार का है। एक हमारा एम रोम होता है, ठीक है, एम रोम होता है जिसको हम लोग कहते हैं मास्क रोम। एक मेरा पी रोम होता है, पी रोम मतलब प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी। एक मेरा ईपी रोम होता है, erasable programmable read only memory, और एक मेरा डबल ईपी रोम होता है, electrically erasable programmable read only memory. तो बच्चों दिमाग में ये रखना कि तीनों का अंतर समझ लो, ये पूछा जा रहा है रोम से क्वेश्चन आपने देखा होगा, पूछा जा रहा होगा एग्जाम में। तो एम रोम क्या है, मास्क रोम, या एक ऐसा रोम जिसमें data at a time manufacturing डाली जाती है और उसको हम बदल नहीं सकते, वो मेरा एम रोम हो गया। Data at a time manufacturing can't be change, M ROM हो गया। पी रोम क्या होता है, वन टाइम प्रोग्रामेबल है और कांट बी मॉडिफाई या चेंज को भी कह सकते हैं। तो पी रोम क्या हो गया कि वन टाइम प्रोग्रामेबल और कांट बी मॉडिफाई, वो मेरा पी रोम हो गया। ईपी रोम क्या हो गया, erasable programmable read only memory हो गया, erasable programmable read only memory हो गया। एक ऐसा रोम जिसके डेटा को हम इरेज कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं और वन बाय वन कर सकते हैं, वो मेरा ईपी रोम हो गया। और इसको इरेज करने के लिए यूवी रे का इस्तेमाल करते हैं, इसीलिए इसका एक नाम यूवी पी रोम भी पड़ जाता है। अगला है double EP ROM, electrically erasable programmable read only memory, electrically erasable programmable read only memory. ये क्या करता है, एक ऐसा रोम जिसके डेटा को इरेज कर सकते हैं by the using of electric signal. इसी का एग्जांपल होता है फ्लैश मेमोरी, इसी का एग्जांपल होता है हमारा फ्लैश मेमोरी। और फ्लैश मेमोरी किसे कहते हैं, तो हमारा पेन ड्राइव वगैरह जो है, पेन ड्राइव है, एसडी कार्ड है, इसे हम लोग फ्लैश मेमोरी ही कहते हैं। पेन ड्राइव और एसडी कार्ड जो है दोस्तों वो मेरा क्या है, वो मेरा, ठीक है, वो मेरा इसी कैटेगरी में आ रहा है। चलिए तो ये आपको समझ में आ गया। पहले एक चीज और यहाँ पे आपको बताता हूँ। तो भाई रोम के टाइप से क्वेश्चन आ रहा है। हाँ, एक पांच जैसे एक बच्चे ने पूछा था यहाँ पे कि सर टर्सरी मेमोरी क्या होता था। आजकल एक नया पूछने लगा है, जैसे प्राइमरी और सेकेंडरी आपको पता है कि क्या हो रहा है। आपका रैम है प्राइमरी, रोम है प्राइमरी, कैचेस मेमोरी प्राइमरी है। सेकेंडरी में आपका आ जाता है, आपका हार्ड डिस्क आ जाएगा, सीडी डीवीडी। लेकिन टर्सरी बोला गया है पेन ड्राइव को, यानी कि वो स्टोरेज डिवाइस जो computer में अलग से लगाया जाता है उसको टर्सरी कहा गया। एक एडिशनल टाइप का है, अलग से लिख लेना कहीं में, तो वो आपका हो गया टर्सरी मेमोरी। तो फ्लैश मेमोरी आपका पेन ड्राइव हो गया, एसडी कार्ड हो गया, एसएसडी हो गया, ये सब आपका क्या है, ये सब हमारा ये पूछा गया है, बहुत बार टेस्ट आपने दिया होगा तो आपने देखा होगा कि सर फ्लैश मेमोरी क्या होता है। तो basically pen drive SD card है वो। हाँ, ये पूछा गया है कि फ्लैश मेमोरी किस तरह का रोम है, तो वो डबल ईपी रोम का रोम है, वो डबल ईपी रोम का रोम है। तो ये याद रखिए एग्जाम के लिए। चलिए अब आते हैं दूसरे पॉइंट में गाइस। दूसरा पॉइंट क्या कहता है वो देखते हैं। चलिए, तो ये रैम हो गया, रोम हो गया। अब आते हैं दूसरे पॉइंट में। दूसरा है सेकेंडरी मेमोरी। दोस्तों सेकेंडरी मेमोरी में क्या आ रहा है तो पूरा याद रखिएगा, आपका ये सब है हमारा सेकेंडरी मेमोरी जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, ये आपका सेकेंडरी मेमोरी है, ठीक है। आ, तो पह, सबसे पहले इसके बारे में आ, सबसे पहले याद रखिएगा मैग्नेटिक डिस्क के बारे में। सबसे पहला कैटेगरी है मैग्नेटिक डिस्क के बारे में। मैग्नेटिक डिस्क में क्या आता है तो आपका मैग्नेटिक टेप है जो आपका आ जाता है मैग्नेटिक डिस्क की कैटेगरी में, मैग्नेटिक टेप हो गया। मैग्नेटिक टेप क्या है, एक ऐसा स्टोरेज जो डेटा को सिक्वेंशियल एक्सेस करता है, सिक्वेंशियल एक्सेस करता है, सबसे स्लोएस्ट एक्सेस होता है, उसे हम लोग मैग्नेटिक टेप कहते हैं, ठीक है। इसके अलावा हार्ड डिस्क हो गया, फ्लॉपी डिस्क हो गया, ये सब भी हमारा क्या आ जाता है, मैग्नेटिक टेप डिस्क की ही कैटेगरी में आता है। तो ये पूछा जाता है कि सिक्वेंशियल एक्सेस कौन है, तो मैग्नेटिक टेप यानी कैसेट है वो सिक्वेंशियल एक्सेस, सबसे स्लोएस्ट मेरा यही हो सकता है, ठीक है। चलिए, तो ये हमारा आपको समझ में आ गया। अब थोड़ा सा बात करते हैं, अगला है optical disc. So optical disc में क्या आता है, तो ऑप्टिकल डिस्क में हमारा आता है सीडी आता है, डीवीडी आता है, ठीक है, सीडी हो गया, डीवीडी हो गया, आपका एचवीडी हो गया और आपका बीआरडी हो गया। ये सब मेरा होता है ऑप्टिकल डिस्क में। सीडी का मतलब आपको पता है कॉम्पैक्ट डिस्क होता है, और सीडी के भी तीन टाइप होते हैं। एक मेरा सीडी रोम होता है, सीडी रोम होता है, एक आपका सीडी आर डब्ल्यू होता है और एक आपका C D W O R M होता है, C D W O R M होता है। तो गाइज ये मेरा हो गया C D W M, C D R W और सी डी रोम। तो ये तीनों का अंतर आप समझ जाइए, मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे। सीडी क्या है, compact disc read only memory हो गया, ये रीड राइट में ये रीडेबल राइटेबल हो गया, या इसको रीड रीयूजेबल भी कहते हैं, और ये आपका राइट वंस रीड मेनी हो गया। तीनों का अंतर समझिएगा। अगर पूछा जाए एग्जाम में कि इनमें से कौन सा रोम है जो राइट प्रोटेक्टेड है, जिसमें राइट नहीं कर सकते, आंसर आपका ये होगा। कौन सा रोम है जो इसको हम लोग रीयूज कर सकते हैं, तो ये वाला आपका रीयूज होगा, रीराइटेबल या रीडेबल राइटेबल कहते हैं। कौन सा रोम है जो राइट वंस रीड मेनी है, तो ये वाला है, इसका एक नाम सी डी आर भी हम लोग इसको कह सकते हैं। तो ये मेरा हो गया इसके बारे में। कितना भी दुनिया में सीडी होगा उसका कैपेसिटी लगभग 750 एमबी के आसपास होगा। उसी तरह डीवीडी की कैपेसिटी है 4.7 से लेकर 17 जीबी के आसपास होता है।
एचवीडी जिसका फुल फॉर्म होता है होलोग्राफिकल वर्सटाइल डिस्क, इसका फुल फॉर्म होता है, उसका कैपेसिटी सिक्स टेराबाइट के आसपास हो सकता है। बीआरडी ब्लू रे डिस्क होता है जिसकी कैपेसिटी पचास जीबी से लेकर सौ जीबी तक आपका हो पाता है। आप देखते होंगे कि एक जमाने में जब एचडी मूवीज हम लोग computer में लगा के देखते थे तो हमें क्या दिखता था वहां पे कि एच ब्लू रे स्टोरेज लिखा रहता था। That means वो क्या था, वो मेरा ब्लू रे स्टोरेज में हुआ था। तो गाइज ये हमारा ऑप्टिकल डिस्क का टाइप है, उसके यूजेज है, ये याद रखिएगा, एग्जाम में ये पूछा जाता है। दूसरा पॉइंट सर, ऑप्टिकल डिस्क में डेटा कैसे रीड स्टोर होता है? तो ऑप्टिकल डिस्क में जो डेटा होता है वो इस तरह स्टोर होता है, ऐसे ऐसे, ठीक है, इस तरह करके डेटा स्टोर होता है, यानी कि पिट और लैंड के फॉर्म में, पिट और लैंड के फॉर्म में ऑप्टिकल डिस्क में डेटा स्टोर होता है। ये खड़ा वाला पार्ट को पिट कहते हैं और जो प्लेन सरफेस है उसे हम लोग लैंड कहते हैं। तो गाइज ये पिट और लैंड के फॉर्म में डेटा स्टोर होता है, ऑप्टिकल स्टोरेज है, यूवी रे का इस्तेमाल करता है रीड राइट करने के लिए। तो ये हमारा हो गया ऑप्टिकल डिस्क के बारे में, ठीक है। चलिए अगला है फ्लैश मेमोरी, जो ऑलरेडी बता चुके हैं कि किस कैटेगरी में आता है हमारा, ठीक है। फ्लैश मेमोरी हमारा पेन ड्राइव वगैरह हो गया, तो ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अगला जो पॉइंट जो आपको समझाने वाले हैं, जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट भी है, वो हार्ड डिस्क के टाइप से। सारा एक ही टाइप का, तो शकल तो एक ही टाइप का रहता है ना सबका। अगले क्वेश्चन पे आ रहा है, अगला है सर, अब बात करते हैं हार्ड डिस्क के टाइप का। बच्चों याद रखिएगा, बेसिकली आपका जो हार्ड डिस्क होता है वो दो प्रकार का होता है हार्ड डिस्क बेसिकली। एक आपका एचडीडी होता है हार्ड डिस्क ड्राइव, और एक आपका एसएसडी होता है। एसएसडी है वो आपका फास्ट होता है और एचडीडी होता है ये आपका स्लो होता है, ठीक है। ये आपका स्लो है और ये आपका फास्ट है। तो एसएसडी होगा सॉलिड स्टेट ड्राइव और ये हमारा एचडीडी हो गया हार्ड डिस्क ड्राइव, ठीक है। अब यहां पे क्या इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बता, आप शकल याद रखना दोनों का, सबको शकल याद है, शकल सबको याद है ना, क्योंकि अब मैं थोड़ा सा लाऊंगा उस पर ड्राइंग एक बनाऊंगा। अब मेरे को लग रहा है थोड़ा सा बैठ जाऊं, मेरे को ये इच्छा हो रहा है कि थोड़ा सा मैं बैठ जाऊं, ठीक है। चलिए, तो ये याद रखिएगा, ये एसडीडी है और वो हमारा एसएसडी है। ये ज़्यादा फास्ट होगा, ठीक है, ये ज़्यादा मतलब फास्ट ही बोल सकते हैं इसको, बाकी हर मामले में अच्छा है ये। लाइट वेट होता है, डेंसिटी कम होता है, इसके बारे में ये सब चीज़ें हैं, ठीक है। चलिए अब मैं आता हूं, थोड़ा सा आपको डायग्राम बना के कुछ दिखा देता हूं, ठीक है। डायग्राम बना के दिखाना क्या है, तो बच्चों मेरे आपके एग्जाम में ना वो एचडीडी का स्ट्रक्चर है वो एग्जाम में पूछा जाता है। जैसे कि ये आपका, आपको ये दिखा ना ये ड्राइंग कि ऐसे बीच में एक प्लेटर लगा हुआ है, थोड़ा सा मैं इसी को एक्सप्लेन कर देता हूं, कहाँ गया, हाँ। तो गाइज अंदर में एक ऐसा प्लेट है जिसको हम लोग कहते हैं प्लेटर। ये मेरा क्या है, इसको हम लोग कहते हैं प्लेटर। अब प्लेटर के अंदर ऐसा एक बहुत सारा ऐसा रिंग बना होता है, ये रिंग शेप में स्टोर करता है जिसको हम लोग कहते हैं ट्रैक। ये रिंग को हम लोग क्या कहते हैं, ट्रैक कहते हैं। ये रिंग को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, ये हम लोग ट्रैक कहते हैं। अब ये रिंग जो है ऐसे बहुत सारे छोटे छोटे पार्ट में ऐसे डिवाइड हो रहा होता है, ऐसे बहुत सारे छोटे पार्ट में डिवाइड हो, तो इस डिवीजन को हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग सेक्टर कहते हैं। ये हमारा सेक्टर हो गया। सर डिस्क जो है वो किसी एक्सिस के अराउंड घूमता है और उसको हम लोग कहते हैं स्पेंडल कहते हैं, उसको हम लोग स्पेंडल कहते हैं। डेटा अगर मान लो यहाँ पे इसको रीड राइट करने के लिए एक पिन लगा हुआ है, तो इस पिन को हम लोग हेड कहते हैं, इस पिन को हम लोग हेड कहते हैं।
तो दोस्तों इससे क्वेश्चन आपका बनता है, ठीक है, थोड़ा सा दिमाग में रखिएगा कि आपका प्लेटर क्या है, लिख लो कहीं साइड में कि a circular magnetic disc is known as a platter, a circular magnetic disc is known as a platter, ठीक है। सर ट्रैक क्या होता है? A concentric division of disc, यानी कि सकेंद्रीय विभाजन of disc is known as a track, ठीक है। वो मेरा क्या हो गया, वो मेरा हो गया ट्रैक हो गया, यानी कि बहुत सारा एक केंद्र का बहुत सारा डिवीजन, तो इसको रिंग शेप भी कह सकते हैं, वो हमारा ट्रैक हो गया। और अगला है सेक्टर। सेक्टर क्या होता है? Sub division of track. Track का भी अगर छोटा छोटा पार्ट कर रहे हैं तो वो मेरा सेक्टर हो गया, ठीक है। स्पेंडल क्या होता है? A axis around rotate the disc, एक एक्सिस होता है जिसके अराउंड पर डिस्क रोटेट करता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं? उसे हम लोग स्पेंडल कहते हैं। हेड क्या करता है? विच परफॉर्म रीड और राइट डेटा, उसे हम लोग हेड कहते हैं। तो टेक्निकली जब भी हमारा computer स्टार्ट होता है ना, तो ये पूरा डिस्क ऐसे गोल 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 घूम रहा होता है और ये हेड जहां होता है वहीं का डेटा रीड राइट होता है। आपने एक बार बहुत बार सुना होगा एक्सेस टाइम। एक्सेस टाइम क्या होता है? एक्सेस टाइम कहने का मतलब होता है amount of time required to request, required for request to response data, यानी कि सीपीयू अगर अगले से डेटा मांगता है और उसको मिलता है, डेटा मांगा और डेटा मिला, इस पूरे इंटरवल को कहा जाता है एक्सेस टाइम कहा जाता है। याद रखिएगा, हम डेटा मांगे और हमें मिला, इस पूरे ड्यूरेशन को कहा जाता है क्या? तो हमारा एक्सेस टाइम कहा जाता है। एक्सेस टाइम बराबर एक फॉर्मूला होता है seek time plus latency time, seek time plus latency time, ये भी कभी कभी पूछा जाता है। तो एक्सेस टाइम क्या हो गया? Total amount of time required to request to response data is known as access time. Seek time क्या होता है? तो वो टाइम जो ट्रैक को ढूंढने में लगता है उसे हम लोग सीक टाइम कहते हैं। यानी amount of time required to find out the specific track is known as a seek time. तो भाई कोई डेटा मांगे तो किसी ट्रैक में पहले जाएगा ना, तो ट्रैक हमारा को ढूंढने में जो समय लगता है उसे हम लोग कहते हैं सीक टाइम। लेटेंसी टाइम क्या होता है? अगर मान लो कि ये ट्रैक है, अब इस ट्रैक का मान लो ये वाला सेक्टर है, अब इस सेक्टर को हेड तक पहुंचने में जो समय लगेगा उसे हम लोग कहते हैं लेटेंसी टाइम, यानी amount of time required to reach a specific sector to head, specific sector to head को पहुंचने में जो समय लगता है उसे हम लोग कहते हैं लेटेंसी टाइम। यानी ट्रैक को ढूंढने में जो समय लगता है उसे सीक टाइम कहते हैं, और ये सेक्टर को हेड तक पहुंचने में जो समय लगता है उसे हम लोग लेटेंसी टाइम कहते हैं, और ये दोनों को जोड़ के हमारा एक्सेस टाइम पता चलता है। दो चीजें हो गया। तीसरा चीज ये भी याद रहे, कभी-कभी एग्जाम में ये पूछा जाएगा कि किसका एक्सेस टाइम सबसे कम होता है। अब वहां पे आपका कैचेस मेमोरी दिया रहेगा, वहां पे आपका रैम दिया रहेगा, वहां पे आपका हार्ड डिस्क कुछ भी दिया रहेगा। तो गाइस जो सीपीयू के सबसे नजदीक है उसका एक्सेस टाइम सबसे कम होगा, जो सीपीयू के सबसे नजदीक है उसका एक्सेस टाइम सबसे कम होगा, ये याद रखिएगा। जो सीपीयू के सबसे नजदीक है उसका एक्सेस टाइम सबसे कम है, ठीक है। एक चीज और याद रख लो कि sir speed of hard disk किसमें मेजर किया जाता है? स्पीड ऑफ हार्ड डिस्क जो है वो मेरा आरपीएम में मेजर किया जाता है, revolution of per minute, revolution of per minute में मेजर किया जाता है। अच्छा एक पॉइंट और मैं बताता हूं कि कहीं साइड में लिख लेना, चलिए अगला मैं बताता हूं कि एक याद रखना, एक जैसे पूछा जाएगा कि स्पीड ऑफ रैम किस में, तो वो मेगा हर्ट्ज में, मेगा हर्ट्ज में रैम की स्पीड मेजर की जाएगी। हार्ड डिस्क की स्पीड है वो आरपीएम में, और सीपीयू की जो स्पीड है वो मेरा गीगा हर्ट्ज में या मेगा हर्ट्ज में मेजर किया जाएगा, या फिर इसको एमआईपीएस में भी बोल सकते हैं, ठीक है, मिलियन इंस्ट्रक्शन पर सेकेंड में। तो किसका स्पीड भी पूछा जाता है ये याद रखिएगा, हार्ड डिस्क का स्पीड, सीपीयू का स्पीड, रैम का स्पीड, कुछ भी पूछा जाए आप इसके लिए तैयार हैं, ठीक है। चलिए तो ये हो गया पूरा हार्ड डिस्क के बारे में बता दिए। तो यार थोड़ा सा देख लेना क्वेश्चन। अच्छा एक बताओ कि अभी तक आ, बहुत अच्छा करवा रहे हो सर, पानी पी आ, ठीक है, तो बहुत अच्छा करवा रहे हो, रहे हो सर, पानी पी ले रहे हो सा, thank you thank you thank you. चलिए तो guys share the session with other, share करें ज़्यादा से ज़्यादा तक। तो गाइस ये पूरा हो गया आपका हार्ड डिस्क के बारे में। चलिए अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। थोड़ा शेयर करो यार, मैक्सिमम बच्चे तक शेयर कर दो, अधिक से अधिक बच्चे तक पहुंच जाए, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। ये हो गया आपका computer मेमोरी खत्म, ठीक है, computer मेमोरी खत्म हो गया। थोड़ा सा यहाँ पे और मैं आपको बता देता हूँ गाइज, ये याद रखिएगा, एक कॉन्सेप्ट होता है वर्चुअल मेमोरी का, एक कॉन्सेप्ट होता है वर्चुअल मेमोरी का, ये दिमाग में रखिएगा। वर्चुअल मेमोरी क्या होता है, तो बेसिकली ये आपका रैम है और ये बगल में आपका हार्ड डिस्क है। तो हार्ड डिस्क का कुछ स्पेस है जो रैम की तरह काम करेगा, याद रखिएगा। ये आपका रैम है और ये आपका हार्ड डिस्क है। तो हार्ड डिस्क का कुछ स्पेस है जो रैम की तरह काम करेगा, उसे हम लोग कहते हैं वर्चुअल मेमोरी। तो गाइज याद रखिएगा कि हार्ड डिस्क का कुछ स्पेस जो रैम की तरह काम करेगा उसे हम लोग वर्चुअल मेमोरी कहते हैं। ये फिजिकली एग्जिस्ट नहीं करता है, ये आपका एक वर्चुअली ही एग्जिस्ट करता है और ये भी मेरा नॉन वोलेटाइल ही होगा, ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए यहां तक कहानी खत्म हो गया, यानी कि आपका मेमोरी खत्म हो गया, आपका हार्डवेयर खत्म हो गया, नंबर सिस्टम खत्म हो गया। मजा आया। एक बार सारे बच्चे कह दो यस सर, अगर अच्छा लग रहा तो शेयर तो कर दो यार, मतलब मेरे को अभी थकावट नहीं लग रही, मैं रियली बता रहा हूँ। अभी तक मेरे को थक, बस थोड़ा सा बीच में कर रहा है कि थोड़ा सा मैं बैठ जाऊं, लेकिन थकावट नहीं लग रही है, ठीक है, मेरे को थकावट नहीं लग रही है। एक बार आप बताओ कि आपको थक, आप तो बैठ के हो ना, मैं स्टूडियो पे खड़ा हूँ, पूरे ऑफिस में अभी नहीं के बराबर नहीं है लोग, मैं अकेले हूँ, ठीक है। चलिए हाँ मैं पानी पी लूंगा। रेडी है? चाय वाय बना लो थोड़ा सा, चाय बना के चाय पी लो थोड़ा सा, ठीक है। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं हिस्ट्री जनरेशन में, थोड़ा सा एक एक लाइन में इसको देखते रहेंगे। हिस्ट्री के बारे में याद रखिए, abacus was the first calculating machine. First calculating machine कौन, खैर इससे बहुत कम चांस मिलेगा, हिस्ट्री से नहीं पूछता जाता, जनरेशन से पूछा जाता। तो फर्स्ट कैलकुलेशन मशीन कौन सा हमारा है, तो वो मेरा एबकस है, ये याद रखिएगा। दूसरा पॉइंट क्या है कि उसके बाद कौन सी मशीन आई थी, उसके बाद मेरा नेपियर बॉन्स आया था, नेपियर बॉन्स आया था। या बस बता देता हूं, इससे क्वेश्चन शायद क्लर्क में देखने को मिले, पीओ में नहीं।
तो नेपियर्स बोन था क्या, पहला एक ऐसा मशीन, पहला एक ऐसा मशीन में लकड़ी के टुकड़े का इस्तेमाल करके इसको कैलकुलेट किया जा रहा था, जिसको किसने बनाया था, जॉन नेपियर। बस नाम देख लेना, मैं एक बार हाईलाइट कर, इससे क्वेश्चन अभी देखने को नहीं मिला है दो तीन सालों से, ठीक है। अगला उसके बाद कौन सी मशीन बनी, पास्का लाइन बना। पास्का लाइन क्या है, दुनिया का पहला हमारा मैकेनिकल कैलकुलेटर है, दुनिया का पहला मैकेनिकल कैलकुलेटर है वो मेरा पास्का लाइन है। ये आपने सुना होगा कि अभी आ, जो कैलकुलेटर हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं उसकी शुरुआत यहीं से हुई, उसकी शुरुआत यहीं से हुई। तो पास्का लाइन पहला मैकेनिकल कैलकुलेटर है जिसको ब्लेसिस पास्कल ने बनाया था। उसके बाद मेरा लेवनिस व्हील है, उसके बाद उसको मॉडिफाई करके, यानी कि जो हमारा पास्का लाइन था वो सिर्फ डिजिट को जोड़ पाता था, डेसिमल नंबर को नहीं जोड़ पाता था, लेकिन ये जो है हमारा डेसिमल नंबर को भी जोड़ पा रहा था। तो ये मेरा लेवनिस व्हील हो गया जिसको मैथमेटिशियन से ही बनाया था, ये हो गया, ठीक है। उसके बाद मेरा क्या आया, उसके बाद जन्म हुआ computer का। दोस्तों आप याद रखिएगा डिफरेंशियल इंजन हमारा क्या था, डिफरेंशियल, यहां से क्वेश्चन आपका बनता है। तो डिफरेंशियल इंजन था जिसको बनाने वाले कौन से इंसान थे, चार्ल्स बेबेज। अब यहां से दो तीन पॉइंट है जो आप राइट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। चार्ल्स बेबेज को हम लोग क्या बोलते हैं, फादर ऑफ computer बोलते हैं। चार्ल्स बेबेज को हम लोग क्या बोलते हैं, फादर ऑफ computer बोलते हैं, ठीक है। ये पिताजी हैं हमारे computer के, ठीक है, ये फादर ऑफ computer है। और लेडी ऑगस्टा एडा क्या है, लेडी ऑगस्टा एडा याद रखिएगा, लेडी ऑगस्टा एडा क्या है, ये मदर ऑफ computer है। तो इन्होंने पहला सॉफ्टवेयर लिखा था, इन्होंने सॉफ्टवेयर का कॉन्सेप्ट दिया था, फर्स्ट प्रोग्रामर थी, इसीलिए इनको मदर कहा गया। और चार्ल्स बेबेज ने हार्डवेयर का कॉन्सेप्ट दिया, इसीलिए इनको पिता कहा गया। ये पिताजी और ये माताजी, ये सॉफ्टवेयर बना और ये हार्डवेयर बना, ये इसके पीछे का कहानी है। तो भाई चार्ल्स बेबेज ने पहला कौन सा मशीन बनाया था, पहला डिफरेंशियल इंजन बनाया था 1822 ईस्वी में, और उसके बाद हमारा एनालिटिकल इंजन बनाया था। तो एग्जाम में ये पूछा जाता है कि चार्ल्स बेबेज ने कौन सा मशीन बनाया था, आपका आंसर हो गया डिफरेंशियल इंजन और एनालिटिकल इंजन है जिसको चार्ल्स बेबेज ने बनाया था, ठीक है। चलिए उसके बाद कुछ चीजें और बढ़ी। उसके बाद पहला मॉडर्न computer कौन सा बना जिसको पहला इलेक्ट्रोमैकेनिकल computer कहते हैं, उस computer का नाम था मार्क वन, उन्नीस सौ सैंतीस में बनाया गया था। किसने बनाया था, हवार्ड आइकन ने बनाया था। हवार्ड आइकन ने पहला इलेक्ट्रोमैकेनिकल computer हमारा ये बनाया था, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट आता है, हाँ अब यहां से थोड़ा सा आपके लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है और एग्जाम के लिए पूछा भी जाता है, जनरेशन से। बहुत बहुत धन्यवाद सबको, शिक्षक दिवस की हार्दिक, बहुत सारे बच्चे लग रहे हैं अभी जुड़ रहे हैं, ठीक है। चलिए अब अगले पॉइंट पे बात, अच्छा मॉडर्न computer में हवार्ड आइकन का भी नाम है और ट्यूरिंग मशीन का भी नाम है, दोनों का, दोनों मॉडर्न में ही आता है। लेकिन हवार्ड आइकन ने क्या था कि पहला इलेक्ट्रो मशीन बनाया था, इलेक्ट्रोमैकेनिकल computer बनाया था। तो उन्होंने हवार्ड आइकन ने कौन सा computer बनाया, मार्क वन बनाया। वो क्या था, पहला इलेक्ट्रोमैकेनिकल computer था। उसके बाद ट्यूरिंग मशीन बनी, जो अभी एआई हम लोग जो बात करते हैं ना, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, तो वो भी आपको एलन ट्यूरिंग ने बनाया था। तो कहीं कहीं वो भी लिखा रहता है, तो अगर ऑप्शन में दिया रहेगा तो कंफ्यूज मत होना। उन्होंने मशीन बनाया था और इन्होंने एआई वाला कॉन्सेप्ट वाला मशीन बनाया था, तो ये दोनों में अंतर है, ठीक है। चलिए अब मैं बात करता हूं यहाँ पे फर्स्ट जनरेशन computer जो आपको उन्नीस सौ छियालीस से उनसठ तक है। तो इस जनरेशन, देखो जनरेशन कहने का मतलब क्या हुआ ना, जनरेशन कहने का मतलब ये हो गया कि हर पीढ़ी में कुछ ना कुछ चीजें हुई यहाँ पे। तो पहली पीढ़ी में आपका क्या था गाइस, यहाँ पे ये याद रखिएगा, पहली पीढ़ी अगर मैं बात करता हूँ फर्स्ट जनरेशन ऑफ computer के बारे में, तो जनरेशन ऑफ computer में यहाँ पे ये है कि ये वो दौर था, यहाँ पे हमारा क्या था, तो वैक्यूम ट्यूब का इस्तेमाल हो रहा था एज अ प्रोसेसर। दो तीन चीज मैं यहाँ पे आपको लिखवा देता हूँ। यहाँ पे इनपुट के लिए पंच कार्ड का इस्तेमाल हो रहा था, पंच कार्ड का इस्तेमाल हो रहा था, ये पूछा जाता है। यहाँ पे स्टोरेज के लिए मैग्नेटिक ड्रम का इस्तेमाल हो रहा था, स्टोरेज के लिए मैग्नेटिक ड्रम का इस्तेमाल हो रहा था, मैग्नेटिक ड्रम का इस्तेमाल हो रहा था, ठीक है, और मैग्नेटिक ड्रम का इस्तेमाल हो रहा था। और इसके अलावा यहाँ पे और क्या हो रहा था गाइज, आप याद रखिएगा, यहाँ पे मैग्नेटिक कोर का इस्तेमाल हो रहा था as a RAM, magnetic core का इस्तेमाल हो रहा, हो रहा था एज अ रैम, ये भी याद रखिएगा। तो ये पहला पॉइंट, ये दूसरा पॉइंट, ये तीसरा पॉइंट। चौथा पॉइंट आपको यहाँ पे ये याद रखना है कि यहाँ पे लैंग्वेज कौन सा था। तो गाइज लैंग्वेज यहाँ पे मशीन लैंग्वेज था। मशीन लैंग्वेज ये पूछा जाता है कि फर्स्ट जनरेशन में कौन सा मशीन लैंग्वेज था, तो ये था मशीन लैंग्वेज। यहाँ पे प्रोसेसर कौन सा इस्तेमाल हो रहा था, प्रोसेसर जो हमारा यहाँ, सॉरी प्रोसेसर तो बता दिए। यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा इस्तेमाल हो रहा था, तो बैच प्रोसेसिंग है वो मेरा ऑपरेटिंग सिस्टम इस्तेमाल, बैच प्रोसेसिंग है वो मेरा ऑपरेटिंग सिस्टम इस्तेमाल हो रहा था, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे computer कौन कौन सा बना वो याद रखिएगा, ठीक है। तो गाइज अगर इसको सेशन को थोड़ा सा शेयर करो यार, मैक्सिमम बच्चे, मतलब सही बात है जितने बच्चे हैं कांस्टेंट बने हुए हैं, लेकिन थोड़ा सा इसको शेयर करो। इतना ही बच्चे मेंस लिख रहे होंगे क्या, मेंस इतना ही बच्चे लिख रहे हैं? नहीं भाई, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे लिख रहे हैं, तो थोड़ा सा शेयर करो यहाँ पे, ठीक है, ठीक है। चलिए, तो गाइज ये वाला पार्ट यहाँ पे हो गया। I hope you getting the point, समझ में आ रहा है? चलिए, हाँ, अच्छा ज़्यादा बच्चे होंगे तो कंपटीशन बढ़ जाएगा, बढ़ने तो क्या दिक्कत है, ठीक है, मज़ा तो तभी है। तो गाइज यहाँ याद रखें, इनियाक, इडवैक, यूनिवैक, ये वो computer है जो बेसिकली हमारा इस जनरेशन में बनाया गया था। ये पूछा भी जाता है आजकल एग्जाम में, ये पूछा जाना है कि कौन सा computer किस जनरेशन में बना था। गाइज ये वो computer है जो इस जनरेशन में बनाया गया था। इनियक जो है वो पहला जनरल पर्पस computer था। इनियक जो है ये याद रखिएगा पहला जनरल पर्पस पर्पस computer था। और यूनिवैक है ये पहला कमर्शियल computer था। यूनिवैक है वो पहला कमर्शियल computer था, इनियक हमारा पहला जनरल पर्पस computer था, ठीक है। चलिए बात करते हैं सेकंड जनरेशन में। सेकंड जनरेशन में क्या इस्तेमाल होता है, ट्रांजिस्टर का इस्तेमाल यहाँ पे किया जा रहा था। मैग्नेटिक कोर है जो एज अ प्राइमरी मेमोरी का इस्तेमाल किया जा रहा था, और मैग्नेटिक टेप हमारा सेकेंडरी स्टोरेज की तरह काम किया जा रहा था। और यहाँ पे जो लैंग्वेज था दोस्तों वो याद रखिएगा, लैंग्वेज जो हमारा यहाँ पे था वो क्या था, तो यहाँ पे असेंबली लैंग्वेज जो इस्तेमाल, इसका इस्तेमाल किया जा रहा था। और एक अंदर की बात मैं आपको बता देता हूँ, अंदर की बात जो कभी कभी पूछा जा सकता है चूंकि पीओ का एग्जाम है, कि यहाँ पे हाई लेवल लैंग्वेज भी एक आ चुका था, हाई लेवल लैंग्वेज है जिसका नाम था फॉर्ट्रन। याद रखिएगा फॉर्ट्रन का पहला वर्जन जो आया था, T R A I N Fortran का जो पहला वर्जन आया था वो भी इसी काल में इंट्रोड्यूस किया गया था। तो अगर कभी अगर ऐसा क्लिष्ट करके पूछ दिया जाए, ठीक है, अगर किसी भी तरह का क्लिष्ट करके पूछ दिया जाए तो ये याद रखिएगा कि हाई लेवल लैंग्वेज क्या है, तो फॉर्ट्रन हमारा पहला हाई लेवल लैंग्वेज था जिसका पहला वर्जन है वो सेकंड जनरेशन यानी कि इसी दौर में आ चुका था, ठीक है। तो सेकंड जनरेशन का कंपोनेंट, लैंग्वेज और इंस्ट्रूमेंट ये याद रखिएगा। थर्ड जनरेशन, हाँ एक computer का नाम भी मैं लिख देता हूं, जैसे आईबीएम सोलह सौ बीस, सात सौ चौरानवे, सोलह सौ चार, सी डी सी सौ छत्तीस और यूनिवेक। अब भाई computer का नाम क्या पूछ देगा ये मेरे बस की बात नहीं है, एक एग्जाम्पल थोड़ी ना, हजारों एग्जाम्पल है। तो मैंने कुछ चुनिंदा लिखा है जो प्रीवियस ईयर एग्जाम में आया है। अगर ये है तो थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना होगा कि ये 1600 सीरीज, 700 सीरीज और 1600 सीरीज ये सेकंड जनरेशन में देखने को मिला था। आपको एक जानकारी बड़ी अच्छी होगी, मैं आपको बता देता हूं कि आपको ये पता होना चाहिए कि आईबीएम सबसे पुरानी कंपनी है, computer के क्षेत्र में सबसे पुरानी कंपनी आईबीएम है। तो ये सब आईबीएम ने ही बनाया था, ये सब किसने बनाया था, तो आईबीएम ने ही इसको बनाया था, ठीक है। चलिए, तो याद रखिएगा दोस्तों, अगर यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ सेकंड जनरेशन में क्या क्या कंपोनेंट है ये दिमाग में बैठ गया। थर्ड जनरेशन में अगर मैं बात करता हूँ तो ये मेरा आईसी का इस्तेमाल किया जा रहा था, इंटीग्रेटेड सर्किट का इस्तेमाल किया जा रहा था। और यहाँ पे आईबीएम 300 सीरीज, हनीवेल सीरीज आ गया था, पीडीपी सीरीज आ गया था, ये computer का नाम था। साथ ही साथ यहाँ पे जो लैंग्वेज था वो हाई लेवल लैंग्वेज आ चुका था, जैसे फॉर्ट्रन हमारा आ चुका था, फॉर्ट्रन का वर्जन टू आ चुका था, ठीक है। वैसे रियल फॉर्ट्रन यही सक्सेसफुल हुआ था, वो उतना सक्सेसफुल हुआ नहीं था, इसलिए पूछा भी जाता है कि पहला हाई लेवल लैंग्वेज कौन है, तो यही है हमारा, ठीक है। हमारा कोबोल हो गया, कोबोल का हो गया, बेसिक हमारा हो गया, पास्कल हमारा हो गया, ये सब उस दौर में, देखो उस दौर में इस्तेमाल किया जाता। देखो इसके पीछे की कहानी ये है ना गाइज, इसके पीछे की कहानी ये याद रखना कि जैसे ये सत्तर का दौर था, सेवेंटी से एटीज़ का जो दौर है वो मेरा थर्ड जनरेशन का था। तो इस दौर में जो जो भी लैंग्वेज का डेवलपमेंट हुआ वो उस जनरेशन का लैंग्वेज कहा गया। जिस दशक में जिस लैंग्वेज का डेवलपमेंट हुआ वो उस दशक का नाम दे दिया गया। चलिए अगला पॉइंट करता है थर्ड, अच्छा फिर थर्ड ही आ गया, आ, एक सेकंड मैं यहाँ पे काट देता हूँ, यहाँ पे फोर्थ जनरेशन कर देता हूँ, ठीक है। फोर्थ जनरेशन मैं लिख देता हूँ यहाँ पे साइड में थोड़ा सा, ठीक है गाइस। फोर्थ जनरेशन में क्या था, तो फोर्थ जनरेशन हम लोग माइक्रो प्रोसेसर का इस्तेमाल कर रहे थे, माइक्रो प्रोसेसर का हम लोग इस्तेमाल कर रहे थे, ये याद रखिएगा। और फोर्थ जनरेशन माइक्रो प्रोसेसर का इस्तेमाल कर रहे थे। यहाँ पे लैंग्वेज हमारा एसक्यूएल आ चुका था, जावा आ चुका था, ठीक है, जावा आ चुका था, सी प्लस प्लस आ चुका था, पीएचपी वगैरह सब आ चुका था यहाँ पे फोर्थ जनरेशन में, ठीक है। और माइक्रो प्रोसेसर को हम लोग वी एल एस I भी कहते हैं। तो ये फोर्थ जनरेशन के बारे में ये लिख लीजिएगा, ठीक है। ये थोड़ा सा मैंने बता दिया, इसको लिख लीजिएगा। हाँ भाई, अड्डा का मॉक टफ आता है, इसमें मैं नकार नहीं सकता हूँ, टफ आता है। अच्छा आप नोटिस करना, आप जब भी मॉक देते हैं उसके बगल में लिखा रहता है कि डिफिकल्ट लेवल या मॉडरेट लेवल। तो जो डिफिकल्ट, देखो एक बात मैं आपको बता देता हूँ, थोड़ा सा मैं थक गया हूँ, थोड़ा सा मैं बोलते बोलते थक जाऊंगा ना यार, सुबह से मैंने कुछ खाया नहीं, खाया हूँ मतलब फ्रूट्स वगैरह खाया हूँ, ठीक है। तो गाइज यहाँ पे थोड़ा सा मैं आपको ये बता देता हूँ कि मॉक का क्वेश्चन में जब भी आप मॉक लगा रहे होते हैं ना, तो वहां पे आपको क्या होगा कि कुछ क्वेश्चन बनेगा, कुछ क्वेश्चन नहीं बनेगा। तो जो क्वेश्चन आपसे नहीं बन रहा है ना, उसको एक कॉपी में राइट डाउन कर लेना भाई। अगर हर टेस्ट से आपको अगर पांच नया क्वेश्चन मिल रहा है और आप 40 क्वेश्चन दे रहे हैं, तो 40 गुने पांच यानी कि चार, चार पचे पंचे के बीस, दो सौ नया क्वेश्चन आपको मिल गया। तो उसके लिए आपको विचलित नहीं होना है, ठीक है, विचलित नहीं होना। आपको कोई भी अगर नया क्वेश्चन मिल रहा है उसको लिख लो और मेमोराइज कर लो। कुछ क्वेश्चन मेमोराइज कर लोगे तो क्या गुनाह है, पाप थोड़ी ना लग जाएगा, ठीक है, पाप थोड़ी लग जाएगा, कुछ क्वेश्चन याद कर लोगे तो, ठीक है। चलिए, तो ये पार्ट हो गया। अब आते हैं जनरेशन खत्म, जनरेशन खत्म। अब बात करते हैं कि इसमें सॉफ्टवेयर का पार्ट। बहुत मतलब बहुत आधा जंग जीत चुके हैं और डेढ़ घंटे में आधा का जंग जीत चुके हैं, तो बाकी का भी जीत जाएंगे, अब हमको भरोसा आ गया, ठीक है, ठीक है। मेरा अंदर ना पूरा खींच रहा है, ठीक है, इतना बोलते बोलते मेरे को लग रहा है कि मैं सेमिनार कर रहा हूँ, ठीक है। तो अब ये पूरा क्या कहते हैं उसको, पेट ना मेरा पूरा ऐसा खींचता है वो। तो गाइज क्योंकि मेरा पीच जो है वो स्लो नहीं है, मैं धीरे नहीं बोलता हूँ, मैं पूरा अंदर से बोलता हूँ। एक होता है ना कि स्लो ऐसा, हाँ भाई बोलो क्या चल रहा है, सब ठीक चल रहा है, ऐसा मेरा टोन है नहीं। मैं जो बोलता हूँ दम लगा के ही बोलता हूँ, तो आपको दम ही दिखेगा, ठीक है। चलिए चलिए, तो अब आते हैं अगले पॉइंट में गाइज, अगले पॉइंट पे आते हैं। चलिए गाइज अगले पॉइंट पे आते हैं, ये देखते हैं सॉफ्टवेयर के बारे में। सॉफ्टवेयर क्या है, क्लियर है? तो ये है सॉफ्टवेयर। तो दोस्तों अभी जैसे मैंने आपको क्या बताया कि सॉफ्टवेयर क्या होता है, तो किसी भी computer का जो लॉजिकल पार्ट है उसे हम लोग सॉफ्टवेयर कहते हैं, ठीक है। किसी भी computer का जो लॉजिकल पार्ट है उसे हम लोग सॉफ्टवेयर कहते हैं। अब सॉफ्टवेयर से क्या क्या क्वेश्चन बनता है, तो भाई सबसे पहले परिभाषा देख लो। Software is a collection of program, data and supporting material that works together to provide a sufficient function. यानी आपको ये याद रखना होगा दोस्तों यहाँ पे कि आ, सिंपल सा लॉजिक याद रखिएगा कि प्रोग्राम क्या होता है, specific set of instruction within a programming language. यानी कि सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन को, बहुत सारे इंस्ट्रक्शन को अगर हम जोड़ते हैं तो मेरा एक प्रोग्राम बनता है। बहुत सारे इंस्ट्रक्शन को जोड़ेंगे तो प्रोग्राम बनेगा, और बहुत सारे प्रोग्राम को जोड़ेंगे तो मेरा सॉफ्टवेयर बनता है। That is the moral of the story, ठीक है। तो बहुत सारे इंस्ट्रक्शन को जोड़ेंगे तो मेरा प्रोग्राम बनेगा, बहुत सारे बहुत सारे प्रोग्राम, बहस, बहुत सारे इंस्ट्रक्शन जोड़ेंगे तो प्रोग्राम बनेगा, और बहुत सारे प्रोग्राम को जोड़ेंगे तो मेरा सॉफ्टवेयर बन रहा होगा, ये याद रखिएगा, ठीक है। चलिए, तो guys software is a collection of a program, data and supporting material that works together to provide a specific function, ये याद रखिएगा।
आप इसको मैं आप, आपको याद करवा देता हूं। सॉफ्टवेयर है क्या? तो computer का लॉजिकल पार्ट सॉफ्टवेयर होता है। बनता किससे? तो बहुत सारे प्रोग्राम को जोड़ के एक सॉफ्टवेयर बनता है। तो ये मेरा सॉफ्टवेयर है, ये मेरा प्रोग्राम है। अब बात आता है सर सॉफ्टवेयर कितने प्रकार का होता है? तो मुख्यतः सॉफ्टवेयर दो ही प्रकार का होता है। मुख्यतः याद रखिएगा सॉफ्टवेयर दो ही प्रकार का होता है। एक मेरा सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है, एक मेरा सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है, एक मेरा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है। एक मेरा सिस्टम हो गया और एक मेरा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हो गया, ठीक है। एक मेरा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, एक मेरा system software. Application software, system software किसे कहते हैं? तो याद रखिएगा system software is a type of computer software that is designed to run on computer hardware and application. यानी कि computer को चलाने के लिए जो सॉफ्टवेयर बना है उसे हम लोग कहते हैं सिस्टम सॉफ्टवेयर। लिख लेना कहीं साइड में कि वो सॉफ्टवेयर जिसको हम लोग डायरेक्टली यूज नहीं करते, इनडायरेक्टली मुझे मदद करता है, उसे हम लोग कहते हैं सिस्टम सॉफ्टवेयर। वो computer जो वो computer जो computer वो सॉफ्टवेयर जो computer चलाने के लिए बना है उसे हम लोग कहेंगे सिस्टम सॉफ्टवेयर, ठीक है। चलिए अब इसका एग्जाम्पल क्या है दोस्तों, याद रखिएगा वन बाय वन सबके बारे में चर्चा कर रहे होंगे, ठीक है। ऑपरेटिंग सिस्टम सिस्टम सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल है, कंपाइलर है सिस्टम सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल है, इंटरप्रेटर है सिस्टम सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल है, असेंबलर है सिस्टम सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल है, डिवाइस ड्राइवर है सिस्टम सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल है, डिबगर है सिस्टम सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल है, फर्मवेयर है सिस्टम सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल है, लिंकर है, लोडर है, एक डिबगर भी छूट गया, डिबगर भी लिख देता हूं, तो डिबगर भी मेरा सिस्टम सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल है। थोड़ा सा इसके बारे में बताता हूं सर, ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है? तो ऑपरेटिंग सिस्टम याद रखिएगा, एक ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम, एक ये क्या करता है, act as a interface between user and hardware. दोस्तों ऑपरेटिंग सिस्टम आपका क्या करता है, सिंपल सा लॉजिक ये समझ, एक एग्जांपल देता हूं आपको याद हो जाएगा। आप इसको ऐसे समझिएगा कि अगर मुझे व्हाट्सएप चलाना है, मुझे व्हाट्सएप चलाना है तो व्हाट्सएप को चलाने के लिए रिक्वायरमेंट है भाई कि ये हमारा पाँच जी बी, ये मेरा सत्तर एम बी इंटरनल स्टोरेज लेगा, ये मेरा एक जी बी का रैम लेगा और कुछ हमारा सीपीयू स्टोरेज, कुछ सीपीयू का इस्तेमाल कर रहा होगा। तो ये इसका हार्डवेयर रिक्वायरमेंट है। तो बेसिकली ये, ये हम यूजर हैं, हम यूज कर रहे हैं, व्हाट्सएप को यूज कर रहे हैं और व्हाट्सएप, और यहाँ पे मेरा हार्डवेयर रखा है यानी कि सीपीयू यानी कि रैम, और यहाँ पे मेरा हार्ड डिस्क रखा हुआ है। तो ये बीच में ऑपरेटिंग सिस्टम आएगा और इसके सारे रिक्वायरमेंट को मीटअप करवा रहेगा। यानी कि ये क्या करता है, इंटरफेस का काम करता है यूजर और हार्डवेयर के बीच में। याद रखिएगा, कहीं साइड में लिख लेना ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है, तो इंटरफेस का काम करता है यूजर और हार्डवेयर के बीच में। अब इंटरफेस क्या होता है, तो मीडिएटर का काम होता है। आपके computer का जो मैनेजर है ना, वो ऑपरेटिंग सिस्टम है। मैनेजर का काम क्या हो गया, जैसे मेमोरी मैनेज करना, जैसे कि शेड्यूल मैनेज करना, जैसे कि टास्क मैनेज करना, ये सारा मैनेजमेंट का काम कौन करता है, तो मेरा ऑपरेटिंग सिस्टम ही करता है। कभी-कभी एग्जाम में पूछा जाएगा कि इनमें से क्या पार्ट नहीं रहेगा तो computer मेरा बूट नहीं करेगा, तो ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं रहेगा तो मेरा computer बूट नहीं करेगा। दोस्तों याद रखिए, ऑपरेटिंग सिस्टम बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया, मैं आपको और क्लियर आउट कर देता हूं।
ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है? सारे मैनेजमेंट का काम करता है, memory management, schedule management, task management का काम। और उसके बाद टाइप्स ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम से भी क्वेश्चन पूछा जाता है guys. Types of operating system से क्वेश्चन पूछा जाता है, एक लाइन में मैं सबको बता ही देता हूं। जैसे कि आपसे बहुत बार ये पूछा गया है कि टाइम शेयरिंग ऑपरेटिंग, आपने देखा होगा कि आपको टाइम शेयरिंग क्या होता है, ठीक है, टाइम शेयरिंग क्या होता है, या फिर आपको देख, आपने देखा होगा कि distributed operating system, distributed operating system, या फिर आपको batch processing operating system, batch processing operating system, या फिर आपने देखा होगा multitasking operating system, multitasking operating system, या आपने देखा होगा multi user operating system, multi user operating system, single tasking operating system, single tasking operating system, single user, ऐसे तरह तरह के चीजें आपको देखने को मिलता है। तो बेसिकली इसका कॉन्सेप्ट से आपका एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा कि टाइम शेयरिंग क्या होता है। तो एक ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम जो क्या करता है कि रिसोर्स को यूजर को डिस्ट्रीब्यूट करता है ऑन द टाइम बेसिस, यानी हर यूजर को, मान लीजिए कि आप ऐसे समझिए कि ये मान लीजिए रिसोर्स है यानी कि सीपीयू है, और ये मेरा प्रोसेस है, ये सारा प्रोसेस है, ये सारा प्रोसेस है, तो इस, इसको भी ये चाहिए, इसको भी ये चाहिए, इसको भी ये चाहिए। तो अगर टाइम शेयरिंग का कॉन्सेप्ट हम इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो क्या कर रहेगा, वो बोलेगा कि भाई ऐसा करो कि तुम पाँच मिनट के लिए इस्तेमाल करो, तुम पाँच मिनट के लिए इस्तेमाल करो, तुम, यानी जब तुमको एक समय हम रिसोर्स दे देंगे तो तुम पाँच मिनट के लिए इस्तेमाल करो, तुम्हारा काम होए चाहे नहीं होए तुम फिर हमको छोड़ देना। तो वो मेरा टाइम शेयरिंग हो, यानी कि एक ऐसा सिस्टम जिसमें रिसोर्स है वो अलॉट किया जाता है on the basis of time slot के आधार पर, वो मेरा टाइम शेयरिंग हो गया। जैसे इंटरनेट बैंकिंग वगैरह में इसके बारे में आपको देखने को मिलता होगा। आप साइट लॉगिन करते हैं, आप लॉगिन करते हैं, फिर वो ऑटो टर्मिनेट हो जाता है, ठीक है, अब वो ऑटो टर्मिनेट हो जाता है तो क्यों होता है भाई? क्योंकि आपको एक सर्टेन टाइम पीरियड दिया गया है, तो वो मेरा हो गया इस कैटेगरी के बारे में। अगला मैं अगर बात करता हूं दोस्तों कि आ, सर डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है। डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है? एक ऐसा सिस्टम जिसमें independent node, independent server collectively किसी ओ, ओ, किसी टास्क को अंजाम देता है, उसे हम लोग कहते हैं डिस्ट्रीब्यूटेड। यानी एक ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम जिसमें एक computer यहाँ पे है, एक computer यहाँ पे है, एक computer यहाँ पे है, और ये सारा computer एक साथ जुड़ता है तब किसी काम को अंजाम देता है। यानी कि इंडिपेंडेंट नोड है, कलेक्टिवली जुड़ के किसी काम को अंजाम दे रहा है, तो उसे हम लोग कहते हैं डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम। तो सबसे फास्टली रिसोर्स शेयरिंग कौन करता है? तो वो मेरा डिस्ट्रीब्यूटेड ही कर रहा होता है। अब डिस्ट्रीब्यूटेड का एग्जांपल कहाँ है? तो हम लोग फ्लिपकार्ट पे जाके ऑर्डर करते हो, तो फ्लिपकार्ट पे जब ऑर्डर करते हो, मान लो कि मैंने ये टी शर्ट ऑर्डर किया, तो टी शर्ट मान लो कि ये प्यूमा का टी शर्ट हो गया, तो प्यूमा का सर्वर डिस्टर्ब होगा, तो प्यूमा का सर्वर एक हो गया, एक प्यूमा का सर्वर हो गया, एक फ्लिपकार्ट का सर्वर हो गया, कुरियर मैं कर रहा हूँ तो कुरियर का सर्वर हो गया, मैंने अपने अकाउंट से पेमेंट किया तो पेमेंट का बैंक का सर्वर हो गया। तो ये चार पांच अलग अलग सर्वर है, अलग अलग इंडिपेंडेंट नोड है, और सब कलेक्ट होते किसी काम को अंजाम दे रहा है, that is called distributed system. समझ में आ गया?
बैच प्रोसेसिंग क्या होता है, कहीं साइड में लिख लेना कि सबसे शॉर्टेस्ट सिस्टम क्या, सबसे स्लोएस्ट सिस्टम क्या होता है, तो मेरा बैच प्रोसेसिंग होता है। यानी कि किसी भी काम को ग्रुप में एग्जीक्यूट करने का काम कौन करता है, तो मेरा बैच प्रोसेसिंग कर रहा होता है। तो batch processing which execute a job after making a group of job, यानी कि किसी भी काम को पहले बंच बना बना के एग्जीक्यूट करेगा, वो मेरा क्या होगा, वो मेरा बैच प्रोसेसिंग होगा, और ये सबसे स्लोवेस्ट सिस्टम हो रहा होता है। मल्टीटास्किंग क्या होता है, more than one task perform at a time is a known as a multitasking. हमारा एंड्रॉइड हो गया, हमारा विंडोज हो गया, ये सब हमारा क्या है, ये सब हमारा मल्टीटास्किंग की कैटेगरी में आता है। मल्टी यूजर क्या होता है, more than one user work at a time is known as a multi user. एक समय में एक से अधिक यूजर का काम कर रहा है वो मेरा मल्टी यूजर है। यूनिक्स आपका मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, यानी कि जो भी सर्वर बेस्ड होता है, यूनिक्स और लाइनक्स है, वो मेरा मल्टी यूजर होता है। सिंगल यूजर क्या होता है, तो हमारा मोबाइल जो है एंड्रॉइड है वो सिंगल यूजर है, जो एक समय में एक यूजर काम कर सकता है उसको हम लोग क्या कह सकते हैं, वो सिंगल यूजर कह सकते हैं। तो गाइज ये पूरा कॉन्सेप्ट याद रखिए। अच्छा एक बात बताता हूं मैं आपको, सच्चाई एक बात बता देता हूं कि बहुत सारी छोटी छोटी चीजें जो है ना, मैं मेरे दिमाग में है, लेकिन मैं बता, क्योंकि बहुत लंबा सेशन फिर हो जाएगा, कितना अंदर जा सकते हैं कोई अंत है क्या, मैं अगर रात भर भी पढ़ाऊंगा तो भाई कहां तक जाएगा। तो इसीलिए आ, अगला जो तीन कुछ अगर चीजें रह जाएगी ना, तो अगला तीन से चार दिन जो मैराथन चलने वाला उसमें मैं वो सब करवा दूंगा, ठीक है। तो वो एमसीक्यू वाला भी सेशन मत छोड़ना। आज पांच तारीख हो गया, पांच को मैं आपको पूरा चैप्टर रिवाइज करवा दूंगा, छह सात आठ नौ तक मैं आ जाऊंगा, ठीक है, नौ तक आ जाऊंगा। और आपको मतलब सब कुछ वहां पे जो भी एडिशनल चीजें हो गई, जैसे कुछ यूनिक्स का कमांड हो गया वो पूछना, या फिर कुछ भी एडिशनल चीजें होता है ना यार, मतलब किताब में भी साइड से लिखा होता है डू you know, लिखा होता है ना, पूरा चैप्टर कंप्लीट होता है फिर भी लिखा होता है डू you know, तो डू you know type का क्वेश्चन मैं बनाऊंगा और वो मैं आपको यहाँ पे करवा रहा हूँ। तो उसके लिए भी आपको दो बजे मेरा सेशन होता है, जो बच्चे नए हैं उनको मैं बता दूं, दो पीएम पे मेरा सेशन होता है, दो पीएम पे इसी चैनल पे। अच्छा कितने ऐसे बच्चे हैं जो आज पहली बार मुझे देख रहे हैं, कितने ऐसे बच्चे जो आज पहली बार मुझे देख रहे हैं, मुझे कमेंट करें सर आज मैं आपको पहली बार देख रहा हूं, ठीक है, क्योंकि एग्जाम नजदीक है तो शायद मैं यहां बहुत दिनों से पढ़ा रहा हूं, लेकिन कितने ऐसे बच्चे जो आज मुझे पहली बार देख रहे हैं। चलिए बहुत सारे बच्चे हैं जो पहली बार देख रहे हैं। चलिए तो मजा आ रहा है, सेशन अच्छा लग रहा है। चलिए सेशन अच्छा लग रहा है तो एक बार बता दीजिए। चलो वेरी गुड, अच्छा वेरी गुड, फर्स्ट टाइम बहुत सारे मिक्स, वेरी गुड, चलिए वेरी गुड, अच्छा लग रहा है ना, मजा आ रहा है ना, ठीक है। चलिए गाइस तो ये टाइप ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया। तो गाइस ये पूरा टाइप ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम याद रखिएगा, टाइम शेयरिंग, डिस्ट्रीब्यूट, हाँ एक रियल टाइम भी होता है। रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है, सबसे फास्टेस्ट हमारा रियल टाइम होता है, और इसी का एग्जांपल विंडो सी हमारा होता है, विंडो सी है वो इसी का एग्जांपल हमारा हो रहा होता है, ठीक है। तो गाइस थोड़ा सा यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, दो तीन चीजें आप समझ में आइएगा।
ठीक है, ये इंटरनेट ये यार चलेगा, अभी तो दो ही घंटा हुआ, एक एक डेढ़ घंटा और चलेगा, ठीक है, एक दो घंटा और चलेगा यार, तो अभी कह नहीं सकता कि, क्योंकि अभी सॉफ्टवेयर में अभी बचा हुआ, अब नेटवर्किंग सबसे इंपॉर्टेंट बचा हुआ है, नेटवर्किंग और ऑपरेट मतलब डेटाबेस बचा, नेटवर्किंग और बचा हुआ है मेरा क्या, एम एस ऑफिस बचा हुआ है, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट, थोड़ा सा पेशेंस रखो, ठीक है। चलिए तो गाइस कंपाइलर, इंटरप्रेटर, असेंबलर क्या है, ये तीनों को कहा जाता है ट्रांस, याद रखिएगा ये तीनों क्या है, ये तीनों ट्रांसलेटर है। ट्रांसलेटर का काम क्या होता है गाइस, याद रखिएगा, ट्रांसलेटर का काम क्या होता है, जो एक आ, मैं यहाँ पे इसको डायग्राम से बता देता हूँ थोड़ा, ठीक है, आ, थोड़ा सा डायग्राम से बता देता हूँ कि आपका कंपाइलर क्या है। आपका कंपाइलर के बारे में बात करता है, कंपाइलर हमारा हो गया, या फिर हम लोग बात करते हैं इंटरप्रेटर के बारे में बात करते हैं, इंटरप्रेटर के बारे में बात करते हैं, या फिर हम लोग असेंबलर के बारे में बात करते हैं, ये क्या होता है। तो गाइज ये तीनों एक तरह का ट्रांसलेटर है, ये तीनों क्या है, ये तीनों एक तरह का ट्रांसलेटर होता है, ठीक है। ट्रांसलेटर कहने आ, ट्रांसलेटर कहने का मतलब इसको लैंग्वेज प्रोसेसर भी कहते हैं, इसको लैंग्वेज प्रोसेसर भी कहते हैं, ये याद रखिएगा, इसको लैंग्वेज प्रोसेसर भी कहते हैं। और इस दोनों का काम क्या होता है, जैसे ये दोनों का काम है सोर्स कोड को ऑब्जेक्ट कोड में कन्वर्ट करना, सोर्स कोड को ऑब्जेक्ट कोड में कर, असेंबलर क्या करता है, ये असेंबली लैंग्वेज को, ये असेंबली लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट कर रहा होता है। सोर्स कोड क्या होता है, वो कोड जो हम लिखते हैं, पढ़ते हैं, यानी हमको जो अच्छा समझ, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे बच्चे से कह रहे हैं कि सर मैं आपके साथ हूं, बस बनाए रखिए, ठीक है। चलिए तो गाइस सोर्स को ऑब्जेक्ट कोड में कन्वर्ट करने का काम कौन करता है, सोर्स कोड क्या होता है, जैसे जैसे सी सी प्लस प्लस में लिखा जाता है, यानी कि वो कोड जो हम लिख सकते हैं, समझ सकते हैं, वो सोर्स कोड हो गया, और वो कोड जो computer समझ सकता है उसको ऑब्जेक्ट कोड कहते हैं। जैसे मशीन कोड को हम लोग ऑब्जेक्ट कोड कहते हैं, मशीन कोड को हम लोग ऑब्जेक्ट कोड कह रहे होते हैं, मशीन कोड को हम लोग ऑब्जेक्ट। तो सोर्स कोड क्या हो गया, जो हम लिखते हैं वो सोर्स कोड हो गया, जो computer समझता है वो ऑब्जेक्ट कोड है। तो सोर्स को ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कौन करता है, तो सोर्स को ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट करने का काम कौन करता है गाइस, तो वो हमारा कंपाइलर और इंटरप्रेटर करता है। अब आपके दिमाग सर दोनों जब एक ही काम कर रहा है तो दोनों में अंतर क्या हो गया, तो गाइज याद रखिएगा कंपाइलर जो है वो all program at a time compile करता है, all program at a time, all program at a time करता है करता है, ठीक है। और इंटरप्रेटर क्या करता है, ये मेरा लाइन बाय लाइन कर रहा होता है, ये मेरा लाइन बाय लाइन कर रहा होता है, ये दोनों में अंतर हो गया, ठीक है। यानी कि एरर ढूंढना, अगर कोई एरर आ जाए तो एरर ढूंढने का जो फास्टली होगा वो इंटरप्रेटर में होगा। क्यों? क्योंकि ये लाइन बाय लाइन कर रहा है, तो लाइन बाय लाइन करता है तो एरर ढूंढ इसमें ज़्यादा तेजी से किया जा सकता है। लेकिन ये क्या करता है, all program at a time he compile कर रहा होता है, ठीक है। ये हो गया। असेंबलर क्या हो गया, जो असेंबली लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। असेंबली लैंग्वेज किसे कहते हैं, जो मोनोमोनिक्स कोड में लिखा जाता है उसे हम लोग असेंबली लैंग्वेज कहते हैं, और मशीन लैंग्वेज जो वन जीरो में लिखा जाता है। बच्चों कहीं साइड में एक जरा सा लिख लेना कि जो हमारा आ, मतलब लो लेवल लैंग्वेज होता है वो दो होता है, हमारा असेंबली लैंग्वेज और मशीन लैंग्वेज है जिसको लो लेवल लैंग्वेज कहते हैं, और इसके अलावा जितना भी लैंग्वेज है सारा हाई लेवल लैंग्वेज कहते हैं। तो गाइज असेंबली लैंग्वेज जिसको मोनोमोनिक्स कोड मिले, यानी प्रोसेसर की जो कोडिंग हुई है ना वो इसी में हुई है, ठीक है। यानी अगर दो नंबर को जोड़ना है ना तो हम लोग कैसे लिखते हैं, कि हम लोग करेंगे सम ए एंड बी कर रहे होंगे, ठीक है, लोड ए कर रहे होंगे, लोड ए एंड बी, तो ऐसा कुछ कर रहे होते हैं इसमें। तो ये मेरा मोनोमोनिक्स कोड होता है। तो दिस इज द ट्रांसलेटर, ठीक है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं अगले पॉइंट में। आ, अगला पॉइंट क्या है दोस्तों वो देख पा रहे हैं। तो गाइज ये हमारा सारा हो गया। चलिए अब क्या है सर, डिवाइस ड्राइवर क्या है? तो डिवाइस ड्राइवर एक ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जो एक्सटर्नल हार्डवेयर के कोड को सिस्टम के अकॉर्डिंग ट्रांसलेट कर रहा होता है। प्रिंटर हमारे computer में लगाना है तो डिवाइस ड्राइवर लगाएंगे, यानी इसको आप ये भी कह सकते हैं कि एक्सटर्नल हार्डवेयर के लिए इंटरफेस का काम कर रहा होता है। अगला पॉइंट है फर्मवेयर क्या होता है सर। बेसिकली फर्मवेयर को ना हम लोग, एक सेकंड कहाँ गया, फर्मवेयर को हम लोग सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं भी कहेंगे तो चलेगा। फर्मवेयर क्या होता है, तो फर्मवेयर कहने का इसको स्टार कर देते हैं, ठीक है, ये नहीं भी आ सकता है। फर्मवेयर क्या होता है गाइस, तो ये याद रखिएगा कि firmware is the combination of hardware and software को हम लोग फर्मवेयर कहते हैं। हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के कॉम्बिनेशन को फर्मवेयर कहते हैं। जैसे कि बायोस हमारा फर्मवेयर होता है, बायोस हमारा क्या है, तो वो मेरा फर्मवेयर होता है। लिंकर क्या है और लोडर क्या है, थोड़ा सा इसको मैं बता देता हूँ, इससे क्वेश्चन बनेगा, ठीक है, एक सेकंड। तो गाइज लिंकर और लोडर क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ थोड़ा सा। लिंकर और लोडर, लिंकर क्या करता है गाइस, लिंकर क्या करता है वो याद रखिएगा, और लोडर क्या करता है। आ, लिंकर क्या करता है, link small program object, link small program object, small program object and create, and create e create exe file, ठीक है। और लोडर क्या करता है, ट्रांसफर, या फिर इसको हम कह सकते हैं load all program, all program, ठीक है, ऑल प्रोग्राम, या फिर हम इसको ट्रांसलेट लोड ऑल प्रोग्राम, या फिर इसको हम लोग कह सकते हैं transfer load all program from hard disk to RAM, from hard disk to RAM, hard disk to RAM में ट्रांसफर करने का काम कौन करता है, तो वो मेरा लोडर कर रहा है। थोड़ा सा इसके बारे में समझा देता हूँ क्या चीज़ें हैं, ठीक है। आ, सर लिंकर क्या है, तो गाइज थोड़ा सा आप इसको ऐसे समझिए कि जब भी आपने सॉफ्टवेयर देखा होगा, सॉफ्टवेयर जब भी इंस्टॉल कर रहे होंगे तो क्या होगा कि बहुत सारे ऐसे छोटे छोटे फाइल होता है। अभी मैंने बताया ना कि बहुत सारे प्रोग्राम को जोड़ के एक सॉफ्टवेयर बनता है, तो बहुत सारे ऐसे ऐसे प्रोग्राम होता है, बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम होता है, और फाइनली जब इंस्टॉल कर रहे होते हैं तो यहाँ पे एक ईएक्सी होता है, सेटअप फाइल होता है, हम यहाँ पे क्लिक करते हैं इंस्टॉल हो जाता है। तो ये सबको जोड़ के यहाँ तक लाने का काम कौन करता है, वो काम लिंकर करता है। अब जब यहाँ तक ये आ जाता है तो ये चूंकि हार्ड डिस्क में हो रहा है, तो हार्ड डिस्क से रैम में भेजने का काम कौन कर रहा होता है, तो वो मेरा लोडर कर रहा होता है। वो कौन कर रहा होता है, वो मेरा लोडर। तो लोडर का काम क्या है, लोड करना हार्ड डिस्क से रैम में, किसको, ऑल प्रोग्राम, या इसको ऑपरेटिंग सिस्टम भी कह देंगे तो कोई दिक्कत नहीं, ऑपरेटिंग सिस्टम को हार्ड डिस्क से रैम में ट्रांसफर करने का ये काम कर रहा होता है, पहला चीज। दूसरा चीज थोड़ा सा मैं बताता हूं कि computer जो स्टार्ट होता है दोस्तों, उसको हम लोग क्या कहते हैं, उसको हम लोग बूटिंग कहते हैं। computer स्टार्ट करने को हम लोग बूटिंग कहते हैं। बूटिंग दो प्रकार का होता है, एक कोल्ड बूट होता है और एक मेरा वार्म बूट होता है। और कोल्ड बूट को हम लोग स्टार्ट कहते हैं, कोल्ड बूट को हम लोग स्टार्ट कहते हैं, और वार्म बूट को हम लोग रीस्टार्ट कहते हैं, वार्म बूट को हम लोग रीस्टार्ट कहते हैं। और जब computer बूट हो रहा होता है क्या क्या काम कर रहा होता है, जब हम लोग computer का पावर बटन प्रेस कर रहे होते हैं तो सबसे पहले बायोस काम कर रहा होता है। बायोस यानी कि बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम।
ये चेक करता है कि भाई मेरा computer इनपुट ले पाएगा कि नहीं और रिजल्ट दे पाएगा कि नहीं, ये चेक मेरा बायोस करता है। बायोस कहाँ स्टोर रहता है, तो मेरा रोम में स्टोर होता है। अगर आपसे पूछा जाएगा कि computer का सेटअप प्रोग्राम, स्टार्टअप प्रोग्राम क्या है, तो बायोस ही मेरा computer का स्टार्टअप प्रोग्राम है। कहाँ स्टोर रहता है, तो रोम में स्टोर रहता है। तो सबसे पहले बायोस वर्क करता है और उसके बाद चला जाता है पोस्ट के पास। पोस्ट का मतलब क्या होता है, पावर ऑन सेल्फ टेस्ट होता है। ये सारा हार्डवेयर चेकिंग करने का काम करता है। हार्डवेयर चेकिंग करने का काम है। अगर मेरा computer ठीक है भाई, इनपुट ले सकता है और आउटपुट दे सकता है, अगर ये ओके है तो भाई रैम सही से लगा है कि नहीं, कीबोर्ड सही से लगा है कि नहीं, ये सबको चेक करने का काम कौन करेगा, तो वो पोस्ट करेगा, पावर ऑन सेल्फ टेस्ट करेगा। ये दोनों हो गया और उसके बाद चला जाएगा लोडर के पास। उसके बाद चला जाएगा लोडर के पास। लोडर क्या करता है, लोडर एक बायोस हो गया, पोस्ट हो गया, लोडर। लोडर अभी मैंने बताया सारा हार्डवेयर ओके अगर हो गया तो हार्ड डिस्क जो हार्ड हार्ड डिस्क जो रखा हुआ है, हार्ड डिस्क में जो ऑपरेटिंग सिस्टम रखा हुआ है वो वहां से उठ के रैम में चला जाएगा, वो काम करेगा लोडर। और उसके बाद जब रैम के पास चला गया तो बगल में सीपीयू है और सीपीयू के पास चीज़ें चल जाती है और यहाँ से computer मेरा स्टार्ट हो जाता है। तो इससे हम लोग सीक्वेंस ऑफ बूटिंग भी कहते हैं। तो कभी कभी सीक्वेंस भी पूछा जाएगा, कभी कभी बायोस क्या होता है, पोस्ट क्या होता है, लोडर क्या होता है, ये भी आपको पूछा जाता है। ठीक है, thank you, thank you, happy teachers day, आपको भी बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो ये वाला पार्ट समझ में आ गया सबको। तो बायोस हो गया, पोस्ट हो गया, लोडर हो गया, CPU configuration, that is the right. चलिए अब मैं आता हूं अगले पॉइंट में। अगला पॉइंट क्या है दोस्त दोस्तों, अगर मैं बात करता हूं तो ये हो गया सिस्टम सॉफ्टवेयर। दूसरा पॉइंट समझ में आ गया, क्लियर है सारे बच्चे? थक गए आप लोग? थके तो नहीं? चक दे चक दे इंडिया, क्लियर है? थके तो नहीं? अभी तो है दम है अभी। आप लोग आराम से टेबल पे बैठिए और काम अपना करते रहिए, थकिएगा मत नहीं सर, ठीक है, ठीक है, थकिएगा मत, ठीक है। चलिए, हाय जोश, हाय मैंने एक था ना, हाउस द जोश, हाउस द जोश, हाई ही होना चाहिए, हाउस द जोश हाई होना चाहिए। और ये भाई हाउस द जोश ऐसा स्लोगन बन गया कि हर मैच में, ठीक है, हर मैच में भाई काम होने लगा उससे। हाउस द जोश ऑलवेज हाई सर। मेरा जोश यार आप लोग से आता है सर, जितना क्वेश्चन बता रहे हैं सब मॉक में आता है। धन्यवाद अमरेश आनंद जी। आ, बिल्कुल यार, मैं मुझे मालूम है कि किस तरह का क्वेश्चन आ रहा होगा एग्जाम वगैरह में, ठीक है, ठीक है। बल्कि जब तक हमें मंजिल मिलेगा नहीं तब तक हम लोग रुकेंगे नहीं यार। जब मैं इतना करने मुझे क्या पड़े था, मुझे क्या पड़ा था बताओ पहले।
मुझे कुछ पढ़ा था, मैं ऑलरेडी पिछले छः महीने यूट्यूब में ऑलरेडी कंटेंट दे चुका हूँ। अगर मेरा प्रीवियस वीडियो भी आप देख लेते हैं ना तो एग्जाम क्रैक होता, लेकिन नहीं, मुझे मालूम है कि बहुत सारे बच्चे हैं जो लास्ट में देख रहे हो, मतलब मैं क्या बोलूँ यार, मैं बहुत ईमानदारी से काम करता हूँ, मैं बहुत ईमानदारी से काम करता हूँ। मैं ऑलरेडी पूरी वीडियो बना चुका हूँ, पूरी वीडियो बना चुका हूँ, चैनल पे पड़ा भी होगा, आप जाके देख सकते। लेकिन मेरे के दिमाग में आया कि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं, मुझे पता है कि भाई जब तक प्री का एग्जाम है तब तक कुछ देखेंगे नहीं, कुछ पढ़ेंगे नहीं, तो प्री के बाद एक ऐसी क्लास होनी चाहिए जहां पे सब कुछ एक साथ हम रिवाइज कर सकें। तो इसीलिए मैंने ये क्लास को डिजाइन किया। ये नहीं भी करता तो मुझे कुछ पाप नहीं लगता। मैंने अपने पेड वाले सारे बच्चे को क्लियर कर दिया, पूरा चैप्टर क्लियर है, अच्छा अच्छा काम वहां पे हो भी रहा है, ठीक है। चलिए दोस्तों, अगर मैं बात करता हूं यहाँ पे तो गाइज मुझे ना ईमानदारी के लिए रिवॉर्ड मिलना चाहिए, ठीक है, ईमानदारी के लिए रिवॉर्ड मिलना चाहिए, ठीक है। अच्छा, आप नहीं थके, फोन थक गया, थकिएगा मत। चलिए चलिए अब बात करते हैं। मुझे मालूम है ना लास्ट टाइम में बहुत सारे बच्चे पढ़ रहे होते हैं, बहुत सारे बच्चे लास्ट टाइम पे पढ़ रहे होते हैं यार। चलिए वेरी गुड। चलिए अगला बात करते हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। दोस्तों एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर किसे कहते हैं? चलते हैं बैक टू, थकना नहीं यार, थकना नहीं है। चलिए अगला पॉइंट है एप्लीकेशन। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर किसे कहते हैं? यानी वो सॉफ्टवेयर जो हमारे पर्पस के लिए बनाया गया उसे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कहते हैं। सिंपल सा बात है, वो सॉफ्टवेयर जो हमारे यूज के लिए बनाया गया वो हम एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कहते हैं। हमारे मोबाइल में हमेशा कहते हैं कि भाई ऐप लगा हुआ है, ऐप का मतलब ही होता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। ऐप का मतलब ही क्या है, हमारा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है। तो गाइस सिंपल सा बात है, जो यूजर एंड यूजर के लिए बनाया गया है वो मेरा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। अब यहां से क्वेश्चन क्या बनता है वो दिमाग में रखना। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर तो हजारों लाखों है, तो किस सॉफ्टवेयर का क्या यूज है वो दिमाग में। सर वीडियो एडिटिंग के लिए क्या है गाइस, तो आपको ये पता होना चाहिए वीडियो एडिटिंग के लिए कौन सा सॉफ्टवेयर बनता है। फोटो एडिटिंग के लिए क्या है, फोटोशॉप हमारा है, ठीक है। कॉरल ड्रॉ का क्या है, तो ग्राफिक्स डिजाइनिंग के लिए कॉरल ड्रॉ का है। टैली क्या है, तो अकाउंटिंग के लिए। एमएस वर्ड किसके लिए है, तो भाई वर्ड प्रोसेसिंग के लिए है। एक्सेल किसके लिए, तो स्प्रेडशीट के लिए। तो ये सब किसका क्या क्या यूज है ये आपको दिमाग में रखना, एग्जाम में ये पूछा जाता है गाइस, ये एग्जाम में पूछा जाता है, थोड़ा सा दिमाग में इसको रखिएगा, ठीक है। तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हो गया यहाँ पे। आ, ये एप्लीकेशन, हाँ एक पॉइंट यहाँ पे मैं और बता देता हूँ कि दुनिया में जितना भी सॉफ्टवेयर है ना, दुनिया में जितना भी सॉफ्टवेयर है उसको लाइसेंस के आधार पे भी कैटेगराइज किया गया है। जैसे कि मैं यहाँ पे लिख देता हूँ स्टार देके, जैसे हम लोग बात करते हैं ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर, जैसे हम लोग बात करते हैं ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर, हम लोग बात करते हैं public domain software, public domain software. दोस्तों हम लोग बात करते हैं क्या, तो प्रोप्राइटर सॉफ्टवेयर, हम लोग बात करते हैं प्रोप्राइटर सॉफ्टवेयर, हम लोग बात करते हैं प्रोप्राइटर सॉफ्टवेयर हो गया, ओपन सोर्स हो गया, पब्लिक डोमेन हो गया, प्रोप्राइटर हो गया, ठीक है, ओपन सोर्स हो गया, पब्लिक डोमेन हो गया, प्रोप्राइटर हो गया। हम लोग बात करते हैं साथ फ्रीवेयर सॉफ्टवेयर के बारे में, फ्रीवेयर सॉफ्टवेयर के बारे में हम लोग बात करते हैं शेयरवेयर सॉफ्टवेयर के बारे में, हम लोग बात करते हैं शेयरवेयर सॉफ्टवेयर के बारे में। तो गाइज ये पूरा याद रखिएगा, मैं थोड़ा सा आपको यहाँ बताता हूँ ये क्या है। ओपन सोर्स किसे कहते हैं? वो सॉफ्टवेयर जो हमें फ्री में मिलता है और इसको हम लोग मॉडिफाई कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं, फ्री में मिलता है, मॉडिफाई कर सकते हैं, ओपन सोर्स है। पब्लिक डोमेन किसे कहते हैं? जिसका कोई कॉपीराइट नहीं होता, जिसका कोई ऑनरशिप नहीं होता, उसको हम लोग पब्लिक डोमेन कहते हैं। प्रोप्राइटर किसे कहते हैं? जो पेड सॉफ्टवेयर होता है और इसको भी हम लोग मॉडिफाई कर सकते हैं, इसको हम लोग क्या कहते हैं? इसको हम लोग प्रोप्राइटर कहते हैं। फ्रीवेयर क्या है कि फ्री में मिलेगा लेकिन मॉडिफाई नहीं कर पाएंगे, फ्री में मिलेगा लेकिन मॉडिफाई नहीं कर पाएंगे, वो मेरा फ्रीवेयर हो गया। शेयरवेयर किसे कहते हैं? वो सॉफ्टवेयर जो हमको ट्रायल वर्जन में मिलता है। आपने देखा होगा बहुत सारा सॉफ्टवेयर आपको मिलता है कि दो महीने का ट्रायल वर्जन, सात महीने, सात दिन का ट्रायल वर्जन, ऐसा बहुत सारा मिलता है, उसे हम लोग कहते हैं शेयरवेयर। तो याद रखिएगा, ये पूछा जाता है, आपने मॉक वगैरह में देखा भी होगा। ओपन सोर्स क्या है? जो फ्री है, मॉडिफाई कर सकते हैं, सोर्स कोड दे दिया था, आप मॉडिफाई कर सकते हैं, वो मेरा ओपन सोर्स हो गया। पब्लिक डोमेन क्या हो गया? तो पब्लिक डोमेन है जो आपके, जिसका कोई कॉपीराइट नहीं होता, ऑनरशिप नहीं होता। प्रोप्राइटर सॉफ्टवेयर किसे कहते हैं? जो जो हमारा पेड सॉफ्टवेयर होता है उसे हम प्रोप्राइटर सॉफ्टवेयर कहते हैं। फ्रीवेयर सॉफ्टवेयर किसे कहते हैं गाइस? तो जो हमारा फ्री भी है और मॉडिफाई नहीं कर सकता। शेयरवेयर क्या होता है? शेयरवेयर वो होता है जो हम लोग को ट्रायल वर्जन में मिल जाता है, उसको हम लोग शेयरवेयर कहते हैं। तो ये याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। हाँ, प्रोप्राइटर कहने का मतलब है जो पेड है और मॉडिफाई, यानी कि जो फ्री में नहीं मिलता है उसको प्रोप्राइटर या क्लोज सोर्स सॉफ्टवेयर कहते हैं, ठीक है। चलिए अब दूसरा पॉइंट है यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। तो बच्चों याद रखिए, यूटिलिटी बेसिकली क्या होता है कि part of the system software, ये कोई तीसरा कैटेगरी नहीं है, ये सब पार्ट है। ये क्या है बेसिकली याद रखिएगा कि पार्ट ऑफ सिस्टम सॉफ्टवेयर, ये सिस्टम सॉफ्टवेयर का ही पार्ट है, पार्ट ऑफ सिस्टम सॉफ्टवेयर हमारा ये होता है, ठीक है। अब ये सिस्टम सॉफ्टवेयर का पार्ट है गाइस, ठीक है। क्या काम करता है? तो भाई computer का परफॉर्मेंस इनहेंस करने के लिए यूटिलिटी सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल किया जाता है। तो याद रखिएगा, computer का परफॉर्मेंस इनहेंस करने के लिए हम लोग यूटिलिटी सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल कर रहे होते हैं, ठीक है। परफॉर्मेंस इनहेंस कैसे करता है? यानी कि सिंपल सा बात है कि जो स्लो चल रहा है वो बढ़ जाएगा, बहुत सारी चीजें यहाँ पर। तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं एंटीवायरस। एंटीवायरस क्या है? तो एंटीवायरस क्या करता है? हमारे computer को जो अन जो मैलिशियस प्रोग्राम है उसको स्कैन करके दूर करता है कौन? तो एंटीवायरस। डिस्क डिफ्रैगमेंटेशन क्या करता है? तो डिस्क डिफ्रैगमेंटेशन हमारे computer में फ्री स्पेस को बढ़ाता है, ये हमारे computer में फ्री स्पेस को बढ़ाता है, यानी कि डिस्क को ऑप्टिमाइज कर रहा होता है, ठीक है। डिस्क क्लीनअप क्या करता है? तो टेम्परेरी फाइल को रिमूव कर रहा होता है, ठीक है, टेम्परेरी फाइल को रिमूव कर रहा होता है। स्क्रीन सेवर क्या है? स्क्रीन सेवर मेरा बैटरी का बैटरी का जो इन लाइफ है उसको बढ़ा देता है। बैकअप एंड रीस्टोर क्या करता है? सिंपल सा बात है, अगर किसी फाइल का कॉपी बना के हम रखते हैं तो उसको हम लोग कहते हैं बैकअप एंड करना, और फिर उसको रीयूज करना, that means उसको रीस्टोर करना। फाइल कंप्रेशन क्या होता है? फाइल का साइज को रिड्यूस करते हैं, फाइल का साइज को अगर हम लोग रिड्यूस कर रहे हैं, फाइल का साइज है उसको रिड्यूस कर रहे हैं, तो वो मेरा फाइल कंप्रेशन हो गया। पासवर्ड मैनेजर होता है, अगर पासवर्ड हैंडल कर रहे हैं, फाइल मैनेजर हमारा होता है, ठीक है, फाइल मैनेजर हो गया। आपके मोबाइल में डेटा सेविंग मोड होता है, आपके मोबाइल में आपने देखा होगा डेटा सेविंग मोड होता है, पावर बूस्टर मोड, ये तरह तरह का मोड आपके computer में देखने को मिलता है, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं गाइस, तो वो मेरा होता है यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। तो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर का जो एग्जाम्पल है वो एग्जाम में पूछा जाएगा कि कौन सा सॉफ्टवेयर है जो फ्री स्पेस बढ़ाएगा, कौन सा सॉफ्टवेयर है जो फाइल मेलिशियस प्रोग्राम को स्कैन करके दूर करेगा, कौन सा फाइल है जो फा, फाइल का साइज को रिड्यूस कर रहा होगा। तो ये सब आपके एग्जाम में पूछा जाता है, आ, ये दिमाग में रखिएगा। और इसके नाम से ज़्यादा आपको यूज पूछा जाएगा। आप मोबाइल में देखते हैं data saving mode, power saving mode, बहुत सारा मोड दिया रहता है। तो ये सब क्या है, ये यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है, यानी वो टूल्स जो हमारे computer का परफॉर्मेंस बढ़ा रहा है, that is a utility software, ठीक है। चलिए, हैप्पी टीचर्स डे। अगला बात करते हैं other category of software already बता चुके हैं, अभी हम बता। तो गाइज यहाँ पे दो तीन चीज मैं आपको रिवाइज करवा दूं, जो दो तीन चीजें मिस हो गई है, जैसे कि रेगुलर में नहीं हो पाता है, मैं बता रहा हूँ कि एमसीक्यूज में करवा दूंगा उसको। जैसे टेस्टिंग क्या होता है ये भी पूछा जाता है, टेस्टिंग क्या होता है, बगिंग क्या होता है, डिबगिंग क्या होता है, लैचेस क्या होता है। तो ये छोटी छोटी चीजें हैं जो हम रेगुलर क्लास में करवा पाते हैं। कितना भी करवाऊंगा ना, कुछ ना कुछ तो मिसिंग हो ही जाएगा ना यार, थोड़ा सा आप समझो इस बात को, मतलब छोटा छोटा पॉइंट है जो शायद मिस हो रहा है, लेकिन फ्लो में मैंने आपको पूरा सब कुछ डिक्लेयर कर दिया है, ठीक है। बिल्कुल बग क्या होता है, डिबग क्या होता है, ये सब भी आपको एग्जाम में पूछा जाएगा, दिमाग में रखिएगा, ठीक है। लेकिन इस वीडियो से आपको एक समअप पूरा मिल जाएगा कि भाई एग्जाम में क्या क्या आता है। चलिए अगला बात करते हैं डेटाबेस से। दोस्तों डेटाबेस से क्वेश्चन जिस जिससे से पूछा जाता है उसी पे मैं चर्चा कर रहा हूं। तो डेटाबेस क्या है दोस्तों, डेटाबेस याद रखिएगा, कलेक्शन ऑफ इंटररिलेटेड डेटा को हम लोग डेटाबेस कहते हैं, कलेक्शन ऑफ इंटररिलेटेड डेटा को हम लोग डेटाबेस कहते हैं। और डेटाबेस को हैंडल करने के लिए जो सॉफ्टवेयर बना उसको हम लोग डीबीएमएस कहते हैं, डीबीएमएस, डीबीएमएस और आरडीबीएमएस, ठीक है, डीबीएमएस और आरडीबीएमएस। दोस्तों डीबीएमएस क्या है, सॉफ्टवेयर पैकेज जो डेटाबेस को हैंडल कर रहा होता है तो उसको डीबीएमएस कहते हैं, और उसका एक्सटेंडेड पार्ट हमारा आरडीबीएमएस। आरडीबीएमएस की खासियत क्या है, तो वो डे, डेटा के बीच में रिलेशन बना सकता है, डेटा के बीच में रिलेशन बना सकता है और डेटा को टेबुलर फॉर्म में स्टोर कर रहा होता है। तो ये सारी चीजें हो गई। एग्जाम्पल क्या है दोस्तों, आपने नाम सुना होगा एम एस एक्सेस के बारे में, आपने नाम सुना होगा ओरेकल के बारे में, आपने नाम सुना होगा माई एसक्यूएल के बारे में, आपने नाम सुना होगा एसक्यूएल सर्वर के बारे में। तो ये सब हमारा क्या है, एसक्यूएल सर्वर के बारे में, ये सब मेरा आ गया आरडीबीएमएस का, ये सब एग्जाम्पल है। तो ये चीज याद रखिएगा, एग्जाम में एक पूछा जाता है, ठीक है। चलिए अभी जो सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा जा रहा है डीबीएमएस से, पूरा डीबीएमएस बहुत बड़ा चैप्टर है, तो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको यहाँ बता देता हूँ। जैसे ईआर मॉडल से क्वेश्चन पूछा गया, और ईआर मॉडल से आप उठा के देख लेना मॉडल पेपर में या प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में, आपसे ये पूछा गया कौन सा सिंबल किसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो थोड़ा सा इसके बारे में बताता हूँ कि जो आरडीबीएमएस होता है उसमें क्या होता है, डेटा को टेबुलर फॉर्म में स्टोर किया जाता है। डेटा को किसमें स्टोर किया जाता है, टेबुलर फॉर्म में स्टोर किया जाता है। अब उस टेबल, अगर एक कोई सॉफ्टवेयर हम बना रहे हैं उसमें हजारों सॉफ्टवेयर है, हजारों टेबल है, और हजार टेबल है तो किसी एक आदमी का काम तो नहीं हो सकता, वहां पे ग्रुप ऑफ पर्सन काम कर रहा होगा। तो जितना भी डेटाबेस यूज हो रहा है, जितना भी टेबल का इस्तेमाल होता है, सबको एक डायग्रामेटिकली डिजाइन किया जाता है। जैसे सिंपल सा उसी तरह है कि जब कोई मकान बनाया जाता है उसका एक आर्किटेक्चर बनाया जाता है ना, उसी तरह का कोई भी डेटाबेस अगर डिजाइन किया जाता है तो उसका एक आर्किटेक्चर बनाया जाता है और उस आर्किटेक्चर को यूज करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, तो ई आर मॉडल का इस्तेमाल कर रहे होते हैं। तो ई आर मॉडल है कोई एक तरह का मतलब डायग्रामेटिकल अप्रोच ही है, तो उसके लिए किस किस सिंबल का इस्तेमाल किया जाता है ये एग्जाम में पूछा जाता है। तो गाइज याद रखिएगा, यहाँ पे एंटिटी को रिप्रेजेंट करने के लिए यहाँ पे रेक्टेंगल का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। Entity that means table, table को रिप्रेजेंट करने के लिए यहाँ पे इसका इस्तेमाल किया जाता है और वीक एंटिटी को हम लोग डबल रेक्टेंगल से इस्तेमाल कर रहे होते हैं। एट्रीब्यूट को इक्लिप्स से रिप्रेजेंट करते हैं, रिलेशनशिप को डायग्रा डायमंड से रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं और उसके बाद हमारा जो हमारा मल्टी वैल्यू एट्रीब्यूट है उसको डबल से यूज कर रहे होते हैं, ड्राइव्ड एट्रीब्यूट है उसको डॉटेड इक्लिप्स से रिप्रेजेंट। तो ये पूछा गया है, आप प्रीवियस ईयर में उठा के देखना, ये सब क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तो ई आर मॉडल में कौन सा सिंबल किसके लिए बना है ये एग्जाम के लिए आपका इंपॉर्टेंट बनता है, थोड़ा सा इसको देख लीजिएगा, एग्जाम में ये बन रहा है, ठीक है। चलिए, तो ये समझ में आ गया, क्लियर है। तो ये याद रखना है कि भाई कौन सा है, तो रेक्टेंगल है जो एंटिटी को रिप्रेजेंट करता है, इक्लिप्स है जो एट्रीब्यूट को रिप्रेजेंट करता है, डायमंड है जो रिलेशनशिप को रिप्रेजेंट करता है और एरो है जो लिंक को रिप्रेजेंट करता है। तो ये पूरा दिमाग में रखिएगा पहले, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं टाइप्स ऑफ कीज में। दोस्तों थोड़ा सा यहाँ पे याद रखिएगा, टाइप्स ऑफ कीज कहने का मतलब क्या है कि डेटाबेस में जितना भी डेटा होता है ना वो टेबुलर फॉर्म में स्टोर होता है, इस तरह टेबुलर फॉर्म में। टेबल कहने का मतलब हो गया रो एंड कॉलम हो गया। तो रो एंड कॉलम में क्या होता है गाइस, आपका मान लीजिए कि कोई स्टूडेंट नाम का टेबल है, तो स्टूडेंट यहाँ पे क्या हो गया, स्टूडेंट यहाँ पे एंटिटी हो गया, ठीक है। स्टूडेंट का क्या प्रॉपर्टी होता है, तो स्टूडेंट का प्रॉपर्टी जैसे आईडी हो गया, स्टूडेंट नेम हो गया, स्टूडेंट एड्रेस हो गया, ये इसका प्रॉपर्टी होता है, ठीक है, एड्रेस। तो इस प्रॉपर्टी को कहा जाता है क्या, इसे हम लोग कहते हैं एट्रीब्यूट कहते हैं। और एट्रीब्यूट को जो है वो हम लोग कॉलम से रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं, एट्रीब्यूट को हम लोग कॉलम से रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं और इसको हम लोग फील्ड भी कहते हैं, इसको हम लोग फील्ड भी कहते हैं। और इसमें कुछ डेटा फिल हो रहा होगा तो ये ये आपका क्या है जो हॉरिजॉन्टल पार्ट है, ठीक है, ये वर्टिकल पार्ट तो कॉलम हो गया, लेकिन हॉरिजॉन्टल पार्ट क्या हो गया, तो हॉरिजॉन्टल पार्ट को हम लोग रो कहते हैं, ये रो हो गया, इसको हम लोग रिकॉर्ड भी कहते हैं और इसको हम लोग टपल भी कहते हैं, ये याद रखिएगा, इसको हम लोग टपल भी कहते हैं, रो रिकॉर्ड और टपल कहते हैं। तो गाइज यहाँ पे दो तीन चीज आपको समझ में आना चाहिए। हाँ बिल्कुल यार, क्यों नहीं काम आएगा, हाँ पूछा जाता है, मैंने सिंबल बता दिया, एक बार सारा सिंबल देख लेना, एग्जाम में पूछा जाता है। अब गाइज यहाँ पे थोड़ा सा याद रखिएगा कि अब जितना ये एट्रीब्यूट है ना, हर एट्रीब्यूट की अपनी अलग अलग खासियत है, तो उस आधार पे ये कीज बांटा गया। सबसे पहले बात करते हैं प्राइमरी की के बारे में। अब यहाँ पे कुछ कुछ क्लू देता हूँ, आप इसको समझ जाइएगा। प्राइमरी की किसे कहते हैं, तो इनमें से वो एट्रीब्यूट जो यूनिक होगा, जो यूनिक होगा और नॉट नल होगा, उसे हम लोग कहेंगे प्राइमरी की। यानी कहीं लिखना चाह रहे हो तो लिख लो, it is an attribute which uniquely identify each record is known as a primary key. एक ऐसा एट्रीब्यूट जो यूनिकली आइडेंटिफाई करेगा किसी रिकॉर्ड को, उसे हम लोग प्राइमरी की कहते हैं। जैसे रोल नंबर हमारा प्राइमरी की हो गया।
सुपर की क्या होता है? ग्रुप ऑफ एट्रीब्यूट, ठीक है। ज्यादा डायरेक्ट मुद्दे की बात करते हैं, ज्यादा भाषण नहीं देना है। ग्रुप ऑफ एट्रीब्यूट के बारे में अगर मैं बात करता हूं यहाँ पे, ग्रुप ऑफ एट्रीब्यूट, देखो याद रखना, अगर लिखा रहे एग्जाम में कि unique is an attribute which uniquely identify each record is known as a primary key, ठीक है। लेकिन अगर ऐसा लिखा रहे कि ग्रुप ऑफ एट्रीब्यूट या set of attribute which uniquely identify each record, तो आंसर आप लोग करना सुपर की पे टिक करना। यानी group of attribute which uniquely identify लिखा रहे तो सुपर की पे, सिर्फ यूनिकली आइडेंटिफाई लिखा रहे तो प्राइमरी की पे। कैंडिडेट की क्या होता है? तो minimal set of attribute which uniquely identifies record is known as a candidate key. Minimal set of attribute which uniquely identifies record is known as a candidate key. Sir foreign key क्या होता है? तो गाइज याद रखिएगा, फॉरेन की बेसिकली क्या होता है, शुड बी द, ठीक है, फॉरेन की क्या होता है बेसिकली याद रखिएगा, should be the primary key of another table, should be primary key of another table, should be primary key of another table, primary key of another table, ठीक है, primary key of another table होता है, किसी और टेबल का ये प्राइमरी की होता है, ठीक है। यानी कि किसी भी, अगर मान लो ए नाम का टेबल है तो ए नाम का टेबल का फॉरेन की कौन होगा, तो वो बी टेबल का जो प्राइमरी की होगा वो ए के लिए फॉरेन की बनता है, ठीक है। इसका इस्तेमाल किया जाता है रिलेशनशिप स्टैब्लिश करने के लिए। तो लिख लेना कहीं साइड में कि फॉरेन की क्या है, तो it should be the primary key of another table, किसी और टेबल का प्राइमरी की होता है। क्या इस्तेमाल किया जाता है, तो दो टेबल के बीच में रिलेशनशिप बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो किसका, तो फॉरेन की का। सेकेंडरी की क्या होता है गाइस, तो प्राइमरी, अगर मान लो ये प्राइमरी की हो गया तो इसके अलावा रेस्ट जितना हो गया वो मेरा सेकेंडरी की हो गया। तो ज्यादा आपको जो पूछा जाता है प्राइमरी सुपर की और कैंडिडेट की और आपका फॉरेन की, यही ज्यादा पूछा जाता है। सर ऑल्डेस्ट डेटाबेस का नाम होता है हमारा file management system, file system हम लोग ऑल्डेस्ट डेटाबेस को हम लोग कहते हैं फाइल सिस्टम, ठीक है। चलिए टाइप्स ऑफ डेटाबेस मॉडल से भी क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है। सर जो ये अपने रिकॉर्ड से एफ आई आर बता रहे हैं, ठीक है सर, ओल्डेस्ट डेटाबेस बता तो दिया कल्पना, ठीक है। चलिए ओल्डेस्ट डेटाबेस, डेटाबेस मॉडल में क्या क्या आता है गाइस, अगर वो मैं देख पा रहा हूं तो याद रखिएगा डेटाबेस मॉडल में क्या क्या आता है। तो हमारा रिलेशनल मॉडल आता है, ये पूछा जाता है, रिलेशनल मॉडल आता है, रिलेशनल मॉडल आ गया हमारा, रिलेशनल मॉडल हमारा आ गया, ये इस कैटेगरी में आ गया। रिलेशनल मॉडल क्या होता है, जो डेटा को टेबुलर फॉर्म में स्टोर करता है उसको रिलेशनल मॉडल कहते हैं। एक आपका हिरारिकल मॉडल होता है, हिरारिकल मॉडल होता है। हिरारिकल मॉडल किसे कहते हैं, जो डेटा को हिरारिकल में यानी कि पेरेंट और चाइल्ड ट्री शेप में स्टोर करता है, ठीक है। जो बड़ा बड़ा ऑर्गेनाइजेशन बैंक वगैरह जो इसी पे काम कर रहा होता है, तो ये मेरा हो गया। तो आ, ठीक है। तो ये मेरा क्या हो गया, ये मेरा हो गया आपका हिरार्किकल मॉडल। उसके बाद हमारा होता है नेटवर्क मॉडल गाइस। उसके बाद हमारा क्या होता है, तो गाइस याद रखिए उसके बाद हमारा होता है नेटवर्क मॉडल। नेटवर्क मॉडल क्या हो गया, एक ऐसा डेटाबेस मॉडल जो क्लाइंट और सर्वर के फॉर्म में, जो क्लाइंट और सर्वर के फॉर्म में हमारा क्या करता है, डेटा स्टोर कर सकता है, उसको नेटवर्क मॉडल कहते हैं, जो क्लाइंट और सर्वर के फॉर्म में। अगला हमारा होता है object oriented model, O object object oriented model, object oriented model हम लोग कहते हैं, ठीक है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मॉडल हम लोग कह रहे होते हैं, ठीक है। ये क्या होता है, जो डेटा को ऑब्जेक्ट और क्लास के फॉर्म में स्टोर कर रहा होता है, ऑब्जेक्ट एंड क्लास के फॉर्म में स्टोर कर रहा होता है, उसे ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मॉडल कहते हैं। अभी के समय में हम लोग कहते हैं कि डेटाबेस हम डेटाबेस में हम लोग क्या कर सकते हैं भाई, वीडियो को स्टोर कर सकते हैं, ऑडियो स्टोर कर सकते हैं, ये इसके कारण हो सकता है। रिलेशनल मॉडल जो टेबुलर फॉर्म में डेटा स्टोर करता है, हिरार्किकल मॉडल जो आपको हिरार्किकल में डेटा स्टोर कर रहा होता है, आपका नेटवर्क मॉडल जो क्लाइंट सर्वर में स्टोर कर रहा होता है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड जो आपका ऑब्जेक्ट एंड क्लास के फॉर्म में डेटा को स्टोर कर रहा होता है। अच्छा, एक क्वेश्चन यहाँ पे बड़ा फेमस होता है गाइज, आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि मेमोरी हिरार्की का क्वेश्चन आपको बहुत बार देखने को मिलता होगा टेस्ट में, जब आप पढ़ाई कर रहे होंगे, जब आप पढ़ाई कर रहे होंगे तो आपको इस तरह का क्वेश्चन देखने को मिल रहा होगा कि गाइज आपके पास कैरेक्टर दिया हुआ है, ठीक है, इसको आ, उसके बाद फील्ड दिया हुआ है, आ, फील्ड के बाद हमारा आ, रिकॉर्ड दिया हुआ है, रिकॉर्ड के बाद हमारा टेबल दिया हुआ है, ठीक है, टेबल के बाद हमारा फाइल दिया हुआ है और फाइल के बाद हमारा डेटाबेस दिया हुआ है। तो इस तरह करके आपको एक अरेंज करने वाला क्वेश्चन आता होगा, तो ये इसका सही क्रम होता है, ठीक है। इसके पहले बिट भी दिया रह सकता है और कैरेक्टर के जगह पे हम लोग को बाइट भी दिया रह सकता है। तो कुछ भी होगा इस ऑर्डर को याद रखिएगा, ये ऑर्डर वाला भी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। चलिए, तो समझ में आ गया, I hope ये क्लियर हो गया कि इस तरह की आ, तो गाइज ये याद रखिएगा, ये मेमोरी हिरार्की वाला क्वेश्चन भी आपको बहुत बार टेस्ट में देखने को मिलता होगा, ठीक है। चलिए अब आते हैं दूसरे पॉइंट पे। दूसरा, अब ये हो गया डेटाबेस भी आपका खत्म हो गया, ठीक है, डेटाबेस खत्म हो गया। अब बात करते हैं नेटवर्क के बारे में। तो गाइज नेटवर्क बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, यहाँ से अब बस लास्ट ही कर रहे हैं, यानी कि मुश्किल से एक घंटा के अंदर सारा मैं अब खत्म कर दूंगा, ठीक है, क्योंकि अब सिर्फ चीज़ें मेरे को एक्सप्लेन करना, ज़्यादा मेरे को लिखने की आवश्यकता अब नहीं पड़ेगी और विद इन वन आवर मैं सबको खत्म कर रहा हूँ। तो थोड़ा सा पेशेंस थोड़ा देर और बना के रखिएगा, थोड़ी सी बस पेशेंस बना के रखिए। अब हम लोग मंजिल की ओर बढ़ ही गए, लगभग लगभग चीज़ आपके तक जा चुका है, ठीक है। अच्छा एक बात बताओ, आप कौन, अब जो भी बच्चे यहाँ पे रेगुलर क्लास कर रहे हैं, अब आपको लग रहा है कि नहीं सर ऐसा क्वेश्चन आता था एग्जाम में, कोरिलेट कर पा रहे हो कि यस सर ये क्लास जो मिला, ठीक है, आप ये कोरिलेट कर पा रहे हो कि यस सर ये जो क्लास मिला ये अब मेरे एग्जाम के लिए मतलब सफिशिएंट है, ठीक है। यानी कि जो पढ़ रहे हो, अब मैंने और बीच बीच में क्वेश्चन भी बताते जा रहा हूँ कि ऐसा मतलब एग्जाम में क्वेश्चन आ रहा है, ऐसा एग्जाम है, तो मैच कर रहा है ना, मैं बोल रहा हूँ मॉक दे रहे हो, मैं बोल रहा हूँ मॉक दे रहे हो, अगर ऐसा मैच कर रहा है, ठीक है, बिल्कुल। तो गाइस बात करते हैं अब नेटवर्क के बारे में। तो नेटवर्क सिंपल सा बात याद रखिएगा, नेटवर्क क्या है, दो या दो से अधिक computer का आपस में जोड़ देते हैं तो वो मेरा क्या होता है, उसे हम लोग नेटवर्क कहते हैं। थोड़ा जल्दी जल्दी मैं बढ़ रहा हूँ, दो या दो से अधिक computer का आपस में अगर जोड़ देंगे तो वो मेरा क्या हो जाएगा, तो वो मेरा नेटवर्क होगा। नेटवर्क बेसिकली क्या है तो आपको याद रखिएगा, जैसे लैन होता है लोकल एरिया नेटवर्क, ठीक है, लोकल एरिया नेटवर्क है, सबसे शॉर्टेस्ट है, सबसे फास्टेस्ट होगा, और इसकी खासियत ये हम लोग पेरिफेरल शेयरिंग कर सकते हैं। पेरिफेरल शेयरिंग है वो हम लोग लैन में कर सकते हैं। एक बिल्डिंग का नेटवर्क उसको लैन कहते हैं। उसका वैन होता है वाइड एरिया नेटवर्क होता है, हमारा इंटरनेट जो है वो मेरा इसी का एग्जांपल है, ठीक है। हमारा डब्ल्यू एल एन होता है वायरलेस लोकल एरिया नेटवर्क होता है, बेसिकली हमारा वाईफाई जो है वो इसी का एग्जाम्पल है। हमारा पैन होता है पर्सनल एरिया नेटवर्क होता है, बेसिकली हमारा ब्लूटूथ हो गया, हमारा यूएसबी हो गया, वो इसी का एग्जांपल होता है। हमारा वीपीएन होता है वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क होता है, अगर हमारा प्राइवेट नेटवर्क को है तो ये मेरा यही हो पाता है, प्राइवेट नेटवर्क मेरा यही हो पाता है। तो लैन है, वैन है, डब्ल्यू एल एन है, पैन है, वीपीएन हो गया। एक हमारा मैन होता है मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, किसी शहर का नेटवर्क उसको मैन कहते हैं, ये मेरा हो गया, आ, ठीक है, ठीक है। तो गाइज ये मेरा हो गया, ये दिस इज अबाउट द, ये मेरा हो गया नेटवर्क के टाइप के बारे में। अब बात करते हैं कम्युनिकेशन। तो गाइज हम लोग नेटवर्क क्यों डेवलप किए, नेटवर्क हम लोग इसलिए डेवलप किए ताकि किसी को कम्युनिकेट कर सके। कम्युनिकेशन करने के लिए हम लोगों ने नेटवर्क को डेवलप किया था। और नेटवर्क जैसे मैंने बताया कि दो computer से भी हो सकता है, दो करोड़ computer से भी हो सकता है। तो ये इस हिसाब से कैटेगराइज किया गया LAN, WAN, W L N, PAN, V P N, MAN. और ये computer का जो टाइप है इससे यूज पूछा जाता है कि कौन सा नेटवर्क है सबसे बड़ा है, इंटरनेट किसका एग्जाम्पल होता है, या भाई बिल्डिंग का नेटवर्क कौन सा होता है, ब्लूटूथ किसका एग्जाम्पल होता है, यूएसबी किसका एग्जाम, ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ रहे होते हैं। तो गाइज ये याद रखिएगा, ठीक है। बात करते हैं कम्युनिकेशन मीडियम के बारे में। दोस्तों हम लोग नेटवर्क इसलिए बना पाए ताकि हम लोग कम्युनिकेट कर सके। कम्युनिकेशन करने के लिए मीडियम चाहिए। मीडियम दो प्रकार का हो सकता है, या तो मेरे पास वायर मीडियम हो सकता है, या तो मेरे पास वायरलेस मीडियम हो सकता है। या तो वायर मीडियम हो सकता है या तो वायरलेस मीडियम हो सकता है। वायर मीडियम को हम लोग क्या कहते हैं, गाइडेड मीडियम कहते हैं, और वायरलेस मीडियम को हम लोग क्या कहते हैं, अनगाइडेड मीडियम कहते हैं। इसको हम लोग क्या कहते हैं, अनगाइडेड मीडियम भी कहते हैं। तो ये मेरा गाइडेड हो गया और ये मेरा अनगाइडेड हो गया, ये याद रखिएगा। इसको हम लोग बाउंडेड भी कहते हैं। इसको हम लोग क्या कहते हैं गाइस, इसको हम लोग बाउंडेड भी कहते हैं और इसको हम लोग अनबाउंडेड भी कहते हैं। इसको हम लोग अनबाउंडेड भी कहते हैं, ठीक है। तो हमारा वायरलेस में क्या आता है, जैसे रेडियो वेव हो गया, रेडियो वेव हो गया, ठीक है, ये मेरा अनगाइडेड जो वाईफाई वगैरह में आप लोग देखते हैं वो हमारा ये हो गया। आपने इंफ्रारेड देखा होगा, टीवी रिमोट में जो इस्तेमाल होता है इंफ्रारेड, तो ये मेरा हो गया। आपने माइक्रोवेव देखा होगा, वो यहाँ पे आ गया, माइक्रोवेव हो टीवी एंटीना में इस्तेमाल होता है। आपने सैटेलाइट सिग्नल देखा होगा, सैटेलाइट सिग्नल देखा होगा, वो इस कैटेगरी में आता है। This is the about the wireless, तो ये हमारा वायरलेस की कैटेगरी में आ गया। तो right answer will be the what, तो ठीक है, करवा दूंगा यार, सब कुछ करवा दूंगा, परेशान क्यों हो रहे हो, सब मैं करवा दूंगा, परेशान ना हो, सब कुछ मैं आपको यहाँ पे करवा दूंगा, ठीक है। चलिए क्लियर है? तो ये हमारा हो गया इसके बारे में। अब थोड़ा सा आगे बात करते हैं कम्युनिकेशन मीडियम, जैसे मैंने बोला कि दो तरह का गाइडेड और, तो गाइडेड में मेरा क्या आता है गाइस, तो आप देख सकते हैं गाइडेड में हमारा क्या आ रहा है। तो गाइस गाइडेड में हमारा आता है बेसिकली हमारा ट्विस्टेड पेयर आ गया, कोएक्सियल केबल आ गया, ऑप्टिकल फाइबर, ये मेरा गाइडेड में आता है, ठीक है। ट्विस्टेड पेयर क्या होता है, जो बेसिकली हमारा लैन में इस्तेमाल किया तो वो ट्विस्टेड पेयर हो गया। कोएक्सियल केबल क्या होता है, जो बेसिकली हम लोग इस्तेमाल करते हैं कहाँ पे, याद रखिएगा इसके बारे में। ये हमारा टीवी एंटीना में जो है, जो आपके घर में जो केबल टीवी जो सेटअप बॉक्स में इस्तेमाल कर रहे हैं, यही वाला केबल का इस्तेमाल कर रहे हैं, या फिर आपके पास आ, जो ब्रॉडबैंड कनेक्शन आ रहा है वो भी आपका इसी से इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है, ठीक है। आ, अगला है ऑप्टिकल फाइबर होता है, तो सबसे फास्टेस्ट जो है, सबसे फास्टेस्ट जो है वो मेरा ऑप्टिकल फाइबर हो गया, ठीक है। इसका माइक्रोवेव टीवी एंटीना में और रेडियो वेव आपको पता है कहाँ इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है। आपका जो वाईफाई वगैरह इसका इस्तेमाल कर रहे हैं। इंफ्रारेड है जो आपका टीवी एंटीना में इस्तेमाल कर रहा है, और जब आपका सबसे फास्टेस्ट है, सबसे लॉन्गेस्ट है, वो हमारा सैटेलाइट है। दोस्तों किसका कहाँ इस्तेमाल होता है ये याद रखिएगा। सबसे पहले जैसे ये हमारा है ना, ये आपका देखिए, ये आपका है ये वाला, उसको क्या कह रहे हैं, ये आपका हमारा कोएक्सियल केबल है, ये आपका कोएक्सियल केबल हो गया, ठीक है। ये आपका कोएक्सियल केबल हो गया, ठीक है। ये आपका ऑप्टिकल फाइबर हो गया, सबसे फास्टेस्ट है। ये आपका ऑप्टिकल फाइबर है, सबसे फास्टेस्ट हो गया, सबसे फास्टेस्ट पूछा जाता है तो यही आपका आंसर होगा, ठीक है। और तीसरा मैंने बोला ट्विस्टेड पेयर, जो बेसिकली कहाँ इस्तेमाल होता है, तो टेलीफोन में इस्तेमाल होता है, लैन में। ट्विस्टेड पेयर दो प्रकार का होता है, एक हमारा एसटीपी होता है और एक मेरा यूटीपी होता है। एसटीपी सील्ड ट्विस्टेड पेयर और यूटीपी अनसील्ड ट्विस्टेड पेयर, एक टेलीफोन में इस्तेमाल होता है और लैन में, तो लैन में इसका इस्तेमाल किया जाता है, याद रखिएगा। तो ये मीडियम है जिससे हम कम्युनिकेशन कर पाते हैं। ये वायर हो गया और ये मेरा वायरलेस हो गया। तो किसका कहाँ इस्तेमाल होता है, किसका क्या रेंज होता है, कौन सा फास्ट होता है, कौन सा स्लो होता है, ये सब एग्जाम में पूछा जाएगा, तो इसको थोड़ा सा दिमाग में रख लीजिएगा, ठीक है। चलिए ये हो गया। अब तीसरा पॉइंट बात करते हैं कम्युनिकेशन मोड के बारे में। इसके इसमें बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है। तो बेसिकली कम्युनिकेशन मोड तीन प्रकार का होता है। एक हमारा क्या होता है गाइस, तो कम्युनिकेशन मोड तीन प्रकार, एक हमारा सिंप्लेक्स होता है, एक मेरा फुल डुप्लेक्स होता है, एक मेरा हाफ डुप्लेक्स होता है। तो गाइस याद रखिएगा सिंप्लेक्स किसे कहते हैं, अगर वन वे कम्युनिकेशन हो रहा है, अगर वन वे कम्युनिकेशन हो रहा है उसको सिंप्लेक्स कहते हैं। जैसे कि अगर हम टीवी देख रहे हैं वन वे कम्युनिकेशन है, हम लोग रेडियो देख रहे हैं, ये मेरा वन वे कम्युनिकेशन है, हम लोग कीबोर्ड माउस वगैरह का इस्तेमाल कर रहे हैं, ये वन वे कम्युनिकेशन है, तो वो मेरा हो गया क्या, सिंप्लेक्स है। हाँ, फुल डुप्लेक्स क्या हो गया कि दोनों साइड से पैरेलल होगा साइमल्टेनियसली, ठीक है, साइमल्टेनियसली बोथ साइड अगर ट्रांसफर हो रहा है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसे हम लोग फुल डुप्लेक्स कहते हैं, ठीक है। साइमल्टेनियसली दोनों साइड से हो रहा है, एक साथ दोनों में हो रहा है, तो ये आपको देखने को क्या मिलेगा, ये मैं आपको फुल डुप्लेक्स देखो। फुल डुप्लेक्स को कभी कभी डुप्लेक्स भी कहा जाता है, जो आपको मॉक वगैरह में देखने को मिल रहा होगा। तो फुल डुप्लेक्स का एग्जाम्पल क्या है, तो टेलीफोन से अगर हम बात कर रहे हैं, पैरेलली दोनों साइड से बात हो रहा है, टेलीफोन पे हो गया, हम लोग वीडियो कॉल पे बात कर रहे होते हैं, तो ये मेरा फुल दोनों साइड से पैरेलली हो रहा है तो फुल डुप्लेक्स हो गया। हाफ डुप्लेक्स क्या होता है, दोनों साइड से होगा लेकिन एक समय में एक ही होगा, दोनों साइड से होगा लेकिन वन एट ए टाइम होगा, वन एट अ टाइम होगा, तो वो मेरा क्या हो रहा होगा गाइस, तो वो मेरा सिंप्लेक्स हाफ डुप्लेक्स रहा होगा। तो वन एट ए टाइम हो गया, वो मेरा हाफ डुप्लेक्स हो गया, और दोनों साइड से पैरेलल वो मेरा फुल डुप्लेक्स हो गया। तो बच्चों ये याद रखिएगा कौन किस कैटेगरी में आता है। हाफ डुप्लेक्स का एग्जाम्पल आपका क्या है, वॉकी टॉकी आपका हाफ डुप्लेक्स का एग्जाम्पल हो गया। ये बहुत बार पूछा गया, हर बार इससे देखने को क्वेश्चन में। तो तीनों का अंतर याद रखिएगा, हाफ डुप्लेक्स, फुल डुप्लेक्स और सिंप्लेक्स में। फुल डुप्लेक्स को हम लोग डुप्लेक्स भी कहते हैं, तो ये पूरा दिमाग में रखिएगा, एग्जाम में ये इंपॉर्टेंट बनता है। चलिए अब बात करते हैं गाइज, अगला है नेटवर्किंग मॉडल के बारे में। नेटवर्किंग मॉडल याद रखिएगा, बेसिकली दो तरह का मॉडल का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। एक हम लोग ओएसआई मॉडल का, इससे क्वेश्चन बहुत फंस रहा है आपका, तो एक बार पूरा देख लीजिएगा। अब दो तरह का मॉडल इस्तेमाल करते हैं, एक ओएसआई मॉडल का इस्तेमाल करते हैं और एक हम लोग टीसीपी आईपी का इस्तेमाल करते हैं। तो ओएसआई में टोटल कितने लेयर होते हैं गाइस, तो ओएसआई में टोटल सात लेयर होते हैं। ये आपका पहला लेयर, ये आपका दूसरा लेयर, ये आपका तीसरा लेयर, ये आपका चौथा, ये आपका पांचवा, ये आपका छठा और ये आपका सातवां, ठीक है। अब क्या है कि सबके लेयर की कुछ कुछ खासियतें होती है, उसके बारे में चर्चा कर रहे होंगे। तो गाइज याद रखिएगा कि नेटवर्क हम लोग क्या कहते हैं ना कि हार्डवेयर सॉफ्टवेयर का कॉम्बिनेशन होता है, हार्डवेयर सॉफ्टवेयर का कॉम्बिनेशन होता है। तो नीचे का तीन लेयर में क्या काम करता है, नीचे का तीन लेयर में हार्डवेयर काम करता है, ऊपर का तीन लेयर में हमारा सॉफ्टवेयर काम कर रहा होता है। और ट्रांसपोर्ट लेयर को हार्ट ऑफ द ओएसआई कहते हैं, इसमें मेरा हार्डवेयर भी होता है, इसमें हमारा सॉफ्टवेयर भी होता है, ठीक है। अब थोड़ा सा सबके बारे में समझ रहे हो, ठीक है। आ, एक सेकेंड। तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं फिजिक्स, ये क्या है ना, थोड़ा सा इसके बारे में ये समझो कि अगर मान लो कि यहाँ कोई सेंडर है और यहाँ कोई रिसीवर है, अगर यहाँ पे कोई सेंडर है और यहाँ पे कोई रिसीवर है, तो यहां से कोई मैसेज भेज रहा है, इसको कोई रिसीव कर रहा है, तो ये सात गेट से गुजर के ही मैसेज जाएगा, यानी कि सेंडर के साइड भी सातों गेट काम करेगा और रिसीवर के साइड भी सातों गेट काम कर रहा होगा। तो ये एक वे है मैसेज को डिलीवर करने का, इसीलिए इसको हम लोग नेटवर्किंग मॉडल कहते हैं। तो ओएसआई मॉडल में कितना हो गया गाइस, तो गाइज याद रखिएगा ये ओएसआई मॉडल के बारे में क्या कहते हैं यहाँ पे, तो this is the seven layer, one by one सबके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं फिजिकल लेयर के बारे में। तो फिजिकल लेयर के बारे में क्या कहेंगे, तो गाइज एक सेकंड मैं इसको कलर चेंज कर देता हूँ। हाँ, फिजिकल लेयर के बारे में याद रखिएगा कि पहला लेयर हमारा फिजिकल लेयर है। इसमें क्या होता है, तो जितने भी फिजिकल एस्पेक्ट्स की बातें होगी वो मेरा फिजिकल लेयर में होगा, और इसमें जो मैसेज बनेगा वो बिट फॉर्म में बनता है। ये मैसेज किस फॉर्म में बनता है दोस्तों, यहाँ यानी मैसेज बनने का काम है। अगर हम किसी को मैसेज भेज रहे हैं तो सबसे पहले क्या होगा कि भाई मेरे पास लैपटॉप आएगा, हम वहाँ पे वायर कनेक्ट कर रहे होंगे, मेरे लैपटॉप का वोल्टेज कैसा रहेगा, तो ये वोल्टेज डिटर्मिनेशन कैसा होगा, ये केबल कौन सा इस्तेमाल कर रहे होंगे, सिग्नल कैसा रहेगा, ये सब ध्यान है, ये मेरा फिजिकल लेयर रहता है। और यहाँ पे मैसेज का कौन सा फॉर्म बनता है, यहाँ मैसेज का बिट फॉर्म बनता है, ठीक है। और यहाँ पे आगे बढ़ गया, उसका डेटा लिंक लेयर पास गया। डेटा लिंक लेयर क्या करता है, तो ये मैसेज का फ्रेम बनाता है, साथ ही साथ ये क्या करता है, ये ट्रैफिक कंट्रोल का भी काम करता है।
ये एरर फ्री मैसेज भेजने के लिए जिम्मेदार होता है और ये हमारा फ्लो कंट्रोल भी करवा रहा होता है। कौन? तो मेरा डेटा लिंक लेयर। तो डेटा लिंक लेयर की जिम्मेदारी है कि एरर फ्री मैसेज है वो आगे हम डिलीवर करवा पाए, वो डेटा लिंक। और ये मैसेज का कौन सा फॉर्म यूज करता है? तो फ्रेम है वो यूज कर रहा होता है। इसके बाद चला है नेटवर्क लेयर के पास। नेटवर्क लेयर मैसेज का क्या यूज करता है? तो पैकेट का फॉर्म इस्तेमाल कर रहा होता है। साथ ही साथ ये राउटिंग का भी काम कर रहा होता है, रास्ता बताने का काम यही कर रहा होता है। और ये एक एड्रेस देता है जिसको हम लोग आईपी एड्रेस कहते हैं, वो भी मेरा यही कर रहा होता है, ठीक है। अगला है ट्रांसपोर्ट लेयर। ट्रांसपोर्ट लेयर क्या करता है? तो मैसेज का सेगमेंट फॉर्म यूज कर रहा होता है, मैसेज को सेगमेंटेशन कर रहा होता है और इसका काम एंड टू एंड कनेक्शन होता है, यानी एक जगह होस्ट से दूसरे होस्ट में कनेक्शन करने के लिए क्या करते हैं, तो उसे हम लोग ट्रांसपोर्ट लेयर का इस्तेमाल कर रहे हैं। सेशन लेयर के पास जाता है। सेशन लेयर का काम है कनेक्शन स्टैब्लिश करना। सेशन लेयर का काम क्या है दोस्तों? कनेक्शन स्टैब्लिश करना। यानी याद रखिएगा अभी तक जो चीजें हमारी चल रही थी वो एक एंड पे ही चल रहा था। अभी तक जो चीजें हमारी चल रही थी वो क्या चल रहा था? एक ही एंड पे चल रहा था, यानी एक साइड ही चल रहा था। अब है कि दूसरे एंड, यानी कि एक छोर से दूसरे छोर में मैसेज भेजने का काम कौन किया? वो ट्रांसपोर्ट लेयर किया। अब मैसेज तो भेज तो दिया, लेकिन अगर कनेक्शन ही स्टैब्लिश नहीं होगा तो मैसेज कैसे जाएगा? तो बेसिकली ये कनेक्शन स्टैब्लिश करने का काम कौन करता है? तो वो मेरा सेशन लेयर करता है। कनेक्शन स्टैब्लिश करने का काम कौन करता है? तो वो मेरा सेशन लेयर कर रहा होता है, ठीक है। आप सिंपल सा नोटिस करना कि अगर आपका इंटरनेट कनेक्शन स्लो आता है तो मैसेज आता है कि आ, सेशन टाइम आउट, यानी कि आप अभी अपनी क्लास से, मान लो मेरी पेड क्लास में हो या यूट्यूब पे हो, तो आपका computer से मेरा यूट्यूब का जो सर्वर है वो कनेक्शन एस्टैब्लिश हुआ है। तो ये कनेक्शन एस्टैब्लिश करने का काम कौन किया? तो ये मेरा सेशन लेयर किया। That is the reason, ठीक है। अब यहां से मामला चला गया प्रेजेंटेशन लेयर में। तो प्रेजेंटेशन लेयर क्या करता है? कनेक्शन एस्टैब्लिश हो गया, अब मैसेज को सिक्योरिटी के लिए इनक्रिप्ट और डिक्रिप्ट किया जाता है। तो ये इनक्रिप्शन और डिक्रिप्शन का काम कौन कर रहा है? ये मैसेज को इनक्रिप्ट एंड डिक्रिप्ट करने का काम कौन कर रहा है गाइस? मैसेज को इनक्रिप्ट डिक्रिप्ट करने का काम कौन कर रहा है? तो वो मेरा प्रेजेंटेशन लेयर कर रहा है। दैट्स इधर ही है, ठीक है। अगला मेरा एप्लीकेशन लेयर आ गया। एप्लीकेशन लेयर क्या करता है गाइस? तो फाइनली जो आपको दिख रहा है, ब्लू कलर का व्हाट्सअप दिख रहा है, ग्रीन कलर का, सॉरी ब्लू कलर का फेसबुक दिख रहा है, ग्रीन कलर का व्हाट्सअप दिख रहा है, ये आपका एप्लीकेशन लेयर है। यानी कि जो आपको दिखता है वो आपका क्या है? वो आपका एप्लीकेशन लेयर है, ठीक है, ठीक है। दिस इज अबाउट द हमारा एप्लीकेशन लेयर हमारा हो गया, ठीक है। तो दिस इज द सातों लेयर का काम देख लीजिएगा, सारा सातों लेयर का काम है, ये पूछा जाता है किसका क्या काम होता है, सेगमेंटेशन का काम किसमें होता है, राउटिंग का काम किसमें होता है, एड्रेसिंग का किसमें काम होता है, ये सारा आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, ये दिमाग में रखिएगा, ठीक है। चलिए अब मैं बात करता हूँ नेटवर्किंग डिवाइस के बारे में। तो गाइज आपको थोड़ा सा मैं बता दूं कि किस आ, ये पूछा जाता है कि किस लेयर पे कौन सा डिवाइस काम करता है। तो गाइज फिजिकल लेयर पे बेसिकली आप आपका क्या काम करता है? तो फिजिकल लेयर पे आपका काम करता है, आ, फिजिकल लेयर पे आपका जो काम करता है वो काम करता है आपका आ, रिपीटर जो है वो आपका फिजिकल लेयर पे काम करता है, ठीक है। आपका हब जो है ये फिजिकल लेयर पे काम करता है। आपका स्विच जो है, सॉरी रिपीटर हब हो गया और वी सेट हो गया, ये आपका फिजिकल लेयर पे काम करता है। रिपीटर हब और वी सेट है वो आपका फिजिकल लेयर पे काम करेगा। साथ ही साथ आपको ये भी ध्यान रखना है, रिपीटर हो गया, हब हो गया, वी सेट हो गया और आपका मॉडेम हो गया, ये आपका फिजिकल लेयर पे काम करता है। और डेटा लिंक लेयर पे आपका क्या काम करता है गाइस, तो डेटा लिंक लेयर पे आपका स्विच काम करता है, स्विच काम करता है गाइस। और साथ ही साथ डेटा लिंक लेयर पे हमारा ब्रिज भी है, वो भी मेरा डेटा लिंक लेयर पे काम करता है। नेटवर्क लेयर पे मेरा क्या काम करता है, नेटवर्क लेयर पे मेरा राउटर काम करता है, लिख देता हूँ यहाँ पे, नेटवर्क लेयर पे मेरा राउटर काम कर रहा होता है। और ट्रांसपोर्ट लेयर पे मेरा गेटवे काम कर रहा होता है। ट्रांसपोर्ट लेयर पे क्या काम कर रहा होता है, तो मेरा गेटवे काम कर रहा होता है। तो गाइज याद रखिएगा, तो कौन सा लेयर, कौन सा डिवाइस किस लेयर पे काम करता है, पूरा दिमाग में रखिए, एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो फिजिकल लेयर पे क्या काम करता है, repeater, hub, V set, modem. Data link layer पे आपका स्विच और ब्रिज काम कर रहा होता है, राउटर हमारा ट्रांसपोर्ट लेयर पे काम कर रहा होता है। ये पूरा याद रखिएगा, एग्जाम के लिए ये आपका इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए, तो ये समझ में आ गया सबको, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। अब बात करते हैं सारे डिवाइस। सबसे पहले बात करते हैं एनआईसी के बारे में। नेटवर्क इंटरफेस कार्ड होता है, इसको इथरनेट कार्ड भी कहते हैं। तो अगर पूछा जाए कि नेटवर्क से कनेक्ट करने के लिए किस डिवाइस का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो एनआईसी कार्ड का इस्तेमाल कर रहे हैं। इसको हम लोग इथरनेट कार्ड भी कहते हैं, इसको हम लोग इथरनेट कार्ड भी कहते हैं और इसको हम लोग लैन कार्ड भी कहते हैं, ये याद रखिएगा। इसको हम लोग लैन कार्ड भी कहते हैं, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट पे अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों, अगले पॉइंट सर एक्सेस पॉइंट क्या होता है, जिसको वायरलेस वाईफाई भी कहते हैं। तो अगर वायरलेस वाईफाई अगर यूज करना है तो किसका इस्तेमाल करेंगे, तो एक्सेस पॉइंट डिवाइस का इस्तेमाल कर रहे होंगे अगर वायरलेस वाईफाई का इस्तेमाल कर रहे हैं। वैसे याद रखिएगा वाईफाई का स्टैंडर्ड भी कभी कभी पूछा जाता है। वाईफाई का स्टैंडर्ड होता है I triple E, I triple E eight zero two point three, eight zero point three है, ये आई ट्रिपल ई का स्टैंडर्ड हो रहा होता है, ठीक है। अगला हमारा ब्रिज हो रहा होता है गाइस, याद रखिएगा ब्रिज क्या होता है। ब्रिज एक ऐसा नेटवर्किंग डिवाइस है जिसका काम क्या होता है, आ, ये किसी एक लैन के, किसी एक लैन का मल्टीपल सेगमेंट है, एक लैन का मल्टीपल सेगमेंट है, ठीक है। एक लैन के मल्टीपल सेगमेंट को जोड़ने का काम कौन करता है, तो ये मेरा ब्रिज का, एक लैन के मल्टीपल सेगमेंट को, यानी मेरा ऑफिस है, ये पूरा बिल्डिंग है मेरा ऑफिस है, और मेरा एक फ्लोर, दो फ्लोर, तीन फ्लोर, अलग अलग फ्लोर में मेरा ऑफिस है, तो सबको जोड़ने का काम कौन करेगा, तो ये ब्रिज काम करता है। ब्रिज किस पे काम कर रहा है, तो ब्रिज आपका डेटा लिंक लेयर पे काम करता है। ये बार बार पूछा जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। तो ये हमारा हो गया इसके बारे में। अब मैं बात करता हूं अगले पॉइंट पे, सर रिपीटर क्या होता है, सिग्नल को रीबूस्ट करना है, सिग्नल को रीबूस्ट करना है, ठीक है, सिग्नल को रीसेंड करना है, सिग्नल को रीसेंड करना है, ठीक है, नेटवर्क का लेंथ बढ़ाना है, नेटवर्क का लेंथ एक्सटेंड करना है, नेटवर्क लेंथ जो है वो एक्सटेंड करना है, तो हमारा क्या हो गया, वो मेरा ये नेटवर्क लेंथ एक्सटेंड करना है, वो मेरा इसमें हो गया, ठीक है।
तो रिबूस्ट, रिसेंड और नेटवर्क लेंथ एक्सटेंड के लिए रिपीटर, रिपीटर वही है जो आपका बूस्टर का काम होता है। तो नेटवर्क का लेंथ बढ़ाना है तो रिपीटर का इस्तेमाल होगा। रिपीटर कहाँ पे काम कर रहा है तो आपका नेटवर्क लेयर पे काम करता है, ठीक है। अगला बात करते हैं मॉडेम के बारे में। मॉडेम क्या करता है गाइस? तो मॉडेम एक ऐसा डिवाइस है जो सिग्नल कन्वर्जन का काम करता है। मॉडेम का फुल फॉर्म क्या होता है? तो मॉड्यूलेशन डीमॉड्यूलेशन इसका फुल फॉर्म होता है। मॉड्यूलेशन एंड डीमॉड्यूलेशन इसका फुल फॉर्म हो रहा होता है, ठीक है। मॉड्यूलेशन और डीमॉड्यूलेशन है वो इसका फुल फॉर्म हो रहा होता है। और मॉड्यूलेशन का मतलब होता है डिजिटल से एनालॉग और डीमॉड्यूलेशन का मतलब होता है एनालॉग से डिजिटल, ठीक है। ये मेरा हो गया इसके पार्ट में, ठीक है, मॉडेम का पार्ट हो गया। स्विच एक डिवाइस है, स्विच के बारे में याद रखिएगा। स्विच एक ऐसा डिवाइस है जिसका काम क्या होता है, तो बेसिकली एक लैन के एक लैन के वेरियस कंपोनेंट को, एक लैन के वेरियस कंपोनेंट को अगर जोड़ना है, एक लैन के वेरियस कंपोनेंट को अगर जोड़ना है, लैन वेरियस कंपोनेंट कनेक्ट करने के लिए, लैन के वेरियस कंपोनेंट को कनेक्ट करने के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं क्या, तो लैन का। यानी आप इसको ऐसे समझिएगा कि मेरे ऑफिस में क्या है, मेरे ऑफिस में अगर 50 computer ऐसे रखा हुआ है, ये 50 computer मेरे पास रखा हुआ है, मेरे पास एक ही इंटरनेट का कनेक्शन है, तो इंटरनेट का कनेक्शन यहाँ पे आएगा और यहाँ पे सारे डिवाइस कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे सारा डिवाइस कनेक्ट हो पाएगा। तो ये काम कौन कर रहा है, तो ये मेरा स्विच कर रहा है। तो use to connect a various component, एक लैन के सारे कंपोनेंट को जोड़ने का काम कौन करता है, तो वो मेरा स्विच कर रहा। और ये भी मेरा लैन, याद लिख लेना कहीं साइड में, एक लैन के वेरियस कंपोनेंट को जोड़ने का काम कौन कर रहा है, तो वो मेरा स्विच कर रहा है। तो ये हमारा स्विच के बारे में हो गया, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं हब के बारे में। तो दोस्तों हब और स्विच सेम है, हब और स्विच सेम है, बस अंतर ये है, पहला अंतर तो ये भाई कि स्विच जो है वो डेटा लिंक लेयर पे काम कर रहा है और ये मेरा नेटवर्क, ये फिजिकल लेयर पे काम करता है। तो बेसिकली ये क्या काम करता है, ये ब्रॉडकास्ट पे काम करता है। हमारा जो हब जो है, हब जो है ये ब्रॉडकास्ट पे काम करता है, ठीक है, ये ब्रॉडकास्ट पे काम करता है। और ये मेरा जो है, ये मेरा यूनिकास्ट पे काम करता है और मल्टीकास्ट पे काम करता है। ये यूनिकास्ट और मल्टीकास्ट पे काम कर रहा होता है, ठीक है। अब ये यूनिकास्ट और मल्टीकास्ट क्या होता है, यानी कि स्विच क्या करेगा कि एक लाइन आया और अगर दूसरे को अगर भेज रहा है, मैं बता देता हूँ डिफरेंस जो आ रहा है, अगर एक लाइन से सिग्नल आया और अगर मान लो पांच computer को भेजना है तो स्विच पांचों में जाने से पहले पूछेगा, अगर आपको जरूरत है तो भेजेंगे, नहीं जरूरत है तो नहीं भेजेंगे। लेकिन हब क्या करेगा, अगर ये पांच लाइन है तो पांचों को एक साथ भेज देगा, जरूरत है या नहीं है। तो ये ब्रॉडकास्ट पे काम, जैसे यूट्यूब हो गया हमारा ब्रॉडकास्ट, कोई भी देख सकता है, सबको भेजा जा रहा है। लेकिन पेड क्लास हो गया हमारा मल्टीकास्ट हो गया, वन टू मेनी ही होता है लेकिन लिमिटेड लोगों को जाता है। तो हमारा जो स्विच होता है वो मल्टीकास्ट पे काम करता है, वो यूनिकास्ट पे काम करता है। जिससे फायदा ये होता है कि मेरा डेटा लॉस नहीं होता है, मेरा सिक्योरिटी बढ़ जाता है, मेरा ट्रैफिक कंट्रोल हो जाता है। तो स्विच और हब में ये अंतर है, याद रखिएगा। हब जो है वो स्टार टोपोलॉजी में एज अ सेंट्रल डिवाइस की तरह ही इस्तेमाल किया जाता है। हब और स्विच में अंतर, मैं स्विच और ब्रिज में अंतर ये समझ लीजिए कि भाई अगर मान लीजिए कि मेरा ये एक फ्लोर है, ये एक फ्लोर है, ये एक फ्लोर है, तो इस फ्लोर के सारे computer को जोड़ना है तो हम यहाँ पे स्विच लगा देंगे, यहाँ पे हम लोग स्विच लगा देंगे। अब लेकिन अब इसको और इसको जोड़ना है, यहाँ पे भी एक स्विच लगा हुआ है, और यहाँ पे भी एक स्विच लगा हुआ है, ठीक है। तो अब इस तीनों फ्लोर को अलग अलग से जोड़ना है तो यहाँ पे हम लोग ब्रिज लगा देंगे, ये काम ब्रिज कर रहा होगा। तो ब्रिज क्या करता है, एक लैन के एक फ्लोर का जितना सारा computer है सबको जोड़ने का काम करेगा स्विच, लेकिन एक फ्लोर, दो फ्लोर और तीन फ्लोर को जोड़ने का काम कौन करेगा, तो वो करेगा मेरा ब्रिज। तो ये दोनों में अंतर है, इसलिए ब्रिज को कभी-कभी नेटवर्क एक्सटेंडर भी कहा जाता है, यानी कि जो काम रिपीटर करता है वो काम मेरा ब्रिज भी करता है, लेकिन उसका थोड़ा लेंथ जो होता है वो छोटा होता है। ये दोनों में अंतर हो गया, समझ में आ गया। अब मेरा भी हिम्मत जवाब दे रहा है, ठीक है। राउटर क्या हो गया गाइस, अगर मैं बात करता हूँ राउटर क्या है, तो राउटर एक ऐसा डिवाइस है जो बेसिकली नेटवर्क लेयर पे काम करता है, नेटवर्क लेयर पे काम करेगा। एड्रेसिंग का काम किया जाता है, एड्रेसिंग का काम किया जाता है, एड्रेसिंग का काम किया जाएगा, ठीक है। नेटवर्क हो गया, एड्रेसिंग का काम किया जाएगा, और साथ ही साथ अगर हम बात करें नेटवर्किंग हो गया और एड्रेसिंग का काम किया जाएगा, और साथ ही साथ ये क्या करता, हाँ हाँ router is a device various data packet, ये डेटा पैकेट को ट्रांसफर कर रहा होगा सिमिलर सेट ऑफ नेटवर्क, एक ही सेट ऑफ नेटवर्क में ये ट्रांसफर कर रहा होगा कौन, तो राउटर। राउटर मेरा नेटवर्क लेयर पे काम करता है, एड्रेसिंग और राउटिंग का काम नेटवर्क कर रहा होता है। अब वही काम है गेटवे। गेटवे का काम क्या है, तो गाइज ये मेरा डी सिमिलर नेटवर्क को कनेक्ट करता है, डी सिमिलर नेटवर्क आर्किटेक्चर को जोड़ रहा होता है, नेटवर्क आर्किटेक्चर को मेरा जोड़ रहा होता है, ठीक है, डी सिमिलर नेटवर्क आर्किटेक्चर को जोड़ रहा होता है। ये मेरा प्रोटोकॉल कन्वर्टर की तरह भी कहीं लिखा है क्या, नहीं लिखा हुआ है। ये मेरा प्रोटोकॉल कन्वर्टर की तरह भी काम कर रहा होता है, ये प्रोटोकॉल कन्वर्टर की तरह भी ये काम कर रहा होता है। तो बेसिकली आप इसको ऐसे याद रखिएगा कि अगर मान लीजिए कि ये मेरा adda247 का सर्वर है, ये मेरा adda247 का सर्वर है, और ये ये adda247 हमारा हो गया, और ये मेरा बैंक हो गया। तो अड्डा और बैंक को जोड़ने का काम कौन कर रहा है, तो वो मेरा यहाँ पे गेटवे है जो अड्डा और बैंक को जोड़ने का काम कर रहा है गाइस। तो ये याद रखिएगा, गेटवे है जो प्रोटोकॉल ट्रांसलेटर का काम करता है, दो अलग अलग नेटवर्क आर्किटेक्चर को जोड़ने का काम करता है। तो डी सिमिलर आर्किटेक्चर को जोड़ने का काम है वो मेरा गेटवे है। और ये एक ऐसा लेयर है जो डिवाइस है जो ट्रांसपोर्ट लेयर पर भी काम करेगा, ट्रांसपोर्ट पे भी काम कर रहा होगा, और साथ ही साथ अगर मैं बात करता हूं ये ऑल सेवन लेयर को भी सर्विस दे रहा होगा, ऑल सेवन ऑल सेवन लेयर को भी ये सर्विस दे रहा होगा, ठीक है, ऑल सेवन लेयर को ही सर्विस दे रहा होगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो ये हमारा हो गया इसके बारे में। चलिए वी सेट क्या है दोस्तों, वेरी स्मॉल अपार्चर टर्मिनल है, वेरी स्मॉल अपार्चर टर्मिनल है। ये एक ऐसा डिवाइस है जो सैटेलाइट सिग्नल को कैप्चर करता है, सैटेलाइट सिग्नल को कैप्चर कर रहा होता है, सैटेलाइट सिग्नल को कैप्चर कर रहा होता है, ठीक है। सैटेलाइट सिग्नल को कैप्चर करने का काम कौन करता है, तो वो मेरा वी सेट कर रहा है। This is about the V set हो गया, ठीक है। चलिए तो गाइज मल्टीप्लेक्सर एक डिवाइस होता है जिसमें मल्टीपल इनपुट होगा, मल्टीपल इनपुट और सिंगल आउटपुट होगा, उसे हम लोग मल्टीप्लेक्सर कहते हैं, ठीक है। एक डी मल्टीप्लेक्सर होता है, एक डी मल्टीप्लेक्सर होता है दोस्तों। ये डी मल्टीप्लेक्सर ये क्या करता है, जिसमें एक इनपुट होता है और मल्टीपल आउटपुट होता है, उसको डी मल्टीप्लेक्सर कहते हैं। एक मेरा इनकोडर होता है, एक मेरा इनकोडर होता है और एक मेरा डिकोडर होता है, ठीक है, एक मेरा डिकोडर होता है। यानी कि जो डेसिमल से बाइनरी में कन्वर्जन कर रहा है तो वो इनकोड करना हो गया, और जो बाइनरी से डेसिमल कन्वर्ट कर रहा है वो डिकोडर हो गया। तो ये सब भी कभी कभी पूछा जाएगा कि इनकोडर क्या होता है, डिकोडर क्या होता है, मल्टीप्लेक्सर क्या होता है, डीमल्टीप्लेक्सर क्या होता है, आपका फ्लिप फ्लॉप क्या होता है, काउंटर क्या होता है, या बेसिकली ये किस कैटेगरी में होता है। मैं ऑलरेडी बता देता हूँ कि ये जितना भी ये सब मेरा कॉम्बिनेशनल सर्किट की कैटेगरी में आता है। ये किसका एग्जाम्पल है, ये मेरा कॉम्बिनेशनल सर्किट का एग्जाम्पल है, ठीक है, ये मेरा कॉम्बिनेशनल सर्किट का एग्जाम्पल है। और इसका जस्ट ऑपोजिट हमारा सिक्वेंशियल सर्किट होता है, ठीक है, सिक्वेंशियल सर्किट हमारा होता है। उसका एग्जाम्पल क्या है गाइस, उसका एग्जाम्पल हमारा फ्लिप फ्लॉप हो गया, फ्लिप फ्लॉप हो गया और रजिस्टर हो गया, ये सब मेरा क्या है, तो ये मेरा इसका फ्लिप फ्लॉप रजिस्टर हो गया और काउंटर जो है ये सब मेरा इसका एग्जाम्पल हो गया, ठीक है, ये इस कैटेगरी में आ गया, ठीक है। चलिए तो गाइज अभी बहुत सारा कुछ है यार, ख़त्म नहीं होगा, ठीक है। तो एक देखो अब मैं ना एक काम करता हूँ यहाँ पे, ठीक है, कल जो मैराथन क्लास होने वाला है, कल जो मैराथन क्लास होने वाला है, तो बाकी का जो रह गया, जैसे नेटवर्किंग और इंटरनेट का रह गया और एमएस ऑफिस रह गया, ये दो ही चैप्टर हमारा रह गया। तो कल जो हम मैराथन क्लास लेंगे तो उसमें इस चैप्टर से ही रिलेटेड एमसीक्यू हम आपको करवा देंगे, ठीक है। आज मैं यहीं पे क्लास को अंत करता हूँ, समय भी हो गया, बहुत सारे बच्चे भी थक गए होंगे, लगातार बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। आ, बिल्कुल। तो कल सुबह दोपहर दो, सुबह दोपहर दो पीएम पे ना मेरा मैराथन क्लास है, दो पीएम पे मैं मैराथन क्लास ले रहा हूँ। तो वहाँ पे मैं ये करूँगा कि पूरा ये जो अभी रह गया है, जैसे रह क्या गया है तो आपका इंटरनेट नेटवर्क सिक्योरिटी मालवेयर ये सब सारा रह गया, type of malware, virus, worm, trojan horse ये सब सारा रह गया है, और साथ ही साथ आपका ये रह गया है एम एस ऑफिस वगैरह रह गया, बहुत सारा कुछ रह गया है, तो हो नहीं पाएगा एक, अभी एक डेढ़ घंटा में, ठीक है। तो गाइज अभी के लिए कल हम मैराथन में बाकी जो चैप्टर उसी को हम पहले करेंगे और उसके बाद प्रीवियस वाला कर पा रहे। तो आज आप अगर पूरा वीडियो देख लेते हैं और अगला दो से तीन दिन तक जो मेरे साथ सुबह दोपहर दो बजे हम जुड़ेंगे उसमें अगर पूरी क्लासेस आप देख लेते हैं तो पूरा का पूरा आपका कवर हो जाएगा, ठीक है। तो काइंडली अगला दो से तीन दिन तक एकदम आ, मतलब मत छोड़िएगा, ठीक है। तो अगला दो से तीन दिन मत छोड़िएगा। ये दो पीएम पे जरूर यहाँ पे लिख लेना कि दो पीएम पे आपको आना है, मेरे साथ जुड़ना है, क्योंकि अगला दो दिन सबसे पहले मैं वही करवाऊंगा, पहले नेटवर्क इंटरनेट का करवा दूंगा, एमएस ऑफिस का सारा क्वेश्चंस करवा दूंगा। तो आप सुबह वाले क्लास में ज़रूर जुड़िएगा दोपहर दो बजे में। आज के लिए इतना ही उपाय है, बच्चे भी थक गए और मैं भी थक गया हूँ, ठीक है।
ठीक है, मैं भी थक गया हूँ यार, आज मेरा फास्टिंग भी रहता है तो थोड़ा सा एनर्जी ही नहीं लग रहा है। तो आइएगा सारे बच्चे दो बजे जरूर, दो पीएम पे ये टाइम पे जरूर आइएगा, ठीक है, दो पीएम पे जरूर आइएगा, ठीक है। सब कुछ आपका कवर हो जाएगा। और अब इतना आपके पास हो चुका है कि आप तैयार। हाँ, ये पीडीएफ मैं दिलवा दूंगा, ये पूरा कंटेंट मैं आपको दिलवा दूंगा, ठीक है, ठीक है, ये पूरा कंटेंट मैं आपको दिलवा दूंगा। आपको ऐप डाउनलोड करना कहाँ मिलेगा वो मैं बताता हूँ, बहुत कुछ लेके आया था, ठीक है। तो गाइज ये ऐप डाउनलोड कर लेना, अभी सारे बच्चे ऐप डाउनलोड कर लेना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको ऐप दिया होगा, वहाँ से आप ये डाउनलोड कर लेना, ठीक है। और बच्चे एक ज़रूरी सूचना जैसे मैंने स्टार्टिंग में दिया था कि अभी हमारे महापैक पे डबल वैरायटी चल रहा है, तो अगर इस Course में इनरोल करना चाह रहे हो तो वाई सेवन जीरो सिक्स का इस्तेमाल करके, वाई सेवन जीरो सिक्स का इस्तेमाल करके किसी भी आप Course इनरोल करना है तो इससे आप इनरोल कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए, थैंक यू फॉर वॉचिंग, आज के लिए इतना ही रखते हैं, फिर मिलते हैं अगले क्लास में। बारह बज चुका है, बहुत सारा कंटेंट जा चुका है, आप बस मेहनत कीजिए, अगला तीन से चार दिन भी बस चार दिन का खेल है यार, छः सात आठ नौ, बस जितना एनर्जी है झोंक दो यार। मैं भी पूरी एनर्जी झोंक चुका, और मैं अगर पूरा एनर्जी डाल देते हो तो आपको यहाँ पे डिसअपॉइंट होने की आवश्यकता नहीं है, आपको यहाँ पे अच्छे नंबर आएंगे, ये चीज़ मैं आपको बताते जा रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए अभी के लिए इतना ही रखते हैं दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले पॉइंट में। दो बजे जरूर आइएगा, दोपहर दो बजे, टाइम लिख लो सारा बच्चा। तब तक के लिए good luck, good bye, take care दोस्तों।